हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू हससी अड्डा, हससी अड्डा यूटूब चैनल पर आप सभी साथियों का स्वागत है तो साथियों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ अभी तक जितने भी पेपर हुए हैं, प्रिविएस एर के पेपर, 2016 से लेकर हम स्टार्ट करेंगे और अभी जो जनुवरी 2021 में, जो पेपर हुआ है, ग्राम स्चीव का उस पेपर तक हिंदी के हर पेपर में जितने भी क्वेस्चन आये हैं सारे के सारे हिंदी के परसन एकी वीडियो में आपको मुलेंगे और इस वीडियो की PDF आपको मिलेगी HSSC अड़्डट टेलीगराम चैनल पर, आप वहाँ पर सर्च करोगे वहाँ पर आपको PDF मिल जाएगी और वहाँ पर आपको doubts group का एक discussion tab मिलेगा वहां से आप doubts group को join कर सकते हो और यदि आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बैल आइकन दबाएं इसी तरह की आपको हर तरह की PDF वहाँ पर टेलीग्राम के ओपर प्रोवाइड करवाई जाती है आपको महरतन क्लास करवाई जाती है चाहे वह मैथ की हो चाहे वह हिंदी की हो चाहे वह किसी और टोपिक की हो और अभी हरियाना जी के की भी एक पूरी वीडियो आपको प्रोवाइड करवाने जा रहा हूं जल्दी ही जिसमें अरियान्थ की कम्प्लीट बुक हम एक ही वीडियो के अंदर कम्प्लीट करेंगे तो अब दूसरी बात मैं करता हूँ इस वीडियो के अंदर हम कौन-कौन से पेपर कवर करेंगे तो सबसे पहले 2016 में हरियाना पुलिस के जो पेपर हुए थे वो पेपर मैं कवर करूँगा उसके बाद फिर हमारे पेपर हुए थे हरियाना पुलिस के 2018 में हम वो पेपर कवर करेंगे ये भी हरियाना पुलिस के पेपर रहेंगे उसके बाद हमारे जो HSSE का ग्रूप D के पेपर हुए थे जितने भी ग्रूप D के पेपर हुए थे सारे के सारे 2016 में कलर के पेपर हुए थे वो सारे के सारे उसके बाद 2019 में color के paper हुए वो सारे के सारे उसके बाद excise inspector taxation ये जितने भी paper अभी तक SSC ने conduct कराए हैं वो सारे के सारे इस वीडियो के अंदर अभी gram steev के paper हुए है फिर 11-2019 advertisement के online paper हुए थे JEE के paper हुए थे और भी कुछ paper है बहुत अलग-अलग उसके महकमों के जितने भी महकमों की paper हुए है चाहे वो विजली विबाग के paper हुए है और किसी और भी बाग के वो सारे के सारे आपको मिलेंगे इस वीडियो के अंदर जैसे जैसे आप video को देखोगे आपको पता चलता चला जाएगा कि किस किस पेपर को इस वीडियो में सम्मिलित किया गया है मतलब कहने का यह है कि लगबग लगबग सारे पेपर हमने HSSC के प्रिविए से सारे कवर कर लिये हैं इस एकी वीडियो के अंदर तो उमीद करता हूँ आप लोग अपना पूरा स्पोर्ट करेंगे इस वीडियो के लिए प्लीज वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें तो अब बढ़ते हैं अपने क्वेस्चन की तरफ हमारा जो पहला क्वेस्चन इस वीडियो के अंदर रहेगा यह हमारा हरियाना पुलिस का पेपर है हरियाना पुलिस के पेपर में 2016 के पेपर में यह पूछावा क्वेस्चन है तो हमारा जो क्वेस्चन बनता है वो बनता है चैवरक का उच्चारण मूँ के किस बाग से होता है हैं तो हमारा पयारे बच्ण चैवरक का उचाल कहां से होता है इनको याद करने की जो ट्रीक हमारी वह होती है कचट तब के प्रमजां जो मेजमारा इनको याद करने की ट्रीक है कचट के अधिये के टी आव प्रफशन के पूछा गया है तो लाला इत के अंदर हमें यहां पर सही वरतनी बतानी है कि इन में से कौन सहा सही है तो यह आगा हमारा लाला इत भी ओप्शन हमारा इसका अंसर हो जाएगा इस तरह से ही जितनी भी हो सकता है आपको ट्रिक बताने की कोसिस करूँगा लग अगर वाने की इस वीडियो के अंदर कोशिस करूँगा और यह वीडियो हर पेपर में आपके लिए राम बार साबित होगी बोतिक का विलोम सब्द क्या है उसने क्या पूछा क्या प्यारे बचो विलोम सब्द तो क्या हो जाएगा हमारा अध्यात्मिक हमारा हो जाएगा बोतिक का विलोम सबद अब हम आगे बात करते हैं पुलिंग सबद का चेन करना है हमें यहां पर उप्शन क्या है हड़ताल तो हड़ताल एक हमारा क्या है जब इस तरह का कोई भी परसन आपको पेपर में देखने को मिले तो आप उससे एक पूरा वक्य बना लीजिए जैसे क हड़ताल आज कहां पर हड़ताल हुई आज वहां पर हड़ताल हुई हुई आ गया तो इसका मतलब यह क्या है यह के इस्त्रीलिंग सबद है पुलिस पुलिस की बात करें तो यह भी इस्त्रीलिंग है क्यों है जब अब वाक्य बनावगे जिस तरह से पुलिस उसको गई का मतलब क्या हूआ ये स्ट्रीलंग है तो ये भी हमारा अंसर नहीं हो सकता सरकार", हमारे देश का सवीदान लोक्तंतरात्मकh है अगर देश की सुविधान होता तो इस टृलिंग देश का सुविधान है तो पुलिंग तो सुविधान हमारा पुलिंग हो जाएगा अब यह देखो पेरे बचो 8 2015 ये हमारा HSC का पेपर है और ही एक कलर का पेपर है जो 2016 में हुआ था उसके questions हम करेंगे यहां पर तो हमारा पहला question क्या दिया हुआ है अखंड सबद एक मजट में इसको थोड़ा सा जोम कर लेता हूँ अभी आपके लिए अखंड सबद अखंड का सब्दार्थ क्या है हमें अखंड का परियाईवाची यहां पर बताना है किसका सब्दार्थ है तो अखंड क्या होता है जिसके कोई पकडेन है कि यह जासके अब आता है हमारा आगे बुड़ा सबद बुड़ा सबद का बाववाचक संग्या रूप क्या होगा तो बाववाचक संग्या में जब हम इसको change करेंगे तो हमारा हो जाएगा क्या बुढ़ापा यह option हमारा इसका अंसर हो जाएगा आगे आगे हमारा दिन, दिन सबद का फिर इसके वीसेशन रूप बनाना है हमने तो वीसेशन रूप बनाने में क्या हो जाएगा यह दैनिक हो जाएगा आगे आता है हमारा जहर का गूट पीना तो जहर का गूट पीना महावरे का अर्थ उसने पूचा है लगबहर पेपर में एक महावरा जरूर देखने को मिलता है तो जहर का गूट पीना इसका महावरे का जो अर्थ बनेगा वो भनेगा चुप चाप अपमान को सहन करना अब आगया आता है हमारा इन में से सुद सबद क्या है अब ये अध्यापक हमारा ऐसुद ये भी ऐसुद अध्यापक भी नहीं लिखते हम तो B option हमारा अंसर हो जाएगा अगला question है साकार का विप्री तार्थक सबद क्या है तो साकार का विप्री तार्थक क्या होगा पहरे बचो निराकार एक मिनट निराकार निमनलिकित वाक्यों में सुद वाक्य क्या है तो सुद वाक्य क्या होगा इन में पहरे बचो राम अच्छा लड़का है राम अच्छी लड़की है ये भी नहीं हो सकता राम अच्छे लड़के हैं नहीं राम अच्छे लड़का है ये भी गलता है राम अच्छी लड़की है राम तो एक लड़का है आगे आता है हमारा अगला पेपर इन में से हमें विशेशन बताना है तो एक तो दिया मेरे पास option गोल एक दिया है बालक एक दिया क्योंकी और एक लिखा तो गोल हमारा क्या हो जाएगा विशेशन गोल हमारा विशेशन क्यों हो जाएगा क्योंकि वो जैसे तरह से कहेगा यह वस्तु गोल है मतलब क्या वस्तु की विशेष्टा क्या है कि वो गोलाकार है सेर सब्द का इस्तरी लिंग हमें बताना है फैरे बच्चो तो क्या हो जाएगा हमारा सेर नी थोड़ा सा जों करता हूँ मैं यहां पर एक आदा पेपर जो स्क्रीन चोट है वो थोड़े से धुंदले मिले हैं जिस वज़ेसे आपको थोड़ा सा नजर नहीं आ रहा हूँ एक आदा पेपर आईसा हूँ है बाकी सारे अच्छे स्क्रीन सोट मिले हूँ है जो किसी का उपकार नहीं माने उसे कहते हैं उसे क्या कहेंगे जो किसी का उपकार नहीं मानेगा प्यारे बच्चों उसको बोलेंगे हम कृत दन और यह तो आपको पता योगा भी नास्तिक कोन होता है, कृत अग्य कोन होता है और सरवग्य कोन होता है तो यह आ गया हमारा 49 यानि कि 39 को हिंदी में क्या कहते हैं आप बहुत सारे बच्चे आज कल जो इंग्लिस मीडियम में पढ़ते हैं और इंग्लिस मीडियम की मैं क्या बात करूँ हिंदी मीडियम वालोगों भी नहीं पता होता है कि 49 को क्या का जाता है तो वो इस तरह का paper में person पूछा है उसने तो इसका option हमारा अंतर हो जाएगा आगे जो हमारा person है राम खाना खाएगा इस वाक्या का करम क्या होगा करम वाक्या बनाओ राम से खाना खाया जाएगा इसका जो करम वाच्चा बनेगा वो बनेगा राम से खाना खाय जाएगा भी ओप्शन अगर आता है हमारा कुट्टे ने बिली को मारा इस वाक्य में कौन सा कारक है तो इस मेनब जो यहाँ पर कुछ ने कुछ लिखा होगा जो यहाँ पर मिट गया है तो इस वाक्य के अंदर दो कारक है दो कारक कैसे है यहाँ पर अगर मैं कुट्टे ने यहाँ पर बात करूँ तो मेरा आता है करता कारक और अगर को मारा किसको मारा करम को मारा तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा करम कारक तो यहाँ पर उसको पूछना चाहिए था या तो कुत्ते में कौन सा कारक है और यहाँ पर बिल्ली में कौन सा कारक है तो इस तरह से यह परसन बनना था तो अगर इसकी बात करेगा तो करम कारक और इसकी बात करेगा तो यह करता कारक तो आगे आता है हमारा परसन अपना हाथ जगनाथ लोगोक्ति का क्या अर्थ है तो इसका जो अर्थ होगा ये एक लोगोक्ति है लोगोक्ति और मुहावरे हर पेपर में परसंद जो है वो देखने को मिलता है अपने सामर्थ्य पर विश्वास होना इस्वर का सहारा लेना जोतीस का सहारा लेना जगनात से सहायता के लिए प्रार्थना करना तो इसका जो अंसर हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा प्यारे बच्चो अपने सामर्थ्या पर विश्वास होना यह ओप्शन बिल्कुल सही अंसर है इसका अब अगले जो परसन आया है वो है सवरों का रूप जो रूप वेंजनों के साथ जोड़ा जाता है अब बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे उसको बोलेंगे मातरा लेकिन वो मातरा नहीं होगा वो हो जाएगा हमारा वरन माला क्योंकि जब सवर और वेंजन सभी को एक साथ रखते हैं हम तो हमारा क्या आता है वरण माला और आपके लिए एक पर्सन का उत्तर आप लोग करो मुझे अभी बताओ कोमेंट करके कि सवर कितने है हिंदी के अंदर और वयंजन कितने है हिंदी के अंदर ये दोनों बताओ मुझे कितने है निमन लिकित में से सुध सबद कौन सा है तो यहाँ पर सुध सबद की पैचान हमें करनी है पैरे बच्चों तो सुध सबद हमारा क्या हो जाएगा अब यहाँ पर इस तरह से कवी यत्री भी दिया हुआ है कवी यत्री भी दिया हुआ है बहुत सारे बच्चों ने देखो इस बच्चे ने भी ये किया वा कवी यीत्री लेकिन कभी भी कवी यीत्री हमारा सब्द नहीं होता है D option हमारा answer होगा कव यीत्री और ये मात्राओं का जरूर द्यान रखना है ये paper में बहुत बार पूछा जाने वाला question है अब इस question को अपना notebook में लिख लेना एक कुजवल सब्द बहुत ज्यादा पूछा जाता है आगे आता है रम्य का अर्थ क्या होगा तो यहाँ पर रम्य का अर्थ गुणवान नहीं होगा प्यारे बच्चों सुंद्र होगा तो आगे जो हमारा person है उसमें पूछा गया है कामायनी काव्या गरंथ के लेका का नाम क्या होगा तो प्यारे बच्चों इसका जो नाम होगा हमारा C option हो जाएगा जैसंकर परसाद कभी कभी लिट्रेचर से साहित्य से भी person पूछ लिया जाते हैं जो static question होते हैं जिनमें author का writer का नाम भी पूछ लिया जाता है लेकक का नाम भी पूछ लिया जाता है प्राकृति सोरी प्राकृति व्याकरन के लेकक कोन है तो प्राकृत व्याकरण के लेखक हैं हमारे हेम चंदर जी आगे बढ़ते हैं जिसका कहीं कोई अंतने होता हो के लिए एक सही सब्द का चयन कीजिए तो जिसका कहीं कोई अंतने होता हो क्या होता प्यारे बच्चों वो अनन्त होता है अम्रित सबद के परियायवाची का चएन कीजिए तो अम्रित सबद का परियायवाची यहाँ पर क्या होगा नवनीत, आसव, सोनित यह तो बिल्कुल भी नहीं हो सकते P.U.C ही होता है बच में भी पढ़ा होगा आप लोगों ने परियायवाची परियाय वाची भी आते ही आते हैं पेपर के अंदर रिक स्थान के लिए विकलब का चेहन करो जाती का आधार डैस है तो वर्ण का गुण करम है तो जाती का आधार क्या हो जाएगा यहाँ पर D option जनम हो जाएगा धरम नहीं होगा जाती का आधार बंदों गुरु पदम परागा पंक्ती में कौन सा अलंकार है बहुत ही important topic रहता है अलंकार का तो यहाँ पर अलंकार भी मैं आपको अच्छे से समझाऊँगा कि कौन से अलंकार की क्या पहचान है क्या नहीं है आदे तो मैं इस वीडियो के अंदर ही करवा दूँगा आपको बागी एक class special भी provide करवा दूँगा तो यहाँ पर हमारा अनुपरास अलंकार ही हो जाएगा हलाकि मुझे लग रहा था कि कही न कहीं इसमें सलेश अलंकार हो सकता है लेकिन अभी तक मुझे उसका confirm नहीं है लेकिन अनुपरास अलंकार यहाँ पर है क्योंकि पहला पै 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 यहाँ पर पुन्रवर्ती हो रही है अब आगे आजाता है हमारा यह एसससी color के जो paper हुए थे 2016 में वो paper चल रहे हैं तो यह paper आगया हमारा यह मेरे क्याल से आठ शिप्टों में paper हुए थे जिसे पराजित ने किया जा सके के लिए एक सब्द क्या है यानि कि वाक्यांस के लिए एक सब्द क्या होगा जिसे कभी पराजित नहीं किया जा सकता वो होता है हमारा एपराजे ग्रहों के नाम सदय क्या होते हैं इस्ट्रीलिंग होते हैं नपुसकलिंग होते हैं पुलिंग होते हैं अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि आप लोग नपुसकलिंग कुछ नहीं होता है सिरफ दो ही होते हैं इस्ट्रीलिंग और पुलिंग तो आप किसी भी इसका नाम एक बार एक वाक्य बना कर देख लेजिए तो गर आपारे पुलिंग हो जाएंगे अब आगे जो परसन है अबूशन का परियाएवाची नहीं है तो अबूशन का परियाएवाची इन में देखो एचसेसी कि ये फितरत है ये खासेत होते है वो क्या पूछता है नहीं है हमें लगता है कि उसने पूछा है आबुछन का परियाइवाची क्या है हम देखेंगे सीधा अलंकार ओ आई अलंकार ठीक है लगा दी answer हो गया मेरा ठीक जैसे ही गर आते हैं फिर देखते हैं रस्ते में पढ़ते हैं सुनते हैं किसी से पता चलता है उसने तो पूछा था कि आबूशन का परियाईवाची नहीं है तो यह चीज जरूर याद रखना है पेपर के अंदर कि नहीं है वाला question नहीं आई तो यहाँ पर अलंकार भी हो जाएगा हार हमारा अलंकार अबूशन का परियाईवाची नहीं होता हार तो नहीं वाला मत बूलना अगे हमारा हमारा जनमसीद अधिकार है तो यह तो एक सवतंतरता संग्राम के समय जब अंगरेजों के किलाब भारत के आंदोलन चल रहे थे उस समय पर करांतिकारी आंदोलन में ये एक वो दिया गया था नहारा सवतंतरता हमारा जनमसीद अधिकार है और मैं इसे ले कर रहूँगा किसने कहे थे प्यारे बचो ये बाल गंगादर तिलक ने पितामबर सब्द में कौन सा समास है पितामबर सब्द के अंदर हमारा कौन सा समास होता है पितामबर पीले कपड़ो वाला कौन होता है बहुवरी ही समास हो जाएगा हमारा श्री क्रिशन को भी खा जाता है और विशुन को भी खा जाता है यहाँ पर आगया हमारा संदी विछेद सर्थ चंदर का सही चंदी विछेद क्या है तो सर्थ चंदर का सही विछेद क्या हो जाएगा हमारा प्यारे बच्छो ये मारा C option हो जाएगा सर्थ प्लस चंदर क्या हो जाएगा सर्थ प्लस चंदर आगे बड़े सच्रीतर सब्द में कौन सा उपसर्ग है तो कौन सा उपसर्ग है प्यारे बत्चों यहाँ पर तो यहाँ पर हमारा जो उपसर्ग है एक होता है हमारा परत्या है एक होता है उपसर्ग तो हमारे जो उपसर्ग होते हैं प्यारे बत्चों वो वाक्य के जो सबद होता है हमारा वो सबद में आगे की तरफ जुड़ते हैं और जो परत्या होता है वो हमारा पीछे की तरफ जुड़ता है तो यहाँ पर हमारा जो उपसर्ग हो जाएगा वो हो जाएगा भी option सत उपसर्ग यहाँ पर यूज किया गया है निमनलिकित सबद समुख के लिए उप्यूक्त सबद का चयन कीजिए तो जो थोड़ा जानता हो या पिर जो कम जानता हो उसको क्या कहते है पेरे बच्चों उसको कहते है अलपग्य अलपग्य कौन होता है जिसके पास थोड़ा ग्यान हो और वो समझता है कि मेरे पास बहुत ज़्यादा ग्यान है और इसको बोला भी जाता है एक कहावत है नीम हकीम खत्राए जान कम ग्यान आनिकार होता है तो कभी भी किसी के साथ ऐसा मत करना जिस चीज का आपको ग्यान पूरण नहीं है और फिर आप उसको ग्यान देने लग जाओ तो वो उसके साथ ज्यादत ही हो जाएगी ठीक है अब देखो निमन लिकित काव्य पंकतियों का ध्यान से पढ़िए और पूछे गए परसनों का उत्तर भी दीजिए तो क्या उत्तर दोगे यहां पर पहला है हमारा यहां पर अलंकार पूछा गया है कौन सा अलंकार यहां पर हमें बता अलंकार हलाकि इसमें चारुचंदर की चंचल किरने इसमें एक अलंकार होर हो सकता है हमारा लेकिन यहां पर उप्शन में अनुपरास ही दिया है तो अनुपरास ही इस्तमाल करना पड़ेगा और दूसरा हमारा क्या है मकमल के जूल पड़े भाथी सा टीला तो यहां पर सी सासरीष जहांपर भी आ जाये वो हमारा कुन सा अलंगकार हो जाता है प्यारे बच्चों वो उमारा हो जाता है उपमा अलंगकार, क्या हो जाएगा हमारा उपमा अलंगकार निमन लिखित में से कौन सा सबद कनक सबद का अर्थ नहीं है तो यहाँ पर तीन उप्सन में तो यहाँ पर फिर से देखो नहीं वाला आया है कनक का सोना भी होता है धतूरा भी होता है कनक गेहूं को भी बोलते हैं लेकिन कमल को नहीं बोलते हैं यहां पर हमें अभिमान का वेप्रित अथ्वा फिलॉम सब्द पताना है तो क्या होगा प्यारे बच्चों यहां पर अभिमान का वेप्रित निर अभिमान गंगा नहाना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा कठिन कारिये पूरा होना आगे यहाँ पर हमसे पूछा गया है पक्सी का परियाएवाजी सबद कौन सा है तो प्यारे बचों पक्सी का परियाएवाजी सबद कौन सा होगा हमारा यहाँ पर द्वीज हो जाएगा ए उप्सन हमारा अंसर हो जाएगा पूरुस सबद का अर्थ क्या है तो पूरुस का जो अहर्थ होता है प्यारे बच्छों होता है कठोर इन में गुणवाचक विशेशन कोन सा नहीं है तो गुणवाचक विशेशन क्या आते है प्यारे बच्छों जो किसी वस्तु के गुण दरसाता है और जबकि यहाँ पर 20 एक option है डी option यह किसी वस्तु की संख्या को दरसाता है यानि कि यह संख्या वाचक वीशेशन है बाकि मोटा, काला, नया यह सभी गुण वाचक होते हैं उपर्युक्त का सही हिंदी विछेद यह होगा उपरी पलस उक्त, यह हमारा बी option हमारा answer होगा इसका अना सक्ती में कौन सा उपसर्ग यूज किया गया है तो बी option अनउपसर्ग यहाँ पर यूज हुआ है आगे देखो फिर से आ गया है मेरे ख्याल से, जो किये गए उपकार को नहीं मानता वह कोन होता है कृत दन बिल्कुर रिपीटिड क्यंस ना है इसलिक प्रिवेश एर के Central करने का फाइदा होता है प्hary बचो इनमें क्या होता है इनमें 條 cirit के रिपीट होने के चांसिस बहुत ज्यादा रहते है तो यहांपर क्या है निमनलिखित पंक्तियों में किस या किन कावले पंक्तियों में अनुपरास अलंकार नहीं है फिर से क्या आगया नहीं है तो यहाँ पर क्या होगा चारू चंदर की चंचल किरिने खेल रही थी जल्थल में इसके अंदर तो अनुपरास अलंकार है अगे क्या है पूत सपूत तो क्यो धनसंचाई पूत कपूत तो क्यो धनसंचाई इसमें नहीं है इसमें भी अनुपरास अलंकार नहीं है लेकिन यहाँ पर यमक अलंकार जरूर है कौन सा लंकार प्यारे बचो यमक क्यों क्यों कि यमक लंकार की जो पैचान होती है उसमें एक सबद बार-बार आता है रिपीट होता वो सबद और उसका क्या होता है मीनिंग भी हर बार अलग आता है और आगे बंदेंगरू पदपदंपर आगा ये यह पर पैपश यह पहले भी आचुका यह भी रिपीटिड है हimmung आए तो यहां पर पहले और चोथे में तो क्या है हमारा अनुपरासलंकार जब कि दूसरे और तीसरे में नहीं है तो हमारा यही अंसर होगा यह उप्सन अंसर हो जाएगा इसका अब आगे क्या दिया हुआ है जंगम सबद का हमें विलोम सबद बताना है विपरी तार तक बताना है तो यह हो जाएगा हमारा स्थावर आठ दूजार पंदरा एडवर्टाइजमेंट का यह पेपर चल रहे हैं हमारे जो कलर के पेपर हुए थे खोदा पहाड निकली चुहियां तो प्रिशरम को देखते हुए बहुत कमफल की प्राप्ति होना कनक कनक ते सोगुनी देखो फिर से आगया ना कितना इंपोर्टेंट है यह मैंने अभी बताया था आपको कि यह मकलंगार है क्यों बताया था सारा कुछ बताया इसके बारे में सुध सबद का चेन करें तो stag सबद का चेन ये आपर हमें करना है तो उमारा जो सुध सबद हूगा यहाँ पर उजवल मैंने कहा था उजवल सबद बहुत ज्यादा पूचा जाता है paper के अंदर उजवल के अंदर दोनोय हमारे आदो होते है क्या बूलू क्या याद करू आतमकता के लेकक कौन है ये किसकी आतमकता है ये हरिवन सराइबच्चन जी की आतमकता है और एक पेपर में तो ये भी पूछ लिया गया था हरिवन सराइबच्चन का संबंद कहां से है अभी आगे वो परसन आएगा सुर्य उद्या में संदी विच्छेद कीजिए सुर्य उद्या का संदी विच्छेद करो भई सुर्य पलस उद्या भी ओप्शन इसका अंसर हो जाएगा उलेक का सही संदी विच्छेद क्या होगा उत पलस लेक ये भी C option answer हो जाएगा फैरे बच्चो आगे क्या है निमन लिखित में से इस समुह में सोने के परियावाची सबद विद्यामान है तो सोने के परियावाची सबद कहां पर विद्यामान है मतलब जो सोना है जिसके जो परियावाची है समाना अर्थक सब्द है कौन से option के अंदर है जल्दी अंगना तोयज ये तो नहीं है भई सवरग पावग कामिनी ये तो अलग-अलग होगे पावग को बोला जाता है कंचन कनक हाटक ये आ गया हमारा कंचन कटक कनक हाटक इसको याद कर लो रटलो बस इसको दो ये मान के चल तो आगे जो हमें बताना है वो वरग अह में दिये गए अलंकारों के उदाहरणों के को उनके नाम के साथ वरग बै में मिलान कीजिए तो यहाँ पर हमें अलंकार बताने है तो यहाँ पर हमारा जो पहला है बुसन, बीनू, नै, बिराजई कविता, बनीता, मित इस तरह के जो परसन होते हैं पहरे बचो उनको करने के लिए सबसे पहले क्या करो जो तुमको सबसे अच्छे तरिक्चे से आता है सबसे पहले हम उसको करते हैं जैसे कि हरीपद कोमल कमल से, सीशा सरिस से सैम सैदरिस, क्या कहा था मैंने, जब भी ये सबद आ जाएं, तो हमारा क्या हो जाएगा, हमारा उपमा अलंकार हो जाएगा, तो इसका हमारा क्या हो जाएगा, दूसरे क्वेस्टिन का हमारा हो जाएगा, ठीक भी, अब आगे जाएगा बै तो इसके सामने बै लिख लेते हैं भई अब क्या हो गया हमारा आप क्या रहागए तो काली घटा का इसमें कोन सार लंकार हो करे तो स film तर रहा है गटा गटा अलग अलग का बार-बार आ सै आ जाएगा, सै यानि कि शलेश अलंकार काली घटा का गमंड घटा यंका एक बार गटा का मतलब क्या है काली घटा बादल और एक बार गटा का मतलब क्या है यहां पर कम हो गया आगे देखते हैं सुशुप्ती सबद का विलॉम अर्थ क्या होगा सुशुप्ती का जो विलॉम होगा वो हो जाएगा मारा जागरीती अब आगे जो पूछा है समस्त पद और समास के नाम का सही मिलान कीजिए तो यहाँ पर समास बताना में कौन से सबद में कौन सा है तो सबसे पहला यथा संक्या में हिसाफ नजरा रहा है में कौन सा समास हो जाएगा हमारा हवे बाव समास तो पहले के सामने तुम्हारा सह आ गया अब आगे देखो अश्टा ज्याई अश्टा ज्याई में मारा कुन सा हो जाएगा अश्ट यानि कि गिंती गिंती के सामने दिविकु समास जनम मरन इसमें हो जाएगा मारा दवंदाव समास जनम और मरन जनम और मरित्यू एक दूसरे के भी प्रितार थक है अंदकार यूक्त में हो जाएगा हमारा अतव पुरुश स्मास बिल्कुल आसान तो अगले पेपर की तरफ बढ़ते हैं हमारा अगला पेपर है तो भई अगले परसद की तरफ बढ़ते हैं अगला परसद क्या दिया हूह है काला नाग महावरे का सही अर्थ क्या है ये चार दिसंबर का इवनिंग सिफ्ट का पेपर है चार दिसंबर 2016 का तो काला नाग किसको बोला जाता भी काला नाग बोला जाता है गातक व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा खतरनाक आद्मी होता है न उसको बोला जाता है काला नाग साकेत कावे के लेकर कोन है ये static question है इसका अंसर रहेगा मैतिली सरन गुप्त ये आपको खाली याद करना होगा परसून सबद का सही परियाएवाची सबद कोन सा है तो यहाँ पर परसून सबद का जो परियाएवाची सबद है पेपर में इसका जनम भी पूछा हुआ है तो ये आगया वो question तो इसका जो अंसर होगा प्यारे बच्चों वो हो जाएगा C option परियाख के अंदर हुआ था और यहाँ पर अगला जो परसंद दिया हुआ है परहित सरसी दरम नहीं भाई परहित सरीश दरम नहीं भाई पर पीडासम नहीं अदमाई ये पंक्तिया किसकोई की है तो ये जो पंक्तिया है ये D option है इसका तोलसी दास महा पलस उर्मी का संदी रूप क्या होगा तो इसका अंसर हो जाएगा महोर्मी D option इसका अंसर रहेगा बिल्कुल सही अगला परसन है निमनलिकित सब्द समू के लिए पर्यूक्त सब्द का चैन कीजिए जो कभी नहीं मरता वह होता है अमर C option अंसर बिल्कुल सही अब आगे देखते हैं आगे मारा क्या दिया हुआ है वरग ए में दिये गए अलंकारो के उदाहरणों को उनके नाम के साथ वरग बै में मिलान कीजिए तो अलंकारो का मिलान है याँ पर करना है तो यहाँ पर देखो सबसे पहले जो सबसे पहले जो सबसे आसान लगता है ना सबसे पहले उसको करो कर दूसरा में आज़ाएगा देख रो साकेत नगरी यही सवरक से मिलने गगन को जा रही हमारा अती सो यक्ति आलंगकार कि इसका हो जाएगा इसें के आप नहchnya मारा कौन्छा झाल beta'd मिलकुल असान पंसन में मैच जाते हैं सफ़ी तो बाकि कि अपने आप मैच वोने लग जातें हैं इसमें अगे क्या दिया हुआ है समस्त पद और समास के नाम का सही मिलान कीजिए तो बिल्कुल सही मिलान कर सकते हैं वही बात फिर से आ गई है जो मैंने भी कही थी आप लोगों को कि जो आपको सबसे पहले आता है सबसे पहले उसका यहाँ पर करना चाहिए मिलान पर संख्य वाचक सब दा जाए तो दूइगो समास बिल्कुल सही तीन नमबर के सामने मारा जाएगा दै दूसरा कमल नयन ये बिल्कुल सपश्ट नजरा रहा है विज़े इस ता बताएगए ये किसी की करमदारिय समास इसके सामने आ जाएगा आ दर्म और ऐदर्म दवंदार समास इसके सामने आ जाएगा बाए और वांग दाता के सामने आ जाएगा अपना कुण सा शैट अद्पूरस समास तो इसका सही अंसर आपका ये B option ही हो जाएगा तो अगला जो पर्सन है मारा ये मारा पेपर स्टार्ट गाब ग्यारा दिसंबर 2016 मौर्निंग शिप्ट का पेपर है ये दस दो जार पंदरा एडवर्टाइजमेंट वाक पलस मैं संदी का कौन सा रूप होगा ये सी ओप्सना रोजाएगा इसका वांग मैं आके क्या है निमनलिकित में से कौन सा अवे भाव समास है अजीवन जबकि अगर हम बात करते हैं त्रीवेणी की तो द्वीकु समास हो जाएगा और अगर हम बात करते हैं अनजल की तो ये मारा दवंदो समास हो जाएगा कनक जैसी लता तो इसमें आप लोग मुझे कॉमेंट बोक्स में अंसर करके बताओगे कि इसमें आपको कौन सा समास है इसके अंदर कौन सा समास है ये मुझे कॉमेंट बोक्स में बताना आपको क्योंकि हर क्वेस्टिन आपको अगर आसान दे दिया कॉमेंट बोक्स में करने के लिए तो आप जट से उसका अंसर कर दोगे कुछ ऐसा होना चाहिए ना थोड़ा सा आप रिसर्च करके उसका अंसर करो अब आगे निमन लिखित में से कौन सा सबद एविकारी एव्या है यानि कि अव्या है जिसको हम खर्च नहीं करते हैं उसको बोलते हैं और जो खर्च नहीं किया जाता है जो अमेशा एक जैसा ही रहता है जिसमें कोई चेंज नहीं आता लिंग या फिर उसमें वचन के आदार पर कोई चेंज बेदबाव नहीं आता उसके अंदर तो उसका अंसर हो जाएगा हमारा C option दीरे से अगला जो परसन है नीमन लिखित सब्दों में कौन सा सब्द नित्य इस्त्रीलिंग नहीं है तो इस्त्रीलिंग नहीं है इन में से कौन सा है मचली इस्त्रीलिंग है कोयल इस्त्रीलिंग है तीतली इस्त्रीलिंग है लेकिन सरीमती जवबो इस्त्रीलिंग नहीं है अगला परसन है निमन लिखित में कौन सा वर्तनी का सुद रूप है देखो ये परसन मैंने कहा था कि इसको मार्क कर लो ये बार बार रिपीट हो रहा है तो उजवल उजवल के अंदर दोनों जया दे होते हैं कले खुलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है तो कले खुलना इस मुहावरे का जो सही अर्थ हो जाएगा वो हो जाएगा मारा रहस्य परकट हो जाना किसी का बेद खुल जाना आगे जो परसन है वाक्या की पूर्ती उचित लोकोक्ती से ज्याद कीजिए प्रेम संकर मिलावटी घी कांड में पकड़ा गया आखिर लोगों को कब तक दोखा दिया जा सकता है तो इसका जो अंसर उजाएका D option काट के अंडी बार बार निचड़ती निमन लिखित में किस बासा की लीपी देवनागरी है देवनागरी नहीं है द्यान से सुन लो देवनागरी नहीं है तो यहाँ पर क्या होगा संस्कृत की देवनागरी है हिंदी की तो है ही मराठी की भी क्यों है मराठी की देवनागरी क्योंकि मराठी के अंदर जो वरन लिखे जाते हैं वो बिल्कुल ऐसे ही लिखे होते हैं जिस तरह से इसके अंदर हिंदी के अंदर लिखे जाते हैं कभी भी लिखे वे देखना मराठी सबद कैसे लिखा जाता है मराठी बासा में या कोई और सबद तो तमिल एक ऐसी बासा है जिसके इलिपी जववो देवनागरी नहीं है अब यहाँ पर बात आती है निमनलिकित में से कौन सा वरण का उचारण स्थान मुर्दा नहीं है यहाँ पर भी नहीं है वाला question पूछा गया है तो यहाँ पर टै, डै, और्री यह सबी क्या है मुर्दा वाले है लेकिन ठै का मुर्दा नहीं है क्योंकि इसका जववो दंत होता है निमनलिकित में कौन साब सब्द बाववाचक संग्या नहीं है बावाचक संगया नहीं है यहां पर भी नहीं है वाला परसन आया है तो पंडित्या भी बावाचक है मादुर्या भी महानता भी लेकिन बुद्धिमान जो है वो बावाचक संगया नहीं है बुद्धिमान में कोई बाव नहीं होता यह गुण होता है आगे बढ़ते हैं तो आगे जो हमारा परसंदी आ हुआ है तत पलस शीव तो इसका कुन सा हो जाएगा हमारा यह उप्सन अंसर हो जाएगा तत शीव और सम्राठ सब्द का इस्त्री लिंग रूप क्या होता है वही तो इस्त्री लिंग देखो यहां पर गलत किया हुआ इस सम्रागी लगाया हुआ है इसका जो आंसर हो जाएगा वह जाएगा सम्रागी सम्रागी नहीं होता है यह सम्रागी होता है बहुत ही अच्छा परसन यहां पर पूछा गया है कन्फ्यूजन वाला निमन लिखित में कौन सा वर्तनी रूप सुध है तो कौन सा सुध हैं के अ होता है जै बड़ा होता है ये पूज पूज नहीं होता है इस तरह से होता है पूज नहीं है कि अंघ्य पर नचाना मुहावरे का सही अर्थ क्या जाएं गया वह जाएं और सब्सक्का अंदर आध्यक्त और उसको अपने प्सक्कार रखना कि इसमist होएं नहंगर नाचना तो पना याई-द्यक्षू सब्द से ही सारा चेंज हो जाएगा वाक्या की पूर्ती उचित लोकोक्ती से कीजिए तो लोकोक्ती बतानी है बेचारी बहु को ही क्यों दोस देते हो अपने बेटे की कर्टूतों पर क्यों ध्यान नहीं देते सच ही कहा है किसी ने नाजने जाने आंगन टेडा तो नहीं होगा भी सका पड़े फार्सी बेचे तेलिए भी नहीं हो सकता अपना पैसा खोटा हो तो परकने वाले का क्या दोस ये बिल्कुल सही है दो भी का कुता गर का न गाट का ये भी नहीं होगा और ये सारे इंपोर्टेंट है ये याद रहने हैं सही है में सा निमनलिखित में से कौन सी भासा भारत ये यानकी भारोपिया भासा परिवार की नहीं है तो भारत और ये परिवार ये उरोपिया में अंग्रेजी तो आएगी आएगी और भारत में हिंदी आएगी संस्किर्ट आएगी लेकिन तमिल नहीं आएगी बारोपिय परिवार में अब यहां पर देखो निमनलिकित में से वरण का उचारण स्थान कोन सा है तो उचारण स्थान के भी बहुत ज़्यादा परसन पेपर में आ रहे हैं और यहां पर फिर से नहीं वाला परसन आया है ठीक है पीछे वाला परसन भी नहीं वाला था ये भी नहीं वाला है और आगे भी नहीं वाला है देखो कितने सारे परसन नहीं वाले आये है उचारण स्थान कौन सेवन का चारण स्थान तालू नहीं है तो साफ नजर आ रहा है दय का दन्त होता है दय का नीमन लिखित में से कौन सा सबद विशेशन नहीं है अब यहाँ पर हमें क्या बताना है जो सबद विशेशन नहीं है तो बुड़ा किसी की विशेश्टा होती है cut to βी विशेशन है, राजगिय भीем विशेशन है, लेकिन ट्रिक नअई जो वो विशेशन नहीं है. तो यह ही हमारा इस स्वाल का answer हो जाएगा, इस person का. Samish basi वह है, तो samish basi किसको का जाता है, जो mask खाता है, ए उप्षन answer हो जाएगा इसका, पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बैल आइकन दबाएं और इसके अलावा आप पर डाउट ग्रूप में जुड़ सकते हो जहां पर बच्चे डिसकसन करते रहते हैं तो आगे बढ़ते हैं आगे के पेपर की तरफ हूँ तो यहां पर यहां पर क्या किया गया है यहां पर पूछा गया भी सूमेलित कीजिए तो हमें यहां पर इनको आपस में सुमेलित करना यानि कि मैच कराना है भी कौन सा क्या दिया हुआ है चारों के आठों के आठों सिप्टों में ऐसा क्वेस्टन आया था तो यहां पर सबसे पहले अपसन आ में दिया गया है 86 हिंदी में लिखे यह संख्या है और इस साइड लिखे हुई है यह आ में जो संख्या है वो गिंतिया लिखे हुए है 86 कौन सा है ये हो गया हमारा 86 58 को किया बलते हैं 58 32 क्या हो गया हमारा 32 49 हमारा 39 अब आगे मारक जो next question है वो क्या है तो यहां पर दियावाय है हाथी सबद का बहुवचन रूप क्या होगा तो हाथी का बहुवचन यो रूप क्या होता है प्यारे बचो हाथी का जो बहुवचन और एक बचन होता है वो एक जैसा ही होता है उसमें कभी कोई चेंज नहीं होता है हाथी ही रहेगा इसका अब आगया हमारा रसोई कागर तो question number ही कैसी कि मैं बात कर रहा हूँ रसोई कागर रसोई कागर यह कौन सा समास है प्यारे बचो जल्द आप है न साथ के साथ कोमेंट करते रहा हूँ रहा हूँ अपने answer को कि आपको इसमें कौन सा option सही लगता है जिसे आपको यह पता चलेगा कि भी आपका level क्या है तो हमारा जो answer हो जाएगा प्यारे बचो वो हो जाएगा तत्पूरुस समास मैंने बहुत बार बताया है रसोई गर में रसोई के लिए गर जहांपर हम विग रह करते हैं टाइम किसी कार का इस्तमाल करते हैं तो वो हमारा तत्पूरुस समास हो जाता है अब VASC नंबर क्वेस्टन की तरह बढ़ते हैं VASC में क्या पूछा गया है मेरी बहन सकूल से आई है इस वाक्या में बहन का पत प्रीचे देना है कि बहन इसमें क्या है तो बहन देको साफ-साफ नजर आ रहा है भाई बहन ये इस तरह के जो सब दोते है वो जाति पूरी जाति को सूचित करते हैं तो जाति वाचक हो जाएगा और एक में ही दिया हुआ है आगे तो हमें कुछ करने की भी जरूरत नहीं थी यहां पर तो इसका जो आंशर हो जाएगा हमारा हो जाएगा C option जाति वाचक संग्या इसके अंदर अमारा करता कारक है और इस्त्री लिंग और एक होचन कि यह तो सभी में सेम दिया हुआ इस्त्री लिंग और एक होचन तो अब यहां से देखो वीर रस का स्थाई बाव में बताना है कि वीर रस का जो स्थाई बाव वो क्या होता है तो जो वीर रस का मारा स्थाई बाव होता है वो होता है उत्सा C option answer हो जाएगा इसका अब होगा 84 number question निमन में से असव का प्रयाई वाची सब्द देखो यहां पर भी फिर स्यायर नहीं है क्या प्यारे बच्चो निमन में से असव का प्रयाई वाची सब्द नहीं है तो हमें बताना है जो इन में से उसका प्रयाई वाची नहीं है तो यहां पर हमारा जो answer है है तुरंग वाजी ये सबी क्या होते हैं हमारे असब यानि की गोडे के प्रियाई वाची होते हैं लेकिन करी हमारा गोडे का प्रियाई वाची नहीं होगा ठीका प्यारी वाचो अब अगले question कितरों बढ़ते हैं तो जो हमारा 85 number question एक पर उसको देख लेते हैं कूल सबद के साथ कौन सा उपसर्ग जोड़ा जाता है तो कूल के साथ हम कौन सा उपसर्ग उपसर्ग मैंने क्या बताया था आपको उपसर्ग जो वो होते हैं जो किसी भी सबद के शुरुवात में आते हैं और प्रत्य वो होते अगला है दातों तले उंगली दबाना तो मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा हमारा दातों तले उंगली दबाना अब यहां पर क्या हो जाएगा आस्चरिया परकट करना जब हम किसी चीज़ को देखकर आस्चरिया चुकित हो जाते हैं तो हम क्या करते हैं कहते हैं कि मै बाव वाच्चय में लिखना है इसको कर्म वाच्चय भाव वाच्चय करतरी वाच्चय इस तरह से श्कुते लिखे इंके ओपर वेडियो जल्दी आपको प्रवाइड कर वांगा तो यहां पर हमारा यहां को सवागत मैं कुन सी ऑप्शो आसान इससे असान कुछ नहीं हो सकता और यह जो इस तरह के संदी है हमारा option answer हो जाएगा यन संदी यन संदी से सबसे ज़्यादा आपके question पूछे जाते हैं और इसका rule क्या होता है प्यारे बच्चों जब भी हमें वाक्या के अंदर यै वै या फिर रै इन सभी से पहले अगर कोई एक अकसर कोई वरण आदा दिख जाए जिस तरह से सवागत के अंदर वै से पहले सै आदा है तो इस तरह से अगर हमें यहाँ पर कोई भी एक वरण आदा दिख जाए यह वह और रह से पहले तो सोच लेना वहाँ पर हमेशा यन संदी होगी जो सवर संदी होती है इसकी एक छोटी सी ट्रीक बताऊंगा आपको शिरफ पांच मिनट की वीडियो होगी वो जल्दी ही आपको मिल जाएगी चिंता करने की बात नहीं है पेपर से पहले आपको संदी अलंकार समाज इस ते रहे जितने भी टोपिक न में में जहां से पेपर में बार बार करमक के रिया करमक के रिया यह सारे करवा दूँगा मैं अब बात करते हैं क्वेस्चन नमबर निवासी जहां एक सबद के एक से अधिक अर्थ होते हैं वहां कौन सा अलंकार होता है तो वहां पर कौन सा अलंकार होता है पहरे बच्चों मारा जब एक सबद के एक से अधिक अर्थ होते हैं मैंने क्या कहा था हमेशा सलेश अलंकार होगा सलेश का मतलब होता है चिप का हुआ यानि कि सब देख होता है और उसके अर्थ अलग-अलग हमें नजर आते हैं अब निमन लिखित में से सही वर्तनी का चैन करो तो सही वर्तनी का चैन करना है ये भी बिल्कुल आसान दिया हुआ है अभी व्यक्ति भागे बढ़ लेते हैं ये आगया हमारा इवनिंग सिफ्ट का ये देखो लिखका हुआ है आपके सामने इटन 4218 यानि कि 10 नवंबर को ये पेपर हुआ था इवनिंग सिफ्ट में अब यहाँ पर भी उसी तरह से सुमेलित करना तो देखो हर पेपर में आया हुआ है ग्रूप डीके में और ये जरूरी भी है क्योंकि आजकल बच्चे जब इंगलिस मेडियम में बढ़ते हैं या फिर किसी भी तरह से वो ना इन पुराने चीज़ों को भूल चुके हैं जैसे 64 हो गया 49 होता है अब हमें ये बिल्कुल अच्छे से याद है क्योंकि जब हम अपने टाइम में पढ़ते थे तो हम इन चीज़ों को इसी तरह से बोलते थे आजकल इनको इंगलिस में बोलने का जो चल पड़ा है एक रूल चला हुआ है मानलो एक ट्रेंड चला हुआ है तो आजकल बच्चे इन चीज़ों को भूल चुके हैं इसलिए वो चाहता है हिंदी आपको पड़ा कर कि हमारी जो मातरी बासा है हिंदी उसको जिंदा रखा जाए और उसका मेरे साब से कोई मोटर नहीं है कोई लक्षया नहीं है इस तरह से पेपर में दस परसन हिंदी के पूछने का तो टोपी सबद का बहुचन क्या होगा प्यारे बच्चों कोमेंट बोक्स में कोमेंट करते रहिए टोपी सबद का बहुचन रूप तो यहां पर मात्राओं की जोग है वो गडबड रहती है में इसाब तो थै के जब कोई भी यहां इस तरह जाए सै अदा है थै पूरा है तो अगर थै के उपर कोई मातरा लगानी हमें ए की मातरा तो वो सै से पहले आएगी लगेगी हमें सै पर है लेकिन है थै पर रोदर्रस का स्थाई भाव कौन सा है प्यारे बच्चों तो इसका जो अंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा डी ओप्शन क्रोध अब आगे हमारा मेरी बहन स्कूल से आई है इस वाक्य के आई है पद का प्रिच्चे दीजिए तो आई है पद का प्रिच्चे में देना है आई है क्या आई है क्या आई है तो यहाँ पर क्या आई है तो मतलब इसे जवाब नहीं दिया तो यहाँ पर हमारी हो जाएगी यह अकर्मक क्रिया क्या हो जाएगी यह हमारी अकर्मक क्रिया करतरी वाच्चा है आसन भूतकाल है आई है एक वाचन है इस तरी लेंग है अब next question देखते हैं तो यहाँ पर 84 question है अचार सबद के लिए सही उपसरक कौन सा है अभी पीछे वाले paper में भी आई सही question था तो यहाँ पर अचार के साथ अगर हम दूर जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा दूरा जार आगे हमारा drum se brushed drum brushed का समास कौन सा होगा फ्यरे बच्चो जल्दी बताऊ कौन सा समास होगा फ्यरे बच्चो drum se brushed तो इसका जोळवा अचर होगा हमारा वो c option होजाएगा ततपूरुस समास drum se say का मतलब क्या है यह एक कारक आगा है और मैंने कहा था जब भी विगरह में कोई कार का जाए तो वो हमारा क्या हो जाएगा ततपूरुस समास पिल्कुल आसान बासा में आपको हर एक परसन में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ परती पलस एक बताओ अभी अभी बताया है मैंने इसका अंसर तुम आप लोगों से ही चाता हूँ परती पलस एक परती एक कौन सी संदी होगी पहरे बचो यहाँ पर वेस्चन नंबर 86 हमारा डी ओप्षन अंसर है यन संदी अभी अभी समझाया था मैंने इसके बारे में पीछे वाले पेपर में भी सबसे ज़्यदा पुची भी यन संदी जाती है दूपते को तिनके का सहारा मुहावरे का क्या आर्थ होगा पहरे बचो निरासा में आसा की जलग बिल्कुल सही अब आ गया हमारा नीमनलिकित में से पानी का परीय वाची सब्द अब देखो नहीं है आप लोग यह चीज़ देखना बूल जाते हो पेपर के अंदर नहीं है तो यहाँ पर हमारा अंसर क्या हो जाएगा जो पानी का प्रियाईवाची नहीं है उदक हमारा है वारी है हमारा अम्बू है लेकिन पावक जो है वो हमारा पानी का प्रियाईवाची नहीं है पावक हमारा आग का प्रियाईवाची होता है जहां तक मुझे याद है तो अभी देखते हैं जहां question number 89 जहां किसी वस्तु का वर्णन बड़ा चड़ा कर किया जाए विल्कुल सापसी बात अभी अतिश्योक्ति अलंकार है और इसमें क्या नहीं बात आगी मा बच्चे को दूद पिलाती है इस वाक्य को करम बच्चे में लिखिए तो मा से बच्चे को दूद पिलाया जाता है करम बच्चे होगा हमारा अब आगे आगा हमारा 11 तारिक की मोर्निंग सीट का पेपर तो हम 11 तारिक की मोर्निंग सीट की तरब बढ़ रहे हैं तो यहाँ पर देखिए उमीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और सेर जरूर कर दिया अगरो सभी बच्चे जितने भी ग्रूप आप चुड़े हुए हो टैलिग्राम पर हूँ वाटसेप पर हूँ या फिर फेस्बूक पर हूँ नहीं पर भी हूँ आप जुरूर सेर कर दीजिया कियोंकि उससे क्या होता है मुझे भी थोड़ा सा आपकी तरफ से मोटिवेशन मिलता है कि बच्चे मेरी हैल्प कर रहे हैं तो मुझे स्पोर्ट कर रहे हैं तो फिर मैं भी उनके लिए कुछ अच्छा करूँ क्योंकि बच्चो एक वीडियो को बनाने में मेहनत बहुत लगती है अगर आपको लगता है कि काफी ही जीए तो आप एक दिन एक वीडियो बना कर देख लीजी जहां उप में पर उपमान का आरोपन हो वहां कौन सा अलंकार होता है प्यारे बच्चो वहाँ पर होता है मारा रूपक अलंकार बिल्कुल सीद्धी परी बासा पूछी हुई है करुन रसका स्थाई बाव हमें बताना है तो क्या होगा प्यारे बचो करुन रसका स्थाई बाव सोक सकी सबद का बहुवचन क्या होगा अब ये तो बिल्कुल आसान पूछा हुआ है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सक्षी का बहुवचन सक्षी अब आगया हमारा टस से मस नह होना मुहावरे का अर्थ हमें बताना है तो टस से मस नह होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा प्यारे बच्चो जरावी नय हिलना अब आ गया इती पलस आदी कौन सी संदी है अब ये तो भाई साब मजाक हो गया क्यों हो गया देखो लगाता है तीन सिफ्टों के पेपर हो है और तीनों इस सिफ्टों में एक ही चीज पुच्छी हुई है तो यहां से बंदाजा लगालो भी कितनी important है और ये class बनाने का ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद क्या है प्यारे बच्छों मुझे क्या मिल रहा इस वीडियो को बना करे मैं सिरफ आपको ये दिखाना चाहता हूं कि important चीज क्या होती है और time past चीज़ ग्या होती है फालतू की चीज़े पढ़ना smart study करना hard study करना smart work में जो difference होता है मैं हमेशा उसी के उपर focus करता हूँ तो आप इन चीज़ों को देखकर smart study की तरफ मेरे शाब से द्यान दोगे बग्या आप लोग आपके एपर depend करता है तो यहां पर हमारा मोहन पुस्तक पढ़ता है इस वाक्य में पढ़ता है पद का प्रिच्च देजिए तो क्या प्रिच्च अब इसका प्रिच्च अब इसका प्रिच्च अब पढ़ता है क्या पढ़ता है यहां पर जवाब मिल रहा भी पुस्तक पढ़ता है तो सकर्मक किरिया तो हो गई है करतरी वाच्चे भी है ये मोहन दिया हो यहाँ पर करता और वर्तमान काल है बिल्कुल एक वचन भी है पुलिंग भी है और यहाँ पर देखो सकर्मक के साथ वह वचन दे दिया तो यह गल्द हो गया और करवाच्चे भी दे दिया तो यह ए उप्शन अंसर हो जाएगा इसका 84 का क्वेस्चन नंबर 85 तो भई यह हो गया हमारा 27 मिला देते हैं इसको 27 को बोलते हैं 27 75 हो गया हमारा 75 37 37 और 92 अब आजाओ 86 नंबर क्वेस्चन पर तो 86 नंबर क्वेस्चन का आंसर क्या होगा हमारा खुस सब्द के साथ कौन सा उपसर्ग सही लगता है तो खुस के साथ अगर हम ना जोड़ देंगे तो ना खुस हो जाएगा वी खुस, बेखुस, सुखुस यह तो कभी सुना नहीं है लक्समन से मेगनाद मारा गया इसे करत्री वाच्चे में लिखना है पी तो कैसे लिखेंगे लक्समन ने मेगनाद को मारा यह ओगा सी उपसर अंसर अब देखो तीन बुणों का समुफ्त्री बुण यह कौन सा समास है अब इससे आसान क्या होगा भी द्विगु समास, संख्यावाचक सब्द पहला निमन लिरिद में से सही वर्तनी का चयन कीजिए तो प्रकर्ति में सही वर्तनी का चयन तो आप लोग करी लोगे अब इससे वर्तनी का चयन कीजिए यह हमारा अंसर हो जाएगा अब आगी 11 तारिक की इवनिंग की शिफ्ट अब इवनिंग शिफ्ट ग्रूप D का पेपर चल रहा है क्रोध की सरस्का स्थाइब आओ है तो क्रोध की सरस्का स्थाइब आओगा भी ओप्शन रोदर रस्का जिस तरह से आपको यह हिंदी की कलास मिल रही है इसी तरह से आपको इंगलिस की मिल जाएगी जीके की टोपिक वाइस कलास मिलेंगी कोई टेंशन नहीं है और वही जगत प्लस नाथ जगन नाथ कौन सी संदी होगी प्यारे बच्चों जगत प्लस नाथ जगन नाथ जल्दी बताओ यहां पर व्यंजन संदी क्योंकि यह व्यंजन में मिल रहा है अब आगया हमारा क्वेस्चन नंबर 81 समझदार लड़के नहीं लड़ते हैं इस वाक्या में लड़के पद का प्रीचे देना है थोड़ा सावर में इसको उपर कर लेता हूं छोटा दरना पड़े गए क्योंकि ओप्शन चार है ना चारों दीखने चाहिए तो यहां पर देखो भई समझदार लड़के नहीं लड़ते हैं तो इसका जो आंसर बनेगा हमारा क्या बनेगा हुए जल्दी बताओ समझदार लड़के नहीं लड़ते और इसमें लड़के मैंने कहा था लड़के लड़की बाई बहन माता पिता ये जाती वाचक होते हैं तो एक ही अप्षन में जाती वाचक दिया हुआ आगे कुछ करने की भी जुरूरत नहीं है पड़ ले ना इसको पुलिंग बहुचन करता कारक लड़ते क्रिया का करता अब आगे देखो राम से स्याम को कथा सुनाई गई इसे करतरी वाच्चे में लिखिए राम से स्याम को कथा सुनाई गई करतरी वाच्चे में कैसे लिखेंगे भी इसको राम श्याम को कथा सुनाया यह तो वैसे बात नहीं बन गी और वह राम ने श्याम को कथा सुनाई तो यह हमारा अंसर मुझे लग रहा है राम ने श्याम को कथा सुनाई राम ने श्याम को कथा सुनाया यह भी नहीं और राम श्याम को कथा सुनाता है ये भी नहीं होगा, B option नहीं हो जाएगा, राम नेश्याम को कथा सुनाई करतरी बाच्चे में तभी बदलेगा ना, करता नहीं जब उसमें नहीं आ जाएगा नहीं कारक तत पुरुस समास में, क्या होता है प्यारे बच्चों दूसरा अत्वा अंतिम खंट परदान होता है तो ये तत पुरुस समास की पहिचान है प्यारे बच्चों तरह सी नंबर क्वेस्चेन का अंसर क्या होगा, B option अब आगे चलते हैं थाली सब्द का बहुवचन बताओ बताओ भी थाली सब्द का बहुवचन A option answer थालिया अब देखो आसमान से बाते करना मुहावरे का अर्थ क्या होगा क्या अर्थ होगा भी आसमान से बाते करना 85 निश्चित होना असंभव कारिय करना युद बुम्मी से बाग जाना हार मान लेना तो वही यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा B option एसमभव कारिय करना आसमान से बाते करना एक होता है हावा से बाते करना उसमें होता है बहुत तेजगती से तोड़ना अब आगे हमारा निवासी निवासी क्या होता भाई 89 19 19 37 37 74 74 कोई दिक्कत अरे बोलो कोई दिक्कत तो आगे बढ़ते हैं गुन सबद को कौन सा उपसर्ग सही लगता है तो गुन सबद को कौन सा उपसर्ग सही लगता है आप एरे बचो अरे आप गुन निमन में से सही वर्तनी का चैन कीजिए तो सही वर्तनी का चैन कीजिए भई निमन में से जल्दी बताओ कुछ आसान आसान क्वेस्चन होते हैं वो तो कुछ से भी करके देखा गो तो निर्दारी तो जाएगा हमारा सही अंसर ए उपसन दिमन में से रात का परियाई वाची नहीं है तो रात का परियाई वाची कोन नहीं है आगा देखो द्यान से देखो नहीं है अब रात का परियाई वाची यहां पर कोन सा नहीं है बताओ अगर निशा की बात करें रजनी की बात करें यामीनी की बात करें तो सारे के सारे हैं जहिन एक option अंबर ये नहीं है और comment box में बतादाओ अंबर किसका है जाओ खुली छुटी है तुमारी मुख चंदर्मा के समान सुन्दर है मैं कौन शालंकार होगा के समान उत्मा लंकार सम सैदरी समान सी सरी ये सब क्या होगे समान आ गया ना यहां पर तो यह उत्मा लंकार होगा अब आ गया हमारा भाई 17 तारिक का मॉर्णिंग का पेपर 1218 को हुआ था स्वरी एडवर्टाइजमेंट नमबर 4 2018 17 नमबर को पेपर हुआ था नमबर की बात चल रही है यहां पर तो यहां पर बढ़ते हैं आगे पहला परसन देखो भई गन जैसा स्याम गन श्याम यह कौन सा समास है भई कौन सा समास हो जाएगा हमारा यह गाए नहीं चलती यह वाक्या भाव अच्छे में भाव अच्छे में क्या पनेगा भी भाव अच्छे में बदलना है इसको गाए नहीं चलती बताओ भई तो सही अंसर लगाया हुआ है गाए से चला नहीं चाता अब आगे देखते हैं इसी तरह से question number 81 गाए फल खा रही है इस वाक्या में गाए का पद परिच्चे दो दो भई पद परिच्चे गाए अब गाए तो एक पूरी जाती होगी ना आपने आप में कोई specific तो नहीं है अगर उसको नाम होता भी रादा गाए का नाम नंदी इस तरह से होता तो वो क्या हो जाता एक वैक्तिवाचक हो जाता लेकिन अभी यहां पर तो जातिवाचक लगाना पड़ेगा बाकि एक वचन इस्त्री लिंग करता कार खा रही है क्रिया का करता है question number 85 निमन में से गाए का प्रियाए वाची सब्द नहीं है फिर से आँपर गाए के बारे में पुछा है और नहीं है दिया हुआ है क्या दिया हुआ है प्रियावच वो नहीं है तो समझ लेना भए नहीं है कि जरूरी है है आठ合illes की के पेपर के लिए तो यहां पर कपिल देनु तो सवरिक पीला गव यह सब तो हंही अंब नहीं है अंबू वह थोड़ी दिर पहले या था तोड़ी दिर पहले अंबगण अ्ब रंद्र के प्रेश कि इस thinking कि कीचिए तो सही वर्टनी का क्षए नहीं करना है है वही मिसम पहले आगी नाष़ से तो ये सब सारे के सारे गलत यह है यह option सही है क्रेटरिम इससे आसान तो नहीं हो सकता कुछ भी इंगलिश में क्रेटरिम को क्या कहते है कोई बताएगा कुमेंट करके अदब सब्द के साथ कौन सा उपसरग सही लगता है अब बता हुई तो यहाँ पर बे अदब कहा गया बे अदब सही लगेगा भी बे अदब कुम अदब नहीं हो सकता अदब नहीं हो सकता नी अदब नहीं हो सकता यह कुछ हिंदी के रूल होते हैं प्रत्य रूपसर्ग जमीन को पढ़ोगे ना छे से तो अपने आप पता चल जाए कौन सा लगाना सही है कौन सा नहीं है जमीन पर पैर ने पढ़ना मुहावरे का अर्थ क्या होगा अधिक गमंट करना एस्वस्थ हो जाना लापता होना मोज उड़ाना बताओ जमीन पर पैर ने पढ़ना तो भई अधिक गमंट होना कहते हैं न भी उच्छ ज्यादा किसी के पास अगर ज्यादा बड़ा मालो कोई सरकारी नोपनी लग जा तो वो तो जमीन पर पैर भी नहीं रखता है गमंडी हो जाते न वो तो ऐसा नहीं होना है कुछ होते हैं सब नहीं होते हैं सादू सबद का बहुचन रूप है तो सादू का बहुचन रूप क्या होगा भी सादू सबद का जो बहुचन रूप है वो हाथी की तरह शेम ही रहेगा चेंज नहीं आएगा उसमें सादू ही साथ्योłोंने घंगा में डूब कि लगाई, सद्यों हो सकता है, लेकिन इसका जो बहुचन रूप है वो एक्जेक immigration से से इंदी में माना गया वो सादू ही रहता है या फिर हो सकता है सादू गण इसने दिया ही नहीं यह वैसे तो मैं देखो तो सादू गण बनेगा इसका सही सादू गण कि इसने option में नहीं दिया है कि अब हो गया हमारा 4 2018 कि 17 तारिक की इवनिंग सिफ्ट में हम पहुँच गए हैं तो यहां से हम देखते हैं हमारा जो पहला परसन है question no 79 किसी वस्तू का किसी वस्तू की दूसरी वस्तू से तुलना की जाती है और दोनों में समानता पाई जाती है तो वहां कौन सा अलंकार होता है बताओ कौन सा अलंकार होता है वहां पर जब किसी वस्तु की एक दूसरी वस्तु से तुलना की जाए और दोनों में समानता हो वहाँ पर क्या होगा सम, सैदरी, सा, सरी, इस तरह के सबद्यूज होंगे जैसा उसके सैदरी, उसके समान तो उपमालंकार निमन में से सही वरतनी का चैन कीजिए अब सही वरतनी का चैन तो तुम लोगों को खुद से करना चाहिए इतना आसान आसान पूछा हुआ है तो परती क्रिया यह उप्शन जगत पलस इस जगदीस तो कौन से तरह की संदी है यह यह हमारी वेंजन संदी हो जाएगी क्योंकि यहां पर तय है पुरा का पुरा आदा तय दिया हो ना इसमें कोई अगर पूरा तय होता तो इसमें ए उता फिर तो मारी हो जाती है कोई न कोई सवर्षन्दी का रूप लेकिन अब यहां पर तो यह होगा हमारा वेंजन संदी है कि अब देखो 87 87 और 56 पनओका हमारा 56 Indigenous 35 여기서 69 यहां पर बचे फस जाते हैं उनहत्तर वाली में 59 शट सठ स؟ इनमें फस्ते नुप सी बच्छे question number 85 आयू सबद के साथ कौन सा उपसर्ग सही लगता है बताओ भई कौन सा उपसर्ग सही लगता आयू सबद के साथ तो यहाँ पर चिर आयू निमन में से आख का परियावाची सब्द नहीं होता आख का परियावाची सब्द नहीं होता क्या समझे नहीं होता तो कौन सा नहीं होता भई अक्सी नेत्र नयन मीन नहीं होता ठीक है क्या नहीं होता मीन नहीं होता उत्सा किस रस का सथाई बाव है उत्सा कौन सा रस है भई उत्सा के अंदर कौन सा रस है बताओ तो यह हो जाएगा मारा वीर रस गंगा में सनान गंगा सनान यह कौन सा समास है बई बताओ गंगा में सनान जल्दी तत्पुरुष समास पगड़ी उचालना मुहावरे का अर्थ क्या होगा बेज़ज़त करना यह थोड़ा सा एक मिन्ट तो हमारा अगला पेपर स्टार्ट हो गया है अठारा तारिक का यह मॉर्निंग शिप्ट का पेपर है डी ग्रूप का अठारा नमवंबर गा तो यहाँ पर पहला परसन विद्या पलस अभ्यास विद्या भ्यास में कौन सी संदी है बताओ तो दिरक संदी हो जाएगी डी ओप्शन क्यों हो जाएगी यह सब चीजे में आगे आपको बताओंगा समझाओंगा इनके बारे में जहां आप प्रस्तूत के माध्यम से प्रस्तूत अर्थ की व्यंजना की जाती है वहां कौन सा अलंकार होता है फिर से प्रिबासा पूछी हुई है तो अन्योकती अलंकार आप प्रस्तूत का मतलब क्या होता है जो चीज है नहीं उसके बारे में निमन में से सही वर्तनी का चायन कीजिए तो सही वर्तनी क्या होगी यहां पर निर इस्वरवाद निर इस्वरवाद निर इस्वरवाद बताओ जल्दी भई कौन सी होगी यहां पर सही तो यहां पर सी ओप्षन निर इस्वरवाद क्योंकि इस्वर के अंदर बड़ा यह होत तो 82 एक मिनिट 81 के उपर देख लेते हैं थोड़ा सा दुबारा से निरीश्वरवादी नहीं वही निरीश्वरवादी यही सही होगा क्योंकि दी में तो पीछे की मातरा तो नहीं आएगी न यहीं सही रहेगा मारा कि अठाटर शेवन्टी एट सेंट आलिश फॉर्टी सेवन उनसट फिप्टी नाइन बतीस तर्टी टू इल्कुल आसान दोतीस सब्द का बहुवचन बताओ भी दोतियां दस है आनन जिसके दसानन रावन बताओ इसमें क्या बताओ मैं तुम लोगों को कुम सा समास है है वी बहुवरी ही समास अगर बहुवरी यह उप्शन में नहीं होता तो फिर दिवीग उपर कलिक कर देते हैं अभी यहाँ पर यह दिया वाय लड़के कपडे लड़का कपडे दोता है इस वाक्य में कपडे का पद प्रीचे दीजिए तो कपडे का पद प्रीचे दो बही कपडे क्या है कपडे तो जातिवाचक है अगर उसने बोला होता है कि लाल सरट या फिर कोई और चीज दी होती कोई नाम दिया रखता है उसको तो अलग बात ही यहां पर जाती वाचक है पुलिंग है बहुवचन है करमकारक है दोता है क्रिया का करमकारक है अब आगे हैं सोक किस रसका स्थाई बाव है तो यह आपर यह रस बार-बार पूछा जा रहा है सोक किस रसका स्थाई बाव है भई और करुण रसका निमन में से घर सबद का परियाईवाची सबद नग नहीं नहीं है तो बुषन हमारा इसका परियाईवाची नहीं है लेकिन देखने में मेल लगा भई बुषन चोबबो गर का प्रियाईवाच ये लेकिन नहीं है अब किसका है ये तो आप कुमेंट करके बताओगे मुझे समझदार हो अच्छे बच्चे हो पूत सब्द के साथ कौन चावप सरग सही लगता है तो भई पूत सब्द के साथ तो कपूत ही बनाएंगे इसका तो निपूत बेपूत एपूत तो नहीं बनेगा अब आखे चार होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा कठीनाएं में पड़ना एक दूसरे को देखना क्रोध आना या नहीं दाना अब आखे चार होना फिलिंग जागी की नहीं जागी आज मेरी उससे आखे चार हो गई है मेरी न अब next question है सरला से फल खाया जाता है यह वाक्य करतरी वाच्चे में होता है क्या होता है यह सरला से फल खाया जाता है करतरी वाच्चे में चेंज करो ना इसको तो करतरी वाच्चे में चेंज करता ने करम को करता के साथ नहीं आना चाहिए तो सरला ने फल खाया अब सरला ने कर लिए हैं लगातार करते जा रहे हैं मा से बच्चे को दूद पिलाया होना चाहिए मा ने बच्चे को दूद पिलाया यहां पर दिया ही नहीं है मा बच्चे को दूद पिलाती है मा ने बच्चे को दूद पिलाई यह भी नहीं होगा मा ने बच्चे को दूद पिलाई मा बच्चे को दूद पिलाई यहां पर तो काफी confusion वाला नसर होगा है इसका तो कि चलो वैसे इसका मैं कनफरम नहीं बता सकता है क्योंकि होना चाहिए माने बच्चे को दूद्ध पिलाया अब आगया हमारा अभी प्लस अभी उद्य है यह कौन सी संदी बनेगी बाई बताईए रिपीटिड क्वेस्टन आ रहे हैं तो यन संदी कारण भी बता चुका हूँ अब आगया हमारा अठारा 18 67 67 देखो मैंने कहा था 67 आएगा आगया 52 49 39 49 को 49 भी लिए देता है कहीं बार होता वही है तो यहांपर वदू सबद का बहू वचंदरूप क्या होगा अब वदू का तो सबको पतावना चाहिए क्या होगा भाई क्योंकि वदू के लिए ही तो लड़ा ही लड़ी जा रही है अब जिसको सेलेक्शन मिल गया उसको वदू भी मिलेगी और जिसको सेलेक्शन नहीं मिला उसको क्या मिलेगा उसको एक वदू मिले और जिसको सेलेक्शन मिल गया उसको तो क्या पता बहुत सारी वदू भी मिले कि तो भी इसका क्या हो जाएगा मारा अंसर डी ऑप्शन अंसर हो जाएगा वदू है कि सेलेक्शन वाले के पास वदू की कमी नहीं होती है लंबा है उदर जिसका लंब उदर स्री गणेश यह कौन सा समास है तो बताओ भई लंबा है उदर जिसका लंब उदर बहुरी समास सब कुछ दे रखा इसने गणेश भी लिख दिया साथ में अब आगया मारा क्वेस्टन नंबर 86 मेरी आखों में दरद है अई है आखों में दरद किस चीज का है भई इस वाक्या में दरद का पद परिचे दीजिए दरद तो एक ही वक्त पे होता है प्यारे बच्चों जब कोई फीलिंग्स के साथ खेलता है तो क्या हो जाएगा इसका आखों में दरद होना ये तो एक बावना है मेरी आँखों में दरद है किसको लेकर उसको लेकर तो सभी को पता होगा किसको लेकर किसकी आँखों में दरद होता है दरद जब होता है जब वो किसी और के साथ दिखती है क्वेस्चन नमर 88 निमन में से आग का परियावाची सब्द नहीं है आग का परियाईवाची सब्द कौन सा नहीं है अब नहीं है बताना है भई हमें है तो नहीं बताना तो क्या होजाएगा हमारा वारी अब यह किसका परियाईवाची है यह तो कोमेंट बोक्स में कोमेंट करोगे तुम लोग समझ सबत के साथ कौन सा उपसर्ग सही लगता है तो यहाँ पर कौन सा उपसर्ग सही लगता है भई समझ के साथ वैसे तो ना समझ भी बन जाएगा लेकिन ओफिसियल तो उसने ऐस समझ दिया है ऐस समझ भी बोलते हैं ना समझ भी बोलते हैं यहां पर S समझ जो है वो ज्यादा बेटर लग रहा है मुझे लकीर का फकीर होना मुहावरे का आर्थ बता हुई पुरानी बातों पर चलने वाला लकीर का फकीर तो भई यहां पर हमारे D ग्रूप के पेपर खतम हो गए हैं अब हमारे जो HSC कलर के पेपर हुए थे आगे उनका नमबर आता है तो हम आगे बढ़ते हैं आगे हमारा जो पेपर है वो है HSC कलर 5 2019 एड़वर्टाइजमेंट नमबर का जो पहली शीफ्ट का पेपर हुआ था यह इवनिंग शीफ्ट में पेपर हुआ था तो इस पेपर का अब हम पूरा सोलूशन वन बाइवन पांच शीफ्ट में पेपर हुए थे पांचो की पांचो शीफ्ट अब कर लेते हैं तो पहला जो पेपर है यहां पर फर्ष्ट यह इवन है इवन बोलेंगे इसको पेपर का जो सीरीज थी वो इवन सीरीज थी फर्ष्ट पेपर में यहाँ पर क्या दिया हुआ है पहला question question number 83 यहाँ पर साथ साथ परसन हिंदी के आए थे हर पेपर में प्राण सब्द डैस वचन में परियोग होता है तो प्राण सब्द जो होता है वो किस वचन में यूज़ होता है वो हमेशा बहुवचन में यूज होता है कैसे मेरे प्राण निकल गए उसने उसके प्राणों की रक्षा की तो यह हमेशा बहुचन होता प्राण जो हता वो हमेशा एक बहुचन सब्द होता है अब आगे हमारा 84 नंबर question 84 नंबर question में क्या दिया है आया है अलग तरह का मिलान करना आया है तो यहाँ पर मिलाते हैं इसको पिला, कुत्ते का पिला होता है बचडा किसका बच्चा होता है गाएं का चूजा होता है मुर्गी का पहले हमें वो मिलाने ने चाहिए जो हमें आते हैं तो यहाँ पर खै के सामने आ है, यह रहा A option में B में भी है और गय के सामने O तो गय के सामने मारा O बिलकुल सही और अंग के सामने हमारा क्या है बड़ा E तो यह A option हमारा answer match कर रहा है तो अब क्या बच गया हमारे पास क्या हमारा बच गया कलब तो इसके सामने E छोटा हाथी के बच्चे को क्या बोलते है कलब किसका बच्चा हाथी का बच्चा अब कोन बच्च गया पाड़ा गय तो किसके साथ मैच करेंगे इसको बैंस के बच्चे को क्या बोला जाता है पाड़ा अगर अपनी मातर कोई language में होता तो बोल देते भी कटड़ा लेकिन यहां पर पाड़ा आगे आते हैं अब भूत पूरो सब्द का अर्थ क्या होगा तो अब भूत पूरो तो वह होता ना जो पहले भूत काल में कभी हुआ ही नहों तो यहां पर दी अंसर हो जाएगा 87 का थोड़ी सी हिंदी का लेव लथात आया इस्यूंसराय रोट Peach तो यहां मारा सकर प्र Allah क्रिया कैं है अब आएगा वहल लजा रही है यह वक्या डा वदार्ण है तो कौन सी ओढ़ी आजिये यह एकर्म क्रिया है लजा रही है क्या लजा रही है अब हमें नहीं पता है कि ती राहा सबद में हमारा कौन्पारग हो जाएगा प्यारे बच्चों सी ओपसन हो जाएगा मारा टी उपसरक तो आगे हमारा आ जाता है 5 2019 advertisement number morning shift का next day का paper है तो इसमें हमारा जो पहला person है वो दिया हुआ है question number 83 83 number question में क्या पुछा गया उड़ना सबद की बावाचक संग्या क्या होगी तो इसकी जो बावाचक संग्या बनेगी प्यारे बचो वो क्या बनेगी हमारी जो answer होगा वो C option उड़ान उड़ान एक बावाचक संग्या इसकी बन जाएगी 84 number question अपने आप यह काम सीख लोगा इस वाक्या में निजवाचक सरवनाम क्या होगा तो निजवाचक सरवनाम बताना है में अपने आप यह काम सीख लोगा तो हमारा आप जो होगा वो क्या होगा निजवाचक सरवनाम होगा यहाँ पर अब आगे बात करते हैं इन में से कौन सा तरू का परियावाची फिर से पुछा है नहीं है क्या है तरू सब्द का परियावाची नहीं है तो कौन सा होजाएगा भई हमारा यह तो हमारा तरू का परियावाची वरिक्स तो होगा विटब भी होजाएगा द्रूम भी होजाएगा लेकिन पग जो है वो हमारा तरू का परियावाची यहाँ पर नहीं होगा और मेंन बात यह है में ये भी पढ़ लेना चाहिए कि कौन कौन से होंगे द्रूम, विटप और वरिक्स अब आगया हमारा फिर से मिलान करना है तो भी मिलान कर देते हैं क्या दिक्रत है बौतकाल पताना है हमें ही यहाँ पर तो बौतकाल का मिलान किस से होगा मैंने पढ़ना सुरू किया था मैं पढ़ता हूँ मैं पढ़ूँगा तो यह होगा खाय परतमान काल मैं पढ़ता हूँ पविस्यत काल मैं कल पढ़ूँगा तो यहाँ पर आए के सामने क्या हो जाएगा मारा आए के सामने मारा हो जाएगा खाय है और आके सामने गया है तो यह गड़ी ओप्सन अंसर हो जाएगा इसमें और भई यहां पर दिया हुआ है 87 number question निमन में से कौन सा सब्द वेंजन संदी से बना है तो कौन सा सब्द यहां पर वेंजन संदी से बना वाया भई उद्दार उत्पलस दार तो यहां पर यही हमारा वेंजन संदी से बना क्योंकि महर्शी तो यह तो मारा सब्द संदी हो जाएगी महापलस रिशी और पवन यह भी नहीं हो सकता हमारा यह भी हमारा सब्द संदी का उदारन है और प कि क्वेस्टेन उन्भर 88 में क्या होगा नीस सब्द में कौन सा उपसर्ग। यूज किया गया है तो तो कौन सा यूज किया गया यहां पर इंच conservationожд Hi मुच्छ उत लगा देंगे लेकिन वो गलत रहेगा कैंसे चंदर पलस चंदर उद्यय कोन से संदिय तो यहां पर हमारी कौन सी संधी अभी गुण संधी है अब आ गया हमारा समास बताना है में यहां पर कौन सा है इनका मिलान करना है तो मिलान कर देते हैं तो यहां पर इनका मिलान किसतरे से हम करेंगे एक मिनट तो अव्याई बाव समास सबसे पहले इन में से कौन सा है यथा वाला तो मारा अवेबा होता है दूद रोटी ये मारा हो जाता है दवंदो समास और भई मन माना मन का मानना सिर कटा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा आके सामने कौन सा आएगा हमारा आके सामने मन माना मन का माना या मन से माना वह जाएगा मारा ततपूरूस स्मास एक ही बच गया अब बहूरी इसमास सिरकटा जिसका सिरकटा वुगा अब ख ग्राँ शीर पीश ओंसर हो जाएगा इसका अब नेक्ट पेपर की तरह बढ़ते हैं हमारा ये मारा इटू पेपर आगया इवनिंग शिफ्ट का पेपर आगया और इसमें question number 11 सबसे पहले 83 तो इसका क्या होगा निमन में से कौन सी कहावत का अर्थ है कहीं ठीकाना ने होना तो कौन सी कहावत का अर्थ होगा भई दोनों नाव पर पैर रखना ये तो नहीं हो सकता नै सावन हरा नै बादो सुखा मुझे तो भई ये भी नहीं लग रहा है इसमें नै रहेगा बांस नै बजेगी बांसुरी ये तो बिल्कुल भी नहीं है तो अनसर हो जाएगा D option इन में से कोई नहीं कहीं ठीकाना नहीं होना आगया आगया देवनागरी लीपी में कुल विशर्ग और अनुस्वार सहीत कितने सवर माने गए हैं कितने सवर माने गए हैं प्यारे बचो तो यहाँ पर तेरा सवर माने गए हैं कितने तेरा ये याद रख ले न वैसे तो हमारे ग्यारा सवर होते हैं लेकिन जब अगर पूछेगा भी विशर्ग और अनुस्वार सहीत हमारे कितने हो जाएंगे तेरा हो जाएंगे बहुत ही अच्छी चीज उसने पूछी ये पेपर के अंदर अब आगया हमारा 85 नंबर क्वेस्चन पदो का समूह जिसके दवारा हम कोई पूरी बात कहते हैं वह क्या है पदो का वह समूह जिसके दवारा हम कोई पूरी बात कहते हैं तो उसको क्या कहेंगे बई उसको तो वक्य कहेंगे एक वक्य बनाते ना इंगलीज में संटेंस बोल थोड़ा सा बड़ा करके इसको देखते हैं जोड़कर लिखना भई तो करता ने करम को करण से के दुवारा संपरदान के लिए अधिकरण में पर तो यह मैं हमने मिलान कर दिया इसका और भई आगे question number 87 तो 87 में क्या है निमन में से pulling सबद का चेहन करना है माता तो इस्त्रीलिंग होती है क्यों भई सुगंद भी इस्त्रीलिंग होती है पक्सी और कुर्शी भी इस्त्रीलिंग होता है तो पक्सी इमारा इसका answer हो जाएगा वह कौन सा पक्सी बैठा हुआ है जब हम sentence मनाएंगे तो कौन सा यह तो नहीं कहते कभी वह कौन सी पक्सी बैठी है किस सब्द में वरिद्धी संदी है तो वरिद्धी संदी हमें बताने है यहाँ पर कौन सी है तो वरिद्धी संदी की पैचान होती है मातरा उस पर डबल होती है मेसा यह होती है वरिद्धी संदी आउ की हो या आई की हो तो वो हमारी वरिद्धी संदी होगी अब आजाते हैं हम question number 89 निमन में से कौन सा बहुवचन रूप ऐसुद है प्यारे बच्चों तो माताएं तो बिल्कुल सही है गोडियां भी बिल्कुल सही है पुस्तकें भी बिल्कुल सही है अब काके इसका हमें नहीं पता यह हमारा गलत है यहां पर बस सिद्धी सी बात है अब आगया गी का परियोग कौन से लिंग में होता है प्यारे बच्चों तो गी सब्द मैंने एक किलो गी खाया वह हमारा गी ले गया मैं उसका गी देने आया ठीक है तो यह पुलिंग हो जाएगा नपू सकलिंग कोई सब्द नहीं होता है इस चीज को रट लेना कभी भी नपू सकलिंग देगा वो और तुम्हें कंफ्यूज करेगा लेकिन नपू सकलिंग कुछ भी नहीं होता है अब यह M2 पेपर आ गया 5 2019 तो यहां पर क्वेस्चन नंबर 83 ठीक है तो 83 में क्या पूछा है निंदा सब्द का विलोम सब्द हमें बताना है तो निंदा सब्द क विलोम सब्द क्या होगा प्यारी बत्चों यहां पर जो विलोम बताना में इसका विप्रितार्थक बताना है तो यहां पर हमारा हो जाएगा स्तूती किसी की निंदा करना किसी की परसंसा करना स्तूती और आगे है मारा question number 84 विमला से दिन में नहीं सोया जाता यह वाक्या है डैस वाच्चे में है कौन सा वाच्चे दिया हो भई विमला से दिन में नहीं सोया जाता तो answer हो जाएगा बी option भाव वाच्चे आज का काम कल पर नहीं छोड़ना चाहिए इस वाक्या में कल यह एक सबद है कौन सा सबद है बाई यह आज का काम कल पर नहीं छोड़ना चाहिए तो ये हमारा क्या हो जगा अव्या है ये क्योंकि हम इसको चेंज नहीं कर सकते कल को चाहिए बूत काल बविश्यकाल लेक वचन दवी वचन बहुचन किसी में भी लिखो ये हमेशा कल ही रहेगा यहां पर काल नहीं बताएगा ये ये काल नहीं बता रहा है ये अव्या है हमे यह वक्य क्रिया के लिए उदारन है तो राम तैरता है यह कौन सी क्रिया है राम तैरता है यह वक्य है डैस क्रिया का एक उदारन है तो कौन सी क्रिया का उदारन है यह एकरमक क्रिया का क्योंकि हम अगर तैरता से पुछे भी क्या तैरता है क्या तैरता है हमें नहीं पता भी तीति सबत का वहांचन रूप क्या होगा वे तो तीति सबत का बहांचन रूप हो जाएगा तीतियां भी ऑप्णिनिस का सहीं अंशर होगा तो भी ऑप्णिस का तीतियां बाकि सारे गलत था है अब-धि फिर अब शेक्मिलान करने वह तो यह तो बिछलान बेन 75 का 65me 81, 75 99 79 39 37 कि ArACosasleader Paradise मि आगे यहाँ पर दीआ वाई कोई के नमबर 89 तो 89 नमबर क्वेस्चन में पूछागया है हमसे क्या पूछा गया चोर की दाड़ी में तिन का इस लोखोकति का क्या अर्थ होगा तो इस लोकोकति का क्या और न Cook पयारे बतचो चोर कीakan तो हमारा चोरी से बचने के लिए चिपता है ये तो नहीं होगा दोसी स्वयम डरता है बिल्कुल सही है उसी को तो बोलते हैं चोर की दाड़ी में तिन का जो साप नसरा जाता है कब राता है वो चोरी करने के बाद हड़ बढ़ाता है निमन में से कौन सा वाक्या संदिगत व मैं पढ़ रहा हूँ तो हमें बताना है वर्तमान काल का संदीगद मतलब संदीगद है वो क्या पता हो या ना हो तो मैं पढ़ रहा हूँ ये तो संदीगद नहीं है ये तो कंफरम है कि मैं पढ़ रहा हूँ मैं पढ़ रहा होंगा होंगा नहीं होंगा तो यह हो जाएगा हमारा A option answer हो जाएगा क्योंकि संदीगत है क्या पता पढ़ रहा होंगा क्या पता नहीं भी होंगा पढ़ बीर नहीं रहा हूँ अब यहाँ पर E3 paper आ गया हमारा और E3 में हमारा पहला person क्या है खोटा सब्द का विलोम सब्द क्या होगा प्यारे बचों तो खोटा सब्द का जो विलोम सब्द हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा खरा अब आगया इस्तरी कपड़ा सीती है यह वाक्य किस वाच्चे में है इस्तरी कपड़ा सीती है तो यह हमारा कौन सा हो जाएगा भई 84 number question में जल्दी बताओ तो यह है हमारा करतरी वाच्चे है करतरी वाच्चे बोलेंगे हम इसको करतरी वाच्चे है इस तरी कपड़ा सीती है Next संग्याओं के जिस रूप से उनकी संख्या का बोध होता है उसे व्याकरण में डैस कहते हैं संग्याओं के जिस रूप से उनकी संख्या का बोध होता है उसे व्याकरण में डैस कहते हैं क्या कहते हैं प्यारे बच्चों C option मारा answer हो जाएगा उसे वचन कहते हैं क्योंकि संख्या तो वचन से ही बनती है एक वचन बहुचन या नहीं question number 86 यस यस प्लस अर्थी तो जब विशर्ग संद्य है तो यस उर्थी हो जाएगा इसमें क्या डाउट है अब आ गया जिसमें किसी भी प्रकार का व्य अर्थात परिवर्तन या विकार ने हो व्य है तो जिसमें कोई विकार कोई व्य नहीं होता उसको तो भी क्या बोलते हैं वह बोलते हैं बार-बार बता रहा हूँ एकी बात सीर आखो पर बैठाना इस मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा प्यारे बचो तो इसका जो अर्थ होगा हमारा हो जाएगा बहुत सम्मान देना आगे आता है हमारा 89 नमबर कोईस्टन दो वरणों के मेल से उनके रूपों में होने वाले प्रिवर्तन या विकार को डैस कहते हैं दो वरणों के मेल से उनके रूपों में होने वाले प्रिवर्तन या विकार को क्या कहा जाता है प्यारी बच्चो तो ये हमारा हो जाएगा संदी जब दो वरण मिलते हैं दो वरण तो संदी में ही मिलते हैं समास में तो दो पद मिलते हैं आगे आता है हमारा लड़का पत्थर फेकता है यह वाक्या डैस कारक के लिए एक उदारन है लड़का पत्थर फेकता है तो यह हो जाएगा करम कार क्योंकि लड़का पत्थर फेक रहा है पत्थर वहाँ पर करम है उसका करम है, मतलब कोई एक चीज है क्या चीज फेक रहा, वो पत्थर फेक रहा है तो यहाँ पर हमारे क्या होते हैं यहाँ पर advertisement number 5 2019 जो हमारा था color का paper वो हमारा complete अब हम आगे बढ़ते हैं अपने next paper की तरफ तो आगे बढ़ते हैं आगे जो हमारा paper है वो है हमारा advertisement number 11 2017 lab attendant और यह 2018 में paper हुए हैं सितंबर में ठीक अभी अब इन paper में जो हिंदी के person आए हैं ज्यादा मुश्किल तो नहीं आए हैं लेकिन person जरूर आए हैं तो वो भी पढ़ लेते हैं संदी विच्छेद कीजिए विध्यार्थी तो विध्यार्थी का जो संदी विच्छेदोगा क्या हो जाएगा प्यारे बच्छों विध्या प्लस अर्थी अब आगे मुहावरों को अर्थ के साथ जोड़ो तो भी यहाँ पर मुहावरों का मिलान करना है अब देखो रंग में बंग पढ़ना यह थोड़ा सा दुंदला है क्योंकि जो इस तरह के यह पेपर है यह डूंडने मुस्किल हो जाते हैं इस तरह से तो जो मिला है अब वही मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को रंग में बंग पढ़ना तो क्या हो जाता है प्यारे बच्छों बहुचन हर किसी को पता है माल आए बी ओप्षन मोहन ने पढ़ाया था यह वाक्य किस काल में है तो मोहन ने पढ़ाया था यह वाक्य हमारा पढ़ाया था बूत काल में हो जाएगा प्यारे बच्छों और यह पेपर मैंने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर previous year papers में पूरा papers वोल करवा रखा है इसमें numerical, math के question, reasoning के question English पूरी करवा रख्ये सुद वाक्य को पहचानो तो अगला जो person है उसमें क्या पूछा है सुद वाक्य पहचानिए तो सुद वाक्य को पहचानो भई यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा आपने दिल्ली गए थे मैं उसे पैसा दिया था उन्होंने हमसे मिले थे दोस्त आया था, यह एक ही सुद लग रहा इसमें मुझे तो, बाक्य तो सारे ऐसे ही नजर आ रहे है अब अगला जो person है राम ने स्याम को कथा सुनाई इस वाक्य में करम वाच्चे क्या हो जाएगा राम से स्याम को कथा सुनाई गई अध्यापक सब्द का इस्त्री लिंग मैं बता रहा हूँ अध्यापी का आपको बताना है अध्यापक सब्द का बहु वचन क्या बताना है बहु वचन अध्यापक का बहुचन क्या होगा कोमेंट बोक्स में कोमेंट करो चोरी सब्द का चोरी सब्द व्याकरण के अनुसार ये इवनिंग सिफ्ट का पेपर स्टार्ट हो चुका है अब नेक्ट सिफ्ट का चोरी सब्द व्याकरण के अनुसार डैस है तो चोरी करना तो किरिया हो जाएगी ना एक किरिया की विशेशता नहीं हो सकती है किरिया होगी सूद वाक्या को पहचानो मैं दो रोटी खाया नहीं मैं दो रोटी खाई ये भी नहीं मैंने दो रोटी यहां खाई मैंने दो रोटी खाई इसी option बिल्कुल बढ़िया अब यहां पर दिया हुआ है फूंक फूंक कर पाउं रखना तो क्या हो जाएगा भी फूंक फूंक पर पाउं रखना सोच समझ कर काम करना डिंडोरा पीटना पर्चार करना नोदो ग्यार होना भाग जाना गर कन गाटका कहीं कान रहना आगया आ हम डैस कलम खरीदी तो हमने कलम खरीदी बहु सबद का बहु अचन क्या होगा बहुए असान है एका तो ऐसा भी होगा जो बुआएं पर लगा देगा बुआएं नहीं होगा बहुए होगा इंदू सहेली के घर जाती है बविश्यत काल में इसका क्या हो जाएगा पहरे काला घोड़ा इसके इस तरी लिंक बताओ तो काली घोड़ी बस तो यह हमारे लैब टेंटेंट के पेपर कम्पलीट अब आगे बढ़ते हैं चलिए अब आगे बढ़ते हैं आगे जो हमारा है एड़र्टाइजमेंट नंबर एक दो जार उनिस कटेगरी नंबर एक और यह जो पेपर ही है जूनियर इंजिनियर इलेक्ट्रिकल का यानि कि प्यारे बच्चो जितने भी जूनियर इंजिनियर के पेपर हुए है ना जे इसलिए इनको करना भी जरूरी है जितने बिज्जेई के पेपर हुए है या फिर और डिपार्टमेंट के अलग-अलग सैनिटरी इंस्पेक्टर हो गया है कोई भी आपको सारे पेपर में दीरे-दीरे करवा दूआ इस वीडियो के अंदर बस वीडियो के साथ बने जरूर एन बता है तो आप लोग को की को निमन सब्ध का प्रियावाह्ची सब्ध हो प्रिवटाची हो बूछन है तौस ब्bourne बताना यह इस तरह का एक परसंन पहले भी हम कर चुके हैं तो बूछन का अरत होगा नुस्त वह जेवर हो जाएешеगा हमारा अब आगे जो सबद दिया हुआ है हमें विलोम सबद बताना है कि इसका विपरीत सबद क्या होगा तो छली छली का हमें विपरीत आर्थक बताना है तो निश्चल यानि कि छली कोन होता है जो दोखे बाजी करता है जो चाल बाजी करता है देखो इसके सारे प्रियाई बाची दिये वहे हैं यहाँ पर और यह एक मातर ऐसा है जो इसका विलोम सब्द है आगे दी आवा है नीचे लिखे गए सब्द का एक वचन मनाए तो नोकाएं का एक वचन आप लोग असानी से बना सकते हो प्यारे बच्चे नोका नोका हो जाएगा इसका एक वचन अब आगे हमारा जो केश्चन आता है वो आता है नीचे लिखे गए सब्द का बहुवचन बनाए तो गेंद का बहुवचन क्या हो जाएगा गेंदों गेंद का गेंदों यह थोड़ा सा doubtful question रहेगा प्यारे बच्छों गेंद का गेंदों कैसे हो जाएगा तो यह आपका थोड़ा सा doubtful question रहेगा तो यहाँ पर इसका मेरे हिसाब से तो प्यारे बच्छों गेंदे होना चाहिए हो सकता है कि इसको revise कर दिया गया हो नीचे दिये गए मुहावरों और हाँ कहीं बार एक बात और होती है प्यारे बचो जिस तरह से आपर इसी question की में बात करूँ तो यहाँ पर गेंद का गेंदे तो हो सकता है मेरे according तो लेकिन यहाँ पर क्या है? option में कहीं पर भी नहीं दिया है तो फिर वहाँ पर हमारी मजबूरी बन जाती है हमें कोई न कोई एक ऐसा option HSC की फितरत रही है प्यारे बचो जिस तरह से वो पूछ लेता है कि हरियाना की परमुख नदी कौन सी है और option में यमुना नदी नए देकर गंगा नदी देता है और वो उसको ठीक मानता है इस तरह से यहाँ पर उसने साइद इसको ठीक मान लिया हो तो ऐसा हो सकता है कि कभी-कभी HSC हमारे साथ इस तरह से भी वेवार करता है तो हमें उसके लिए भी तयार रहना होता है नीचे दिये गए मुहावरे का उचित अर्थ बताएं तो लगती बाते कहना इसका तो सीधी सीधा अर्थ यह आपर नजर आ रहा है चुपती हुई बाते कहना यह जो सीधी सीधी बाते करता है कलियर बाते करता है उसकी बाते चुपने वाली बाते होती है तो यहां पर आगे अब दूसरे पेपर की तरह बढ़ते हैं अब यह इसी का आफ्टरनून का पेपर आ गया यह आफ्टरनून का आप देख सकते हो तो यहां पर परियाएवाची पूछा गया है अवज्ञा का परियाएवाची हमें बताना प्यारे बत्चो तो अवग्याका जो परियाएवाची होगा वह अवहेलना अब आगया आता है निमन सब्द का विप्रीत या फिर विलोम बताईए फिर से हमें इस बार पहले प्रियाएवाची था इसबार विलोम है तो उधार उदार का मतलब तो opposite तो नगत ही होगा प्यारे बच्चों इसमें तो कोई बड़ी बात है नीचे दिये गए सब्द का एक वचन बनाए तो इसका एक वचन बनाना है प्यारे बच्चों हमें नारियां सब्द का एक वचन तो यह हो जाएगा मारा नारी बिल्कुल easy question नीचे लिखे गए सब्द का बहुवचन बनाओ तो देश का बहुवचन क्या हो जाएगा देश सो नीचे दिये गए मुहावरे का उचित अर्थ बताएं तो साई से भागना साई से भागना का अर्थ क्या हो जाएगा प्यारी बचो बहुत अलग या दूर रहना मतलब वो कहते हैं कि वो उसके साई से भी दूर बागता है तो बहुत दूर बागता है इस तरह की चीज़े जब प्यारी बचो पेपर में अगर आपको समझ में नय आए ना इनमें आप है ना एक बार वाक्य बनाकर देख लीजी आकर जिस तरह से भाहु वचन एक वचन आता है इनमें भी आप एक वाक्य बनाकर देख लो हो सकता है कि वाक्य बनाने से आपको आसान चीज़े लगने लग जाए अब हमारा आता है इवनिंग शिफ्ट का पेपर इसमें दिया हुआ है नेतर जल का परियाएवाची सब्द हमें बताना है प्यारे बच्चों तो नेतर जल का परियाएवाची सब्द क्या होगा तो नेतर जल आखों का नेतर जल का मतलब क्या हुआ आंखों का पानी कि स्कों का जाता है प्यारे बचों आंशू को हम बोलते हैं आखों का पानी नितर जल निमन सब्ध का विप्रीद विलोम अर्थ बताईए तो यहां पर भाव हम्हें दिया हुआ है हम्हें इसका विप्रित बताना है तो भाव का अर्थ हो जाएगा मारा अबाव नीचे लिखे गए सब्द का एक वचन मनाए तो आरियों का एक वचन तो आरी हो जाएगा प्यारे बचो इसमें तो कोई डाउट है ही नहीं पत्थर सब्द का बहुचन क्या हो जाएगा पैरे बच्छो पत्थरों देखो इस तरह के सब्दों का अगर हमें बहुचन बनाना है तो किस तरह से बनाएंगे जैसे उसने मुझे पत्थर से मारा उन लोगों ने हमें पत्थरों से मारा तो इस तरह से इनको बनाया जा सकता ह है और यह आपका यहाँपर वर्तनी में भी हो सकता जैसे अपर भी पत्थ्रों दिया हो है यह गलत हो जाएगा प्रों कर जाएगा कि नीचे डिये गहें मुहावरें का अर्थ बताएए तो दीन दुनिया से जाना इस मुहावरे का हमें अर्थ बताना है प्यारे बच्चो इसका दीन दुनिया से जाना इसका मतलब हो जाएगा कहीं का भी नै रहना तो प्यारे बच्चो आप लोगों को आगे बढ़ने से पहले जो वो प्रोवाइड करवाई जाती है तो प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं अगले पेपर की तरफ अब यहां पर आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों तो यहां पर जो पेपर है यह हमारा एडवर्टाइजमेंट नंबर साथ 2017 और यह कटेगरी है इसके ट्वेंटी नाइन यह भी जुनियर इंजिनियर का एक पेपर है तो यहां पर भी दस-दस क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं इसलिए यह बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट आप लोगों के लिए हो जाती है इसलिए मैं यह वीडियो बनाकर आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं ताकि आप लोगों को है न पूरा-पूरा यह पता चल जाए कि हिंदी जो लेवल है वो रहता कैसा है हमारे पेपरों के अंदर तो अपना उल्लू सीधा करना इस मौहावरे का अर्थ कैज अपना काम निकालच जो चला करते हैं वह ऐसा ही करते हैं बीजली का परियाय哇 ची क्या हूगा पैरे बच्चो तो बिजली होता है परियायवाल्य चंचला अब आगे पूछा है निमन में से कौन सा दवन्दो समास का उधारन नहीं है तो दवन्दो समास में क्या होता है प्यारे बच्छो हमारा अपोजिट मीनिंग होता है मतलब एक दुसरे के अपोजिट भी प्रितार तक सब दुआ पर देखने को मिलते हैं तो जैसे दाल बात बात दाल देश विदेश बिलकुल पाप पुन्य है पाप का उल्टा पुन्य है ये सारे के सारे क्या है दोन दो समास है लेकिन नव रत्तन हमारा क्या है ये हमारा प्यारे बच्छो द्वीगू समास है बंदों गुरुपद पदुम परागा सुरूची सुवास सरस अनुरागा में कौन सा अलंकार है प्यारे बच्चों तो यहां पर हमारा अनुपरास अलंकार यहां पर दिया हुआ है और यह मैं पहले भी सेम टू सेम क्वेस्चन आप लोगों को करवा चुका हूँ निमन में से कौन से किस सबद की वर्तनी सही है तो हमें यहां पर सही सबद का सेलेक्ट करना है कौन सा सही लिखा हुआ है तो प्रामानिक यहाँ पर सही लिखा हुआ है पुष्टी पुष्टी गलत लिखा हुआ है वांग मैं यह भी गलत लिखा हुआ है क्योंकि यहाँ पर गय से पहले यहाँ पर यह अंग आता है इस तरह से सक्ती भी गलत लिखा हुआ है तो यहां पर मारा अंसर हो जाएगा प्रामानिक तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों यह एड़टाइजमेंट नमबर 6-2016 से पेपर है और यह भी एक जुनियर इंजिनियर का पेपर है तो यहां पर पहला परसन क्या है प्यारे बच्चों योगा ब्यास सब्द का संधी विगर है हमें करना है तो योग पलस अभ्यास इसका हो जाएगा किस लोकोक्ति का अर्थ है संयोग वस सफलता मिलना तो मुहावरे और लोकोक्ति लगबाग हर पेपर में देखने को मिलते हैं तो अंदे के हाथ बटेर लगना इसका मतलब है संयोग वस सफलता मिलना अब अ और आपको comment box में answer करना है कि मेग नाद के अंदर कौन सा समास है. अब आगया हमारा अगला question, जो सरों में जनम लेता है वाक्यांस के लिए एक सबद, तो उसको बोला जाता है सर सीज. और ये मारा अंतिम question है, चतुराई सबद में कौन सा परत्या लगा हुआ है, अगर उपसरग होता तो वो आगे लगता, परत्या है तो वो पीछे लगेगा, तो आई परत्या यहाँ पर लगा हुआ है. तो ये एक और पेपर हमारे पास जेए का जुनियर इंजिनियर का अविलेबल है प्यारे बच्चों, और ये जो advertisement नमबर है, ये 2016 है, तो अब आप लोग हैमियत समझ सकते हो इस वीडियो की, कि कहां कहां से मैंने आपके लिए पेपर यहाँ पर इकठे किये हैं, किस तरह से आप लोगों को यहाँ पर अलग-अलग जगह से पेपर इकठे करके ये वीडियो मैंने बनाई है, तो इसमें कितना time मेरा consume हुआ होगा, depend करता है कि आप लोग इसको कितना support अपना देते हो, तो वारतालाप का संधी विच्चेद क्या होगा, प्यारे बच्चों, वारता प आपको यथा सक्ती बेमरन आमरन, ठीक है, यहाँ पर सभी में उपसर्ग लगा हुआ है, और यथा वाला होता है, मारा अभी बाव, दालबात, यह मारा, अभी कुछ दिर पहले भी आया था, यह दवन दवसमास का उदारन है, विपत्ति में दकेलना, मुहावरे कार्थ क्य हो है, वो है, वस्तर सब्द का परियावाची क्या है, प्यारी बच्छों, तो वसन और अमबर, यह हमारे वस्तर सब्द के परियावाची होते हैं, यह चीज़ें में याद रख लेनी चाहिए, अब आखरी क्वेशन है, इस पेपर का निमन में से कौन सा सब्द तत्सम है, तो यहाँ पर पुस्प सब्द हमारा तत्सम है, और तत्सम और तत्बो के उपर आपको एक अलग से वीडियो मुझे प्रोवाइड करवानी पड़ेगी, क्योंकि इनके उपर भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन बच्छों को रहती है, तो वो वीडियो में जब प्रोवा प्रयाइवाची यहाँ पर बताना है, तो रात्री का प्रयाइवाची आप सब जानते हो, बिल्कुल आसान है विभावरी रजनी, रजनी से ही हम यहाँ से अंदाजा लगा सकते थे, चंचला भी थोड़ी देर पहले आया था, बिजली का है, यह सूरिय हो गया हमारा, साग प्रयाइवाची किस दिन होती है प्रयाइवाची तो वो होती है मारी अमावस के दिन, जिसके समान दूसरा नहीं है, अनेक पद के लिए एक पद, तो यह हो जाएगा हमारा ए द्वीति है, उड़ती चीडिया पहचानना, इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा इसका संदी विछेद हो जाएगा प्यारे बच्चों, तो ये सैनेटरी इंस्पेक्टर का ये दूसरी सिफ्ट का पेपर आगया हमारे पास, वरिक सब्द का परयाइवाची क्या होगा प्यारे बच्चों, पेड या फिर पादब, गुप्त सब्द का में विलोम बताना है, गुप्त का विलोम क्या होता है, परकट करना किसी चीज को सामने रखना, जो युद में स्थिर रहता है, यहाँ पर हमें वाक्यांस के लिए एक सब्द बताना है, तो युदिष्टर, वाइदे का पक्का के लिए उचित मुहावरा क्या होगा फैरे बच्चों, वाइदे क बात में, ये तो नहीं है, बात बनाना ये भी नहीं होगा, बात चलाना ये भी नहीं, बात का धनी, फिर यही करना पड़ेगा हमें, हालाकि ये भी थोड़ा सा एक्जेक्ट नहीं है, बात का धनी, वाइदे का पक्का, लेकिन थोड़ा सा हमें, यहाँ पर अगर उप्शन का ये थर्ड शिफ्ट का पेपर आगया बोजन आल्या संदी का कौन सा परकार है बोजन पलस आल्या इसके अंदर हमारी संदी हो जाएगी दिर्ग संदी और मैंने इनके बारे में बताया है आपको सभी के बारे में एक अलग से वीडियो दे दूँगा मैं सिर्फ 5 मिनट की व जाएगा रंग जमाते भी नहीं रास्ता देखते भी नहीं हाथ मलते रह गया निमन में कौन सा सब्द इस्त्री लिंग है प्यारे बच्चों तो हमारा जो इस्त्री लिंग है यहाँ पर कौन सा सब्द हो जाएगा जुरम करना ये तो हमारा पुलिंग है गुलाम ये भी हम लामुना ये भी मारा पुलिंग है इंतजार भी मारा पुलिंग सब्द है लेकिन जेब मेरी जेब तो ये जेब हमारा इस्त्रीलिंग हो जाएगा निमन में से कौन सा समास दिविगू समास का उधारन है तो चोराहा दिविगू में क्या होता है पैर बच्चो संख्या वाचक होता है दसानन ये आपका बहूरी ही समास है माता पिता दवंदव यता सक्तिया आपका अव्यभाव समास है कि इत्यादी सब्द का संदी विग्र है क्या होगा प्यारे बच्छों इती पलस आधी इत्यादी सब्द और इसमें मारी संदी कौन सी हो जाएगी प्यारे बच्छों इसमें मारी हो जाएगी यहन संदी तो आगे आता है हमारा यही सैनिटरी इंस्पेक्टर का यह कम से कम भी आठ पता नहीं साथ सिप्टों में यह पेपर हुआ है पैरे बत्चों तो अंदों में काना राजा लोकोक्ति का हमें क्या बताना है अर्थ बताना है तो यहां पर औप्सन से देख लेते हैं मूर्खों में कुछ पड़ा लिखा होना उसको बोला जाता है अंदों में काना राजा निमन में से कौन सा सब्द तदबव है यह फिर से आ गया हमारा तत्सम और तदबव के उपर आपको मैं एक अच्छे सी वीडियो दूँगा जिसमें आपको अच्छे से समझाएगा यहा दावानल का संदी विगर है क्या होगा प्यारे बच्छों तो दाव पलस अनल यह मारा क्या हो जाएगा संदी विछे दावानल का आमरण की समास का उधारन है प्यारे बच्छों तो यह अवेबाव समास का उधारन है बिल्कुल साफ नजर आ रहा है निमन में से किस सब्द की वर्तनी सही है तो यहाँ पर सही है बताना है हमें तो साहित्य तो बिल्कुल सही लिखा हुआ है अनुकूल तो कैकी भी मातरा यहाँ पर बड़ी होनी चाहिए थी मारी अनुपस्थित में नय की मातरा उकी मातर यहाँ पर छोटी आएगी परती क्रिया तो तैय की मात्रा आगे से होने चाहिए थी ये भी मारा गलत है तो शाहित यह ही हमारा इसका सही अंसर होगा तो आगे बढ़ते हैं वही हमारा सैनेटरी इंस्पेक्टर का ही पेपर है ये भी तो यहां पर दिया हुआ है हमें किरण का परियाईवाची सब्द हमें बताना है जो नहीं है प्यारे बचों में क्या बताना है जो नहीं है तो यहां पर हमारा अंसू मरीची कर ये सब हमारे क्या है किरन का परियाईवाची है लेकिन सरसिज हमारा इसका परियाईवाची नहीं होगा अब तामसिक का विलोम सब्द क्या होगा प्यारे बच्चो तो ये सात्विक हो जाएगा जो कम बोलता है उसको बोला जाता है अल्प भासी उम्रित भासी होता है जो मीठा बोलता है गूस देने के लिए उचित मुहावरा क्या होगा प्यारे बचो तो ये होगा हमारा मुठी करम करना प्राज्य सब्द में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है तो यहां पर प्राउपसर्ग बिल्कुल साफ साफ है तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, हमारा यहां पर दिया हुआ है, सिरो मनी का संधी विग्र क्या होगा प्यारे बच्चों, सिरे पलस मनी, तो यहां पर विसर्ग है सिरे के बाद, विसर्ग संधी का एक्जामपल हमसे पूछा हुआ था, राह खर्च की समास का उदा हाथ से लिखित यानि कि वीग्रह करने पर क्या आएगा हमारा कोई न कोई कारक इस्तमाल होगा अब आगे यहाँ पर है निमन में से किस सबद की वर्तनी सही है तो किस की वर्तनी यहाँ पर सही है प्यारी बत्चो बागी रती की मात्रा गलत है परसंसा भी गलत लिखा हुआ है परिस्थीती भी गलत है तो परदर्सनी हमारा यहाँ ठीक लिखा हुआ है परिस्थीती में सा श्याम रंग त्यों त्यों उज्वल होई कौन सा अलंकार है प्यारे बचों यहां पर तो यहां पर विरोधाबास अलंकार दिया हुआ है यह थोड़ा सा अलंक तरह से पूछा हुआ है अलंकार के और भी कई प्रकार होते हैं सब अलंकार और उसके वाद फिर हमारे कुछ और अलंकार होते हैं तो उनमें विरोदाबास अलंकार हमारा आता है यहां पर विरोदाबास अलंकार क्यों है क्योंकि वो कहना चाहरा है कि जो जो बुड़े स्याम रंग जैसे जैसे उसका काला रंग बढ़ता है वैसे वैसे वो चीज और ज्यादा चमक रही है उजवल हो रही ह इसलिए हैं आपर विरोधा बास अलंग कार यूज होता है निमन में से कौन सा सब्द पुलिंग है तो पुलिंग हमें बताना है प्यारे बाद books अमारा ये पुलिंग मेरी पुलिंग है अर्चना भी स्त्री लिंग है लड़की का नाम हो सकता है अर्चना इच्छा मेरी इच्छा क्या है मेरी इच्छा सरकारी नोकरी है तो इच्छा हमारी इस्त्री लिंग है लेकिन अंगूर सब्द हमारा पुलिंग है कैसे है मैंने एक अंगूर खाया मैंने ये तो नहीं कहा कभी कोई आप ये तो नहीं कहते कि मैंने एक अंगूर तो यहां पर आगे बढ़ते हैं पैरे बच्चों हमारा जो इस पेपर का परसन पूछा हुआ है निमन में से इस्त्री लिंग सब्द की पहचान करो तो यहां पर सेना हमारा इस्त्री लिंग हो जाएगा वाक्या बनाकर देख लोगे आप तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा इस्त्री कर और कौसा पुलिंग है दिश्चित किया वस्ञार मान्य रूप वाक्यांस के लिए उस्चित सब्द है तो इसका जो आनासर होगा पैरे बच्चो वह जाएगा मानक तो मानक का मतलब क्या आता है प्यारे बच्छों हम किसी चीज के ना एक उसकी वैल्यू निश्चित कर देते हैं उसे बोला जाता है मानक यानि कि स्टेंडर्ड़ भी बोलते हैं इसको इंगलीज में निमन में से कोन सी वर्तनीष सही है तो यह लालाइत यह वाली वर्तनीश की सही है यह बहुत जदा important question प्यारे बचो इसको रट लेना ब्रामन सब्द का परियावाची सब्द क्या है तो ब्रामन का जो परियावाची है हमारा विप्र भूदेव द्वीज ये सब हमारे ब्रामन के परियावाची सब्द हैं विशाल का विलोम सब्द बताना है तो विशाल का लगू बिल्कुल इजी तो यहाँ पर हमारा यह आखरी पेपर है सैनेटरी इंस्पेक्टर का प्यारे बचो तो पूछा गया है निमन में से पुलिंग सब्द हमें बताना है नहीं है जो हमारा पुलिंग सब्द नहीं है वो हमें यहाँ पर बताना है प्यारे बचो तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा समाज पुलिंग है विबाग देश तो सुपारी मैंने उसकी सुपारी ली ठीका तो यह हमारा इस्तिरी लींग ह चपला चपल का समरोपी बिनार्थक है चमक गई चपला चमचम तो चपला कोन होती पैरे बचो बीजली निमन में से किस सबद की वर्तनी सही है तो ये दाइताव लिखा हुआ है ये बिल्कुल सही है दैहिक गलत लिखा हुआ है आदीन कुछ भी नहीं होता है हिंग ये भी गलत लिखा हुआ है बिजली का समानार्थी सबद कोन सा होगा पैरे बचो सोरी कोन सा नहीं है बताना है में यहाँ पर तो कोन सा नहीं है तो चंचल चंचल चंचला कहलो चपला दामिनी ये तो हमारा बिजली के प्रियावाची है ही सफ्री हमारा नहीं होता है निमन मेंसे कौन सा विलोम युग्जब सही है तो विलोम एक दूसरे के अपोजिट हैं तो यहाँ पर पुरुसकार का किसी को पुरुसक्रित करना किसी को फिर धंडित करना ये एक दूसरे के विपरीथ है तो हमारा जो अगला पेपर है इसमें हमारा जो परसन पूछा गया है वो क्या है प्यारे बच्चो रहीम के एक एक दोहे को यहाँ पर सबसे पहले यह देखो सरवादिक उप्यूक्त सब्द का या सब्दों का परियोग करते हुए वाक्य को पूरा करें तो खालिस्तान में बरना है यहाँ पर रहीम के एक एक दोहे को कनहिया बाबु ने छात्तर जीवन में ही सार्तक ताकि डैस सीमा तक पहुचा दिया तो मारा अंसर क्या हुजएगा पहरेबचो चरम सीमा तक पहुचा दिया अब अगला क्वेस्टन देखते हैं लजजा वस हरिद्य के भाव परकट ने कर सकी और परकट करना असंबव भी है आप सा हरिद्य है समझने में देर ने होगी कि मैं किस डैस में हूँ तो मैं किस हालत में हूँ आगे दियावा है चंदरहास ने अचानक घर गिर्वी रखने का फैसला क्यों किया यह बात मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आ रही नहीं जाने कौन सा आसमान तूट पड़ा तो हमें क्या करना है पहरे बचोर एक खांकित मुहावरे के अर्थ की पहचान करनी है तो आसमान तूट पड़ना तो अचानक मुसीबत आ जाना अब आगे है मालती मोची ने दो पीडियों के घर से एक-एक सदस्य को अनुशासन में रखा लेकिन उनके गुजर जाने के बाद पूरा परिवार 3-13 हो गया वैसे भी समझ सकते हो आप इनको कि पूरा परिवार बिखर गया चार विकल्पों में से दिये गई सब्द का परियाईवाची सब्द हमें बताना है प्यारे बच्चो तो दैत्य है दैत्य कोन होता प्यारे बच्चो परियाईवाची बताना है तो हमारा असुर हो जाएगा पुरंदर हमारा इंदर को बोला जाता है विकल्प में से यह गए सब्द का परियाय वाची सब्द हमें बताना है तो बागीरती का परियाय वाची क्या होगा प्यादे बत्चों गंगा लधी कोई तो बागीरती खा जाता है फे बागीरती फे बोला जाता फो यह हमारा advertisement number यह आपको दिखाए देता हूं मैं एडवर्टाइजमेंट नमबर साथ 2015, 14 सब्टेंबर मॉर्निंग सिप्ट का ये रिवाइजड की, और यहाँ पर जो क्वेस्टन पूछे गए थे हिंदी से, बात हमें सिरफ हिंदी की करनी है, यहाँ पर बाकी सब्जेक्ट की नहीं करनी है, नीचे लिखे सब्द का या फिर विलोम सब्द बताना है, अपना का होता है प्राया, बिल्कुल आसान उचा हुआ है, नीचे दिये गए मुहावरे का उचित अर्थ बताएं, तो टे डीखीर का मतलब होता है कठीन कारिये, कन्या सब्द का बहुवचन तो कन्या हो जाएगा, इसमें तो कोई इस त तो यह हमारा अब इवनिंग सिप्ट का पेपर है, तो इसमें जो परसन पूछा हुआ है हिंदी से पहला परसन है, नीचे लिखे सब्द का परियाईवाची सब्द हमें बनाना है, तो यहाँ पर फूल का परियाईवाची होगा, प्यारे बत्चों, वो हो जाएगा मंजरी पूल का परियाईवाची क्या होगा, मंजरी, अब हमें बताना है नीचे लिखे हुए सब्द का वीपरित या फिर विलोम, तो वीग्रा है, वीग्रा का मतलब क्या होता है, प्यारे बत्चों, वीग्रा का मतलब होता है, टुकडे करना या बाटना, जिस तरह से हम समास के अदर वीग्रा करते हैं, और संदी का अर्थ होता है, जोडना यह, इसकी अपोजिट होगी, वीग्रा की, रिखांकित मुहावरे का उपरियुक्त अर्थ क्या होगा, प्यारे बत्चों, हिंदुस्तानी फोज को देखकर, पाकिस्तानी आतंकवादी भीगी बिली बन गयत ह हो गए, निच्चे लिखके सब्द का एक वचन क्या होगा, बाले का एक वचन होगा, बाला, आगे यहां पर संदी का वचन तो संदियां इसमें भी कोई डाउट नहीं है, तो प्यारे बत्चों, हमारा जो नेक्स्ट पेपर है, वो गया, अच्छे है, 2016 काटेगरी नंबर 10 काउंट यह winning Shift का है, तिन शिफ्टों में पेपर वा तीनों सिफ्ट हम यहाँ पर डिसक्स कर लेंगे, तो यहाँ पर हमारा जो पहला पर्षन है, वो दिया हुआ है, निमन सब्द का पर्यायेवाची सब्द बताएं, तो दर्पन का पर्यायेवाची क्या होगा, प्यारे ब नीचे लिखे मुहावरे का उचित अर्थ क्या होगा प्यारे बचों कानो कान खबर नैं होना तो किसी को बनक तक नैं पड़ना हां मरियान भी बासा में इसको बोल सकते हैं वही काच्चा पी जाना नीचे लिखे सब्द का बहु वचन बनाये तो तीती जिए वचे लिखे सब्द का एक वचन क्या होगा था तो आगे हमारा यह अकाउनेंट का आफ्टरनून शदन का पेपरा आ जाता है अब हम इसके बारे में चर्चा करते हैं तो इसमें क्या-क्या परसन पूछे गए हैं सबसे पहले जो पूछा गया है वो है निमन सब्द का परियावाची सब्द में बताना है तो हर पेपर के अंदर आपको परियावाची मुहावरा लोकोक्ती ये चीजे जरूर देखने को मिलेंगी विलोम सब्द बहु वचन और एक वचन च को सब्द बताना है में अरम का क्या होगा अंत हिरनंग मतलब होताया शुरुवाथ कि अब यहां पर गिरगीट की तरह रंग बदलना तो गिरगीट की तरह रंग कोन बदलता है प्यारे बचो सिंद्धान्त हीन होना याशा कि जिसका कोई लτεं होता कोई सी दान्त नहीं होता है उसको बोलते हैं गिर्गिट की थरयरंगे बदलना कि में आगया आता है एक बनाये रास्ते का एक क्वेचन क्या और जाहेगा रास्ता नीचे लिखेए valey सबस्त का बहु ऑचन घोड़ा गोड़ा का और वह उचन क्या होगा प्यारे बच्छो गोडे उच्छ तो यहां पर आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्छो अब evening स्लोट की तरफ बढ़ते हैं evening स्लोट में क्या-क्या question पूछे गए थे तो यहां पर देखते हैं पहला प्रसंद जो है वह प्रियायवाची सब्द बताओ तो समुह का प्रियायवाची क्या होगा प्यारे बचो समुह सब्द का प्रियायवाची समुह का मतलब होता है एक से ज्यादा तो यहां पर गण गण में भी क्या होता है एक से ज्यादा अब यहाँ पर हमें बताना है विप्रीत या फिर विलोम तो अनुराग का विलोम क्या हो जाएगा हमारा विराग अंत बला तो सब बला इस मुहावरे का उचीत अर्थ क्या होगा प्यारे बच्चो यदि कारिय का अंत अच्छा हो जाए तो पूरा कारिय सफल हो जाता है इसी को बोलते हैं अंत बले का बला अब यहाँ पर दिया हुआ है बहुवचन बनाना है हमें खजूर सब्द का तो खजूर सब्द का बहुवचन हमारा खजूर ही होगा प्यारे बत्चों यहाँ पर इसने option में नहीं दिया है तो इसलिए हमें इसको select करना पड़ रहा है यदि आपके option में खजूर ही दिया होगा तो वो खजूर ही रहेगा कुछ सब्द ऐसे होते हैं जिनका एक वचन और बहुवचन एक जैसा ही रहता है वो पतलता ही नहीं है नीचे लिखे सब्द का बहुवचन बनाएं तो छूरी का बहुवचन हो जाएगा छूरियां तो चलिए भी यहां पर हमारा जो नेक्ट पेपर हैं 2016 कटेगरी नंबर 29 ट्रेसर का पेपर है और यह मोर्निंग शिफ्ट का पेपर है अब इसको देखते हैं इसमें क्या-क्या पूछा गया है हमसे तो यहां पर जो पहला परसन है हमारा नीचे लिखे हुए सब्द का परि अब निमन में से विप्रित फिलोम अर्थ सब्द बताओ तो विप्रित फिलोम अर्थ सब्द क्या होगा प्यारे बचो यह हो जाएगा हमारा जागरण का सयन जागरण का सयन यानि कि जागरण होता है पूरी रात जागना जीस तरह से और सयन का मतलब होता है नीद या सोना चेहरे पर हवाईयां उड़ना मुहावरे का अर्थ चेहरे पर हवाईयां उड़ना डर जाना या गबरा जाना नीचे लिखे सब्द का बहुवचन बनाएं तो पंक का सब्द का बहुवचन क्या होगा प्यरे बचो पंक्खे नीचे लिखके सब्द का फिर चबो वोचन मनाना है कववा सब्द का कववे तो यहाँ पर हमारा जो next paper है प्यारे बच्छो यह afternoon session है ट्रेसर पेपर का agriculture department में paper हुआ था तो यहाँ पर हमारा अब देखते हैं भी पहला person पूछा गया है परियाई वाची हमें बताना है तो अनाज का परियाई वाची क्या होता है प्यारे बच्छो धान्य आसा सब्द का विलोम सब्द हमें बताना है तो निरासा अब यहाँ पर जो next question है वो देखो अरिखांकित मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा प्यारे बचो जब से हमारे घर में गुरुजी के चरण पड़े हैं घर में मिलने वालों का ताता बंदा रहता है तो ताता बंदा रहने का मतलब क्या होगा आने जाने वालों का करम जारी रहता है उनकी लाइन लगी रहती है कि निचे लिखे वे सब्द का बहुआ चन बेटा का बहुआ चन बेटे विल्कुल एजी नीचे लिखे सब्द का एक वचन बनाऊ तो एक वचन बनाना पेरे पा borac व्म्हाय का क्या होगा है इग तो भी आगे बढ़ते हैं आगे हमारा दिया हुआ है यहाँ पर फिल्ड इंस्पेक्टर का श्टोर का पेपर है यह अब इसमें क्या-क्या परसन पूछे हुए हिंदी के 10 परसन देखने को मिल रहे हैं समान अर्थ देने वाले सब्द को चुनकर लिखो यानि कि परियाईवाची बताना हमें चंद्रमा का तो क्या होगा प्यारे बचो सशी अब यहाँ पर हमें बताना है तालाब सब्द का परियाइवाची तो तालाब का परियाइवाची क्या होगा प्यारे बचो तडाग आगे आगे हैं तो ये इनके विरोधार्थक स्पद चुनकर लिखिए तो राग का विरोधार्थक क्या होगा प्यारे बत्चो दवेश यानि कि विप्रीत सब्ध में बताना है यहां पर स्वादीन का विप्रीत क्या होगा प्यारे बत्चो प्रादीन आगे आजाता है हमारा एक सही एक बटे दो को क्या कहेंगे पैरे बचो तो इसको कहेंगे हम डेड़ अगर आजाए एक सही एक बटे चार तो उसको क्या कहेंगे पैरे बचो सवा आगे आ जाता है बाई बहन में समास है कौन सा समास है पहरे बचो बाई और बहन में तो ये हमारा दवन्दव समास है इन में व्याकरण का सुध वाक्य कौन सा है तो राम ने रोटी खाई ये सुध है राम रोटी खाई ये असुध है ये सारे असुध है नीचे दिये गए सब्दों में विजातिय सब्द चुनकर लिखो तो गोदावरी कृष्णा कावेरी ये सारी नदियों के नाम है विंद्या हमारा क्या है ये एक पर्वत है माता सब्द का बहुचन होगा प्यारे बच्चों माता है मोहन- बहन सरला है तो यहांपर मोहन की बहन सरला है तो आगे आता है हमारा इवनिंग का पेपर यहांपर हमें फिर से प्रियाइवाची बताना है तो मदीरा सब्द का परियावाची बताना है प्यारे बचों, तो मदीरा का परियावाची हमारा क्या हो जाएगा, यहां पर मध्य, मध्या सराब को ही बोला जाता है, और मंदिर तो बिलकुल मदीरा का एकदम से अपोजिट वरड हो गया, जहां पर भगवान वास करते हों मं पाणी हस्त कर यह सब भी हमारे हाथ के होते हैं तो यहां पर विपरीत आर्थक बताओ सदूप योग का धुरूप योग बिल्कुल सही अर्पन का हमें बताना है विपरीत आर्थक तो ग्रहेंड अब आगे दिया हुए प्यारे बचो दिवार सब्द में डैस मात्राएं हैं तो दिवार सब्द में हमारी कितनी मात्राएं हैं प्यारे बचो यहां पर दो मात्राएं हैं मतलब क्या है मात्राएं क्या होते हैं मारे जितने भी सवर होते ना प्यारे बचो वो सारी हमारी मात्र आगे आता है हमारा इन में व्याकरण का सुध वाक्य क्या है आप यहां आईए यह सुध है आप यहां आऊ यह सुध आप यहां आऊ नहीं आप यहां आईए ही होगा क्योंकि आप यहां आऊ उसमें क्या होगा उसमें थोड़ा सा जो उसका respect है वो कम हो जाएगी उसकी respect जो उसका सम्मान है वो कम होगा आप यहाँ आईए तो यह बिलकुल respect पुला है आप यहाँ आउगा यह तो है यह नहीं यह तो आग गे तो कुछ भी नहीं है अब देखो पहरे बचो यहाँ पर तो सही एक बटे दो को हिंदी में क्या का जाता है तो यहाँ पर डाई बोला जाता है इसको देखो यहाँ पर confusing के लिए अडाई भी दिया हुआ है अडाई नहीं होगा डाई होगा याद रखना इस बात को मेहनती का ठीक विरुदार्थक पद क्या होगा मेहनती का विप्रितार्थक क्या होगा प्यारे बच्चो आलसी इसमें से सही अक्सर विन्यास का सब्द क्या होगा तो यहाँ पर सही अक्सर क्या होगा प्यारे बच्चो अध्यापक और मैंने आप से पूछा था कि मुझे अध्यापक का आपको बहु वचन बताना है comment box में comment करके मैं इंतचार करूँगा आपके comment का तो यहां पर आप देख सकते हो paper जो है यह जो नियर स्केर स्टैनोग्रापर English CBT का paper है तो पहला जो person है यहां पर क्या पुछा गया है पहरे बच्चों पहला question है निमन लिखित में से क्या गया है तो इसका ठμο तजो आन्फर होगा प्यारे बच्चों वह जाएगा हमारा अंधकार कि तो यहां पर अगला जो परस्फंड पूछा गया प्यारे बच्चों यहां पर क्या दिया हुआ है निमन लिखित में से अंसरे आपके यह वही question repeat हो गया है अब यहां पर next question है हर एक question यहां पर दो दो बार दिया हुआ है निमन में इसे तदबव सब्द कोन सा होगा तो दिवाली जो है यह हमारा एक तदबव सब्द है अब आगे दिया हुआ है श्रिंगार रसका स्थाई भाव क्या होगा तो रती होता है श्रिंगार रसका स्थाई भाव आगे मारा आता है सदूप योग सब्द का सही विलोम सटीक विलोम क्या होगा वी तो दूरूप योग हो जाएगा ये पहले भी आ चुका है रिपीटिड क्वेस्टिन है पायो जी मैंने राम रतन धन पायो इसमें हमारा रूपक अलंकार हो जाएगा बिल्कुल सफष्ट नजर आ रहा है राम रूपी रतन अब पच्ताय होत क्या जब चेडिया चुग गई खेत लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा प्यारे बच्छो तो पहले सावदानी नैब बरतना और बाद में पच्ताना किस वाक्या में अपादान कारक का परियोग हुआ है तो अपादान कारक क्या होता है पहरे बच्छो हमारा से या जुदाई तो गंगा से हिमाल्य जो गंगा हिमाल्य से निकलती है तो गंगा हिमाल्य से जुदा हो रही है तो से यहाँ पर आगया इसका सम्बोदक जो सब्द होता है जो सूचक होते हैं ये से या के दवारा होता है बहुत अधिक बरसात होना का उप्यूक्त सब्द क्या होगा अतीव रिष्टी यहाँ पर दिया हुआ है तुलसी दास करित इस सब्द में हमें क्या बताना है प्यारे बच्छो समास बताना है तुलसी दास करित में कौन सा समास होगा प्यारे बच्छो तुलसी दास के दवारा रचित तो यहाँ पर कारक का इस्तमाल हो गया तो यह हमारा कौन सा समास होगा प्यारे बच्छो ततपूरुस समास आगे हमारा दिया हुआ है निमनलिकित वाक्यों में से कौन सा वाक्या सुध वाक्या है तो सुध वाक्य की पहचान करो प्यारे बचो साहित्य और जीवन का गनिष्ट संबंद है गोर संबंद नहीं होगा गनिष्ट संबंद होगा यह थोड़ा ज्यादा एप्रोप्रियेट है तो बस यह थे इस पेपर में अब नेक्स्ट पेपर की तरह बढ़ते हैं तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बचो हमारा यह जूनियर स्केल स्टैनोग्राफर सीबीटी साथ नॉवंबर 2017 सीफ्ट टू यह सेकेंड सीफ्ट का पेपर हमारा स्टार्ट हो गया है तो इसमें क्या-क्या क्वेस्टन पूछे हुए एक बार उन पर नजर डालते हैं तो पहला में बहुरे गुंजार कर रहे हैं रेखांकित का परियाई वाची बहुरे सब्द का परियाई वाची क्या होगा प्यारे बचो सट पद तो बहुरे का परियाई वाची होता है सट पद सट पद का मतलब होता है जिसके 6 पैर हों और जितने भी इंसेक्ट्स होते हैं इंसेक् आपर रोद्र रसका स्थाई बाव क्या होगा हमारा क्रोध हो जाएगा प्यारे बच्छो अब next है हमारा वाक्य में लिंग का सही प्रियोग हुआ है निमन में से किस वाक्य के अंदर लिंग का सही प्रियोग हुआ है तो हमारा देश हमारा देश का जनता तो यहीं पर गलत हो है गुस्सा आता है होना चाहिए मुझे पढ़ना अच्छा लगता है बिल्कुल सही अब ही आगया हमारा ये महोजश्वी सब्द का संदीवी छेद क्या होगा प्यारे बच्छो तो यह हो जाएगा महा पलस ओजश्वी तो यह हो जाएगा मारा मोजश्वी राज दर्बार में राजा सिंगासन पर बैठता है राज दर्बार सब्द में कौन सा समास समाही था प्यारे बचो तो राज दर्बार क्या होता है मारा गुटका नहीं होता है कभी कोई सोच है कि भी राज दर्बार गुटका है तो राज दर्बार गुटका नहीं यहाँ पर होगा हमारा तत्पूर समास राज दर्बार का मतलब है राजा के लिए दर्बार या फिर राजा का दर्बार अब आगे आगे हमारा ये संपरदान कारक का परियोग कौन से वाक्य में हुआ है तो संपरदान क्या होता है हमारा मा ने बेटे के लिए मिठाई ली तो संपरदान में क्या होता है आपा दान से जुदाई संपन काके की अधिकरण में पर करता ने कर्म को करण से के द्वारा संपरदान के लिए ठीक है यहाँ पर के लिए आगया यह कारक की पहचान होती है कौन सा सब्द तत्सम सब्द होगा तो यहाँ पर वानर सब्द जो है यह तत्सम सब्द होगा गाए घास चरती है किस प्रकार का वाक्या है प्यारे बचो यह एक सरल वाक्या है बिलकुल सिधा सिधा वाक्या है इसमें कोई संयुक्त वाक्या है कोई मिश्रित वाक्या है कुछ भी नहीं है अंदो में काना राजा लोगोक्ति का सही अर्थ क्या होगा प्यारेवचो तो यहाँ पर अंदो में काना राजा क्या होता है गुण हीनों के बीज एक कम गुण वाला व्यक्ति वही राजा होता है उनके बीज में तो अब अगले पेपर की तरफ बढ़ते हैं तो चलिए भी आगे बढ़ते हैं आगे हमारा ये स्केल स्टैनो ग्रैपर का सीफ्ट नमबर 3 का साथ नमबर 2017 का पेपर है तो पहला क्या पूछा है प्यारे बचो निमन सब्दों में तत्सम सब्द पहचानी है तो इन पेपरों म अब देख सकते हैं आप यहां से तो तत्सम तदबव के उपर जल्दी ही आपको एक वीडियो मिलेगी उसमें आपको पूरा कलियर करवा दूँआ निर्वाह यहां पर क्या हो जाएगा हमारा तत्सम सब्द हो जाएगा अब यहां पर निमन लिखित सब्दों में से तत्सम सब्दको पहचानी है अचहा Chestya यह तो फिर से वही है तो आगी क्या दिया हुए प्यारे बच्चो सब्दों में से अप तद्वा सब्द की पहचान करो तो तद्वा होता है मारा इंता 5 जिस वस्तू की सहाइता से या उ जिसके दोरा हमें यह बोध होता है कि इस कारिया को करने के लिए इस चीज की हमें जरूरत पड़ी तो वहां पर होता है करण कार आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों आगे दिया हुआ है निमन लिखीत वाक्यों में से कौन सा वाक्या सुध है तो कौन सा वाक्या यहां पर सुध होगा प्यारे बच्चों मुझे गूमना अच्छा लगता है मुझे को गूमने जाने की अच्छी है तो बिल्कुल भी नहीं बन रहा मुझे को गूमना अच्छा लगता है मुझे को नहीं मुझे होगा मुझे गूमना अच्छा लगता है मुझे गूमना यहाँ पर मुझे में गड़ बड़ है मातरा में गड़ बड़ है चारू चंदर की चंचल किरने खेल रही थी जल्थल में परियुक्त पंक्तियों में हमें अलंकार बताना है फ्यारे बचो तो इसमें हमारा चै, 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 चै की आवरती बार-बार है तो यहां पर हमारा हुजाएगा अनुपराश, अलंकार, very very important question बारत ने चीन को मुव तोड जवाब दिया मुव तोड सबद में कौन सा समास है, हमें यह बताना है तो यहां पर हमारा जो समास होगा, वो तत्पुरूश समास होगा मा का क्रोध देखकर बच्चा कापने लगा तो वा इसका जो कौन से स्थाई बाव इसमें है मा का क्रोध क्रोध में कौन सा स्थाई बाव है प्यारे बच्छो रोद्दर रस क्रोध के अंदर हमें मिलता है रोद्दर रस कौन सा सबद कमल का प्रियाईवाची नहीं है तो यहाँ पर नहीं है पूछा गया है प्यारे बच्छों तो नीरज, पंकज और राजीव ये तीनों हमारे कमल के प्रियाईवाची है लेकिन अगर अक्सी की बात करें तो ये हमारा कमल का प्रियाईवाची नहीं होगा नीरज, पंकज और राजिव ये सभी कमल के प्रियाईवाची होगे उसे तो राई का पहाड बना कर बाते करने की आदत है इस वाक्य में हमें क्या बताना प्यारे बचो राई का पहाड ये एक महावरा है तो इसका हमें अर्थ बताना है तो बड़ा चड़ा कर बात करना आगे बढ़ते हैं प्यारे बचो भाववाचक संग्या की पहचान करो तो भाव वाचक संग्या में पैचाननी है, तो वही प्राचीनता इसमें भाव है, भाव वाचक संग्या है प्राचीनता के अंदर, समझदार, गुण, पुरानिक, बुरा, ये सब भी गुण होते हैं, आगे बनेक्ट शेप्ट की तरह बढ़ते हैं, कर दो भाव हैं, भाव की तरह बढ़ते हैं, झाल झाल तो यहां पर प्यारे बच्चों हमारा जो पेपर है यह 10 नॉमबर 2017 का फर्स्ट शिप्ट का पेपर है जूनियर स्केल स्टैनो ग्राफर हिंदी के लिए था यह हिंदी स्टैनो ग्राफर का पेपर था तो यह अब 3 शिप्ट हम कर चुके हैं 9 शिप्टों में पेपर हुआ है तो यह मारी 4 शिप्ट चल रही है कौन सा सब्द भावाचक संग्या है तो यहां पर बच्पन सब्द जो है वो हमारा भावाचक संग्या का उदाहरन है प्यारे बच्चों Juda अःगे जो मारा नेक्ट क्वेश्टन है जो कठीनाई से प्राप्त हो के लिए एक सब्द होगा यह वाक्यांस के लिए एक सब्द में बताना है जो कठीनाई से प्राप्त हो तो दूरलब दूरलब होता जो आसानी से पराप्त हो अब नेक्स्ट क्वेस्टन है हमारा निमन में से कौन सा वाक्य है सुध है सुध वाक्य की पैचान में करनी है माता-पिता के आशिर्वाद से जीवन सफल होना चाहिए तो यहां पर क्या हो प्यर्वाद माता-पिता के आशिर्वाद से जीवन सफल होना माता-पिता का आसिर्वाद ये तो गलत है माता-पिता का आसिर्वाद चीवन को सफल बनाता है ये सबसे ब наш लग रहा है अलाकि इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन ये जो वाक्या है ये sentence जो है ये बहुत appropriate है माता-पिता का आसिर्वाद ये तो गलत है बिल्कुल अब next question की तरफ बढ़ते हैं पहरे बच्छो अगला person जो हमारा दिया हुआ है हमें बड़ो का सम्मान करना चाहिए तोरे खांकित सब्द का विलोम क्या होगा सम्मान का विलोम सब्द हमें बताना है तो सम्मान का विलोम अपमान हो जाएगा बिल्कुल आसान सी बात यहां पर पूछ रखी थी कोई दिकत नहीं थी कौन सा वाक्या प्रेरणार थक है तो किस वाक्या से हमें प्रेरणा मिलती है बूखे को खाना खिलाना चाहिए बिल्कुल नैतिक शिक्ष्या का बाव यहां पर नजर आ रहा है अब और देख लेते हैं यहां पर महा पलस उत्सव तो यहां पर क्या दिया हुआ है महा पलस उत्सव तो यह हो गया हमारा महोत सव संधी विच्छे था यह संधी हमें इसकी जोड़ कर करनी थी तो यह हो गया हमारा महोत सव अब आगया हमारा जहां एक ही सबद बार बार आता हो लेकिन सबद का अर्थ अलग हो वहाँ पर कौन सा लंकार होगा जब एक सबद बार बार आए और सबद का जो अर्थ है वो हर बार अलग हो तो वहाँ पर हमारा होता है प्यारे बच्छो यमक अलंकार और यदि एक ही सबद के अलग-अलग अर्थ निकलते हो तो वहाँ पर होता हमारा सलेश अलंकार निमनलीकित सब्दों में से देशी या फिर देशद सब्द की पहचान कैसे होती है प्यारे बच्छो तो पगड़ी जो है यह हमारा एक देशी सब्द है जबकि टेलिफोन, कोलेज, रेडियो यह सारे क्या हैं वी देशी सब्द हैं यह इंग्लिस लेंग्वेज में भी इसी तरह से यूज होते हैं अब यहां पर दिया वाया जो question है हमारा रती किस रस का स्थाई बाव है तो रती में कौन सा रस है स्रिंगार रस रती के अंदर स्रिंगार रस हमें माता-पिता की सेवा करनी चाहिए रेखांकित सब्द में समास बताओ माता-पिता में दवंदव समास इसमें कोई दोराये नह नहीं है तो अब next shift की तरह बढ़ते हैं प्यारे बच्चों तो यहां पर हम आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों यह हमारा second shift का पेपर आगया स्केल स्टैनोग्राफर का और 10 नुवंबर 2017 को यह पेपर हुआ था तो यहां पर जो पहला परसन है वो क्या है निबन्द का पुन्राव लोकन किया तो उसमें बहुत गल्तियां थी असुद अंस की पहचान करो तो यहां पर बहुत20 गल्तियां थी इसमें असुद यहां दिया है क्योंकि और गल्तिया में मातरा तैकी आगे से आएगी छोटी एकी मातरा यहां पर इस्तमाल होगी तो यह यहां पर गल्त दिया हुआ है अब अगला देखो यहां पर क्या दिया है महिश्वर्या सब्द में संदी विचेद करो महा पलस ए सुवर्या और इसमें अगर वो पूछले भई संदी कौन सी है तो जहाँ पर मातरा डबल हो जाए या तो अई हो जाए या फिर अव हो जाए वहाँ पर हमारा वरिद्धी संदी यूज होती है प्यारे बचो वीर रसका स्थाई बाव क्या होगा तो वीर रसका स्थाई बाव होता है उत्सा और यह जो question है प्यारे बच्चों यह रस वाले यह repeated questions है यह और paper में भी देखे गई हैं वीर रसका स्थाई बाव उत्सा सुक दुख हमारे जीवन के साथी है रिखांकित सब्द में कोन सा समास समाहित है तो सुक दुख हमारे जीवन के साथी है तो रिखांकित सब्द में हमें क्या बताना प्यारे बच्चों सुक और दुख में तो दवन्दों समास कोई बड़ी बात है ही नहीं जहां वरनों की पुन्रावरित्ती हो वहाँ अलंकार होता है अनुप्रास अलंकार होता है प्रिथ्वी सब्द का परियायवाची नै हो ऐसा सब्द बताए ये नहीं है जो तो वसुदा दर्ती उर्वी ये सभी क्या है प्रिथ्वी सब्द के परियायवाची परंतु शरीता जो है वो हमारा प्रिथ्वी सब्द का प्रियाइवाची नहीं है आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्छो जो सभी को समान बाव से देखे उसे क्या कहते हैं उसे जो सभी को समान बाव से देखता है तो वो होता है समदर्ची सभी के लिए समान द्रिष्टी अब आगे आजाता है हमारा निमन लिकित में से तत्सम सब्द की पहचान हमें करनी है तो तत्सम सब्द की पहचान हम कैसे करेंगे पैरे बचो तो यहां पर हमारा जो है सोबाग्य सब्द जो है यह तत्सम सब्द है हमारा अगली सड़क पाट साला जाती है वाक्या का परकार बताओ तो यह एक सिंपल वाक्या दिया हुआ ह में अब आगे बढ़ते हैं प्यारे बचो पेट में पानी नहीं पचना मुहावरे का क्या अर्थ होगा बात चिपाने की ताकत नहीं होना कई तरह के आदमी होते हैं जो बात को नहीं चुपा पाते हैं उनको सिक्रेट जो होती है बात उसको गुप्त नहीं रख पाते हैं तो तो अब आगे बढ़ते हैं, आगे हमारा जो पेपर आ जाता है, ये, अब थरड शिफ्ट आगे है प्यारे बच्छों, जूनियर स्केल स्टेनोगराफर हिंदी, सीबीटी, दस नॉवंबर 2017 को, तो आपके सामने हैं, प्यारे बच्छों, सारे के सारे जो पेपर हैं, ये, हससी के प्रिवेस एर पेपर में करवा रहा हूँ, तो आप लोगों के लिए कितने ज्यादा इंपोर्टेंट है, अब ये, खुद आप लोग डिसाइड करोगे, इस वीडियो को, कितना प्यार आप लोग देते हो, आपको, कितना इसका फायदा मिलेगा, एक्जाम के बा हमारा अंदा सब्द, आदा सब्द जो है, वो हमारा क्या हो जाएगा, तदबव सब्द हो जाएगा, अब यहां पर हमें बताना है, तत्सम सब्द कोन सा है, तो निमनलिखित में से तत्सम सब्द कोन सा होगा, पैरे बच्छों, ये, नरित्य जो है हमारा, वो तत्सम हमारा यथोचित सब्द का संदी विछे दमे करना है तो यथा पलस उचित और अगर पूछ ले कि यहां पर हमारी जो है वो संदी कौन सी है प्यारे बचो तो यह हमारी गुण संदी है कौन संदी है गुण संदी की पहचान क्या होगी प्यारे बचो यह तो मात्रा ओकी होगी या मात्रा सिंगल एक ही होगी मतलब एक मात्रा होगी जहां पर दो मात्रा वहां पर वरिद्धी संदी कौन सा सब्द दास का परियाईवाची नहीं है तो दास का परियाईवाची नहीं होना चाहिए प्यारे बचो यानि कि अनूचर, नोकर, सेवक ये सारे क्या हैं ये दास के परियाईवाची है पर अजीत सब्द की अगर मैं बात करूँ तो ये हमारा क्या होता है दास सब्द का परियाईवाची नहीं होता है प्यारे बचो अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर दियावायर रिखांकित मुहावरे का अर्थ सपष्ट कीजि सा वाक्य सुध हैudsov कि पहचान मैं और मेरे भाई जा रहे हैं यहाँ पर यहीं गलती होगी मैं और मेरा भाई पाट साला को जा रहे हैं तो को जा रहे हैं यह थोड़ा सा ज्यादा over question Dieses तोड़ा सा अलग नजर आ रहा इसमें यहाँ पर फिर मैं में भी गडबड है तो यहाँ पर इसका मतलब यह सबसे सही appropriate तो यही है अब आता है रोद्र रस का स्थाई बाव क्या होगा तो प्यारे बच्चों जो रोद्र रस का स्थाई बाव होगा हमारा वो क्या होगा क्रोध को बोला क्रोध का बाव यहाँ पर निकलता है रोद्र रस के अंदर अन्दकार सबद का स्थीम विलों मैं में बताना है तो परकास अब आया है हमारा बोए पेड़ बबूल का तो आम कहां से होए लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा ? प्रस्तुति पंक्ति में कौन सा अलंकार है प्रस्तुत पंक्ति में वो अलग है अब आगे आ जाते हैं तो यहां पर यह तो complete हो गया अब next paper की तरह बढ़ते हैं तो यहां पर आगे बढ़ते हैं हम हमारा जो paper आप प्यारे बच्चों अब यह आ गया है हमारा फर्ट शिप्ट चोदा नोवंबर जो नियर स्केल स्टैनोगरा पर हिंदी तो यहां पर इसका paper फिर से आया है यह तीन शिप्ट और बचीश के बाद दो शिप्ट और हैं फिर हमारा next आजाएगा अड़र्टाइजमेंट निमनलिकित सब्दों में से कौन सा सब्द तदबव है तो तदबव सब्द कौन सा प्यारे बच्चों आख सब्द जो है वो हमारा तदबव है यहां पर निमन लिखित सब्दों में से देशद देशी सब्द को पहचानो तो यहाँ पर सब्द दियावाय जाडू जाडू सब्द हमारा क्या है देशी या फिर देशद सब्द है हमें आवस्यक बाते करनी चाहिए रेखांकित सब्द का श्टीक विलोम क्या होगा हमें अनावस्यक बाते करनी चाहिए अनावस्यक होता है फालतूगी अब यहाँ पर दियावाय अवनी आकास जूम रहे आनन्दित होकर तो पंकती में हमें अलंकार बताना है प्यारे बच्चो तो यहाँ पर बार-बार रिपीट हो रहा है तो अनुपरास अलंकार हो जाएगा अब यहाँ पर हमारा आ गया है अगला परसन और दिया हुआ है महबारत की लडाई में अर्जुन के रत चालक श्री क्रिशन थे निमन लिखित सब्दों में इसे भावाचक संग्या सपस्ट करो तो पागलपन क्या होता है यह एक बावना होती है पागलपन की भावाचक संग्या है जहां नायक नायका की विर है व्याथा व्यक्त हो वहां रस होगा जहां नायक नायका की विर है व्याथा व्यक्त हो वहां कौन सा रस होता है प्यारे वचों नायक और नायका का जहां पर उनकी व्याथा का जो गुणगान होता है तो वियोग श्रिंगार रस महाराना Πरताफ को चेतक गोड़ा बहुत प्रिये था रिखाकी तगा प्रियायवाची हमें बताना है तो गोड़ा का उता है तुरंग बासकर रसाल विद्धियोत यह नहीं होगे तुरंग होगा गोड़ा का प्रियायवाची कठीनाई के समय का सही मुहावरा क्या होगा आड़े समय आड़ा समय जो होता है प्यारे बच्छों वो कठीनाई का समय होता है अब आगया हमारा आग्या पलस अनुसार तो आग्या अनुसार क्या बनेगा आग्या नुसार नेक्ट शिफ्ट की तरह बढ़ते हैं तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्छों यहाँ पर दिया हुआ जुनियर स्केल स्टैनो ग्राफर इंगलीश हिंदी तो 14 नवंबर 2017 शिफ्ट नंबर 2 का पेपर पहले परसंद से शुरुआत कर रहे हैं यहाँ पर पहला परसंद जो बर बना चिन में हैं यह तो वेंजन संदी गा एक्जामपल है करें मुरुत करते ही समझ मिया जान चाहिए कि समकें यूज यहाँ पर किया गया है अगला परसंद है अंधर चिपा हुआ वाक्यांच के लिए एक सभड अंधर चिपा हुआ अंतर नहित के बहुत ही आसान बात है अकास का परियावाची नहीं है हमें बताना है जो अकास का यहां पर परियावाची नहीं है तो गटा गटा तो हमारी बादल होते हैं तो गटा अमारा परियावाची अकास का नहीं होगा कौन से सबद की वर्तनी असुद है तो यहाँ पर अगर देखा जाए आसिरवाद तो बिल्कुल सही लिखा हुआ है और यहाँ पर आरसिवाद बन गया यह यह गलत हसाप नज़रा रहा है आरसिवाद तो नहीं है आसिरवाद होना चाहिए न पुनर विचार यह सही है अर्द्य यह भी सही है अब आगे देखते हैं उन्नती सबद का विलोम सबद तो अवनती हो जाएगा प्यारे बच्चों यह सब को पता है अवनती होगा कई बार बच्चे गड़बड कर देंगे अगर पेपर में एग्जामिनर ने दे दिया अवनती तो यह हमारा गलत हो जाएगा प्यारे बच्चों आदा नय नहीं यूज होगा अवनती के अंदर यह ध्यान रखेना वरतनी में पूछा जा सकता है निमनलिकित में से कौन सा तत्सम सबद है तो मस्तक जो है वो तत्सम सबद है योगता से बढ़कर बात करना मुहावरा है योगता से बढ़कर बात करना तो यहाँ पर मुहावरा कौन सा है प्यारे बच्चों छोटा मुह बड़ी बात यानि कि अपनी जो उसकी कई बार होता है जैसे कि कम उमर वाला व्यक्ति ज्यादा उमर वाली व्यक्ति की तरह बात ने करता है तो उसको बोलते हैं छोटा मू बड़ी बात निमनलिकित में से तदबव सब्द कौन सा है तो हाथ हमारा तदबव सब्द है अरक का अर्थ नहीं होता तो अर्क का कौन सा अर्थ नहीं होता प्यारे बचो यहां पर आर्ति जो है वो अर्क का अर्थ नहीं होता इसके अलावा रस, सूर्य, आग का पोदा यह सारे क्या हैं अर्क का अर्थ है तो अब next shift की तर बढ़ते हैं प्यारे बचो तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों आगे हमारा है ये लाट शिफ्ट का पेपर आगया थरड शिफ्ट का जूनियर स्केल स्टैनोगराफर का और यहाँ पर शुरुवात करते हैं अपने पहले परसन के साथ तो परसन क्या दिया हुआ है निस्कलंक सबद में संदी तो बिल्कुल इसका पहले संदी विचेद करो निः पलस कलंक क्यों भी यह होगा तो यहाँ पर विसर्ग संदी का एक्जांपल साफ नजरा रहा है आगया जाता है यथा नियम यथा नियम सबद है इसमें समास है तो जहां पर यथा यूज होता है वहां पर तो अव्यववय अनुसार जिसका कोई सत्रू ने हो वक्यांस के लिए एक सब्द अजात सत्रू कोन होता है अजात सत्रू जिसका कोई सत्रू ने हो इस्त्री सब्द का परियावाची महीशी इस्त्री सब्द का परियावाची नहीं है बताना है ठीक है प्यारे बचो कौन सा नहीं है महीशी न नहीं होगा, आगे बढ़ लेते हैं, कौनसे सब्द की वरतनी सुध है, तो यहाँ पर वरतनी सुध बताने हैं उद्दव, हैसुध बतानी है प्यारे बचों, क्योंकि यह उद्दव मैं देख रहा हूं, बिल्कुल सही लिखा हुआ है, हैसुध वरतनी बतानी है, उद्बरांत ये भी सही है अत्यावसक ये भी सही है और अगर हम संदी विछेट करें तो इसमें कौन सी संदी आएगी हमारी यन संदी तो अत्यादिक अत्यादिक में यह के बाद आ की मातरा नहीं आएगी यह होगा अत्यादिक और ये भी हमारा यन संदी का ही एक्जाम्पल है प्यारे बचो प्रोक्स का विलोम हमें बताना है तो प्रोक्स का विलोम क्या होता है प्यारे बचो प्रत्यक्स प्रोक्स होता है छुपागर रखना निमन में से तत्सम सब्द कोन सा है तो तत्सम सब्द कोन सा है यहाँ पर साहस जो वो एक तत्सम सब्द का उदारन है एक मातर सहारा repeated question पहरे बचो अंदे की लाठी एक मातर सहारा अंदे की लाठी एक मातर सहारा आगे आ जाता है हमारा निमन में से कोन सा सब्द तद्बव है तो यहां पर जो तद्बव सब्द है वो है पूत अब आ जाता है मारा नेक्ट क्वेस्चन है प्यारी बच्छों यह दंड के अर्थ वाला सब्द जो नहीं है ऐसा सब्द जिसमें जो अर्थ है वो दंड ना निकले तो दंडा जुरुमाना एक परकार का वैयायाम यह सारे दंड में आते हैं तो वैयायाम के अंदर होता है न दंड मारते हैं जिसंतरे से बैठक उठक करते हैं तो खंबा सब्द जो है वो दंड का अर्थ हमें नहीं प्रोवाइड करовать करवाताँ तो यहां पर हमारा यह paper जो है अब junior scale stenographer के complete हुए है अब next paper की तरह बढ़ते हैं प्यारे बचो तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बचो आगे हमारा जो paper है ये है हमारा stenotypist हिंदी CBT 9 November 2017 shift1 का paper है अब इस paper में देखो क्या क्या अभी तक junior scale stenographer थे अब ये stenotypist आ गया तो यहाँ पर पहला जो question है एक बार वो देखते हैं क्या पूछा गया है यद्यपी सब्द किस से बना हुआ है तो यदी पलस अपी यद्यपी अगर पूछ ले कि इसमें संदी कौन सी है तो ये हमारा कौन सा हो जाएगा प्यरे बच्चो यन संदी का उदारण हो जाएगा आजीवन के अंदर कौन सा समास है तो कुछ पूछने की और कुछ बताने की कोई जरूरत नहीं है अवेबाव समास आगे आगे जिसमें संदेह नहीं हो इस वाक्यांस के लिए एक सबद क्या होगा प्यरे बच्चो जिसमें कोई संदेह नहीं हो निस संदेह निस संदेह हम बी ओप्शन को अंसर करेंगे अब यहां आगया पवन सबद तो पवन सबद हमारा है और इसका हमें क्या बताना है प्यरे बच्चो परियाय वाची बताना है तो पवन का परियाय वाची जो नहीं है प्यारे बच्चो हमें वो बताना है तो अनल जो है वो हमारा नहीं होगा जबकि वायू, समीर और हवा ये तीनों इसके प्रियायवाची हो जाएंगे लेकिन अनल इसका प्रियायवाची नहीं होगा अब आगे बढ़ते हैं तो कौन नहीं है जुरूर ध्यान लखना मैं स्टार्टिंग से एकी बात पर फोर्स कर रहा हूँ कौन से सब्द की वर्तनी ए सुद है परिक्षय यहाँ पर सुद है वरनित सुद है मदू परक सुद है, ग्रहनी ग्रहनी में थोड़ा सा यहाँ पर इसको अगर री की मातरा होती तो यह बहतर होता तो ग्रहनी होता है नहीं की ग्रहनी अब आगे आजाते हैं निकट सब्द का विलोम बताना है तो निकट का विलोम क्या होगा हमारा तो निकट का विलोम होगा प्यारे बचो दूर क्या होगा दूर निमन में से कौन सा सब्द तत्सम है तो धैरिय जो है ये तत्सम सब्द है दोनों और संकट होने पर कहा जाता है तो दोनों और संकट इधर कुआ उधर खाई अगे कुआ पीछे खाई इस तरह से भी बोलते हैं इसको अगे आ जाता है हमारा जो परसन है प्यारे बच्चो अब हमें तद्बव सब्द की पहचान करनी है तो पत्ता जो है हमारा वो क्या हो जाएगा तद्बव सब्द हो जाएगा गन सब्द का अर्थ नहीं है क्या है गन सब्द का अर्थ नहीं है गन क्या होता है हमारा बादल गना हथोड़ा लेकिन दन जो है वो गन सब्द का अर्थ नहीं होता अब कोई बच्छा बोलेगा कि सर हतोड़ा कैसे हो गया तो हतोड़ा किस तरह से होता है पैरे बच्छो एक बहुत बारी तरह का इस तरह से एक लंबा डंडा होता है और उस पर आगे की तरह एक वो होता है हतोड़े जैसा तो उसको गन बोला जाता है आम अपनी local language बासा में अगर किसी ने उसको यूज किया होगा क्योंकि मैंने तो भाई बहुत यूज किया है construction के काम में तो जब मेरे घर पे construction का काम चला था तो मैंने अपने हाथ से उसको यूज किया था और दिवार वगारा तोड़ने के काम आता है अगर हमें जैसे कोई beam होती है उनको तोड़ आपको अब नेक्ट सिप्ट की तरब बढ़ते हैं पैरे बच्चों तो आगे बढ़ते हैं पैरे बच्चों आगे हमारा जो पेपर हाई ये अब सेकिंड शीप्ट आगी इसी पेपर की स्टैनो टाइपिस्ट की तो यहां पर सबसे पहला परसंदेखों वागी सब्द संधि पुष्षेत करना पहरे बचो वहाग पलस-ई-च और यह मारे कौन सा संधी बचो यह होते है मारी मेट संधी अब अगले परसंग की तरफ बड़े आगे तो अमें क्या दिया है विद्या-पैर के लिए अल्या विद्या-पैरिया के यह याद आ जाती है जब 10th class में या 9th class में हम पढ़ते थे तो वो वक्त याद आ जाता है फेरे बच्छो और वो वक्त किसी केमत पर वापिस नहीं आ सकता अब बढ़ते हैं आगे जिनका जनम नय हो वाक्यास के लिए एक सब्द क्या होगा फेरे बच्छो जिनका जिसका जनम न परियाइवाची नहीं है गोडा सब्द का जो परियाइवाची नहीं है प्यारे बच्छो अस्व गोटक तुरंग ये सभी क्या है परियाइवाची पर कुरंग जो है वो गोडा सब्द का परियाइवाची नहीं है ये रिपीटिड क्वेस्टिन था प्यारे बच्छो कौन से सब्द की वर्तनी एसुद है एसुद है पाएं आख सुद है चंदरमा सुद है एस वर्या सुद है लेकिन पाएं जो है ये एसुद लिखा हुआ है पाएं इस तरह से लिखा जाता है पाएं निर्मल सब्द का विलोम हमें बताना है पैरे बचो तो निर्मल का जो विलोम हो जाएगा, वो हो जाएगा, मलीन, मलीन जो होता है, गंदा होता है, निर्मल होता है, सापसुत्रा, उज्वल सब्द आप देखो, ये वरतनी में पूछा जाता है, अब आगया जाता है मारक कौन सा सब्द तत्सम है, तो भिक्षा सब्द जो है, य दोहरे लाब के लिए, कोन से मुहावरे से हमें ये प्रतित होता है, कि इसका मतलब जोवाब, वो है दोहरा लाब, आम के आम, गुठलियों के दाम, निमन में से कोन सा सब्द तदबव है, तो गिंती सब्द जोवाब, तदबव है प्यारे बचूँ, तीर के लिए कौन सा सब्द पर्युक्त नहीं होता तो तीर के लिए कौन सा सब्द पर्युक्त नहीं होता बान होता है किनारा समीब लेकिन तीखा सब्द जो है वो नहीं होता तीर के लिए कभी भी अब next question next paper की तरह बढ़ते हैं प्यारे बचो तो आगे आप बढ़ते हैं प्यारे बचो आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेश्ट है अपना यूट्यूब चैनल है और मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो क्या मैं डिजरव नहीं करता हूँ आप सबसे एक सब्सक्राइब क्या मैं डिजरव नहीं करता हूँ कि आप लोग टेलिग्राम ग्रूप में जुड़े यह आप कोमेंट बोक्स में कोमेंट करके बताओ प्यारे बचो और यदि मैं डिजरव करता हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो अब आगे बढ़ते हैं प्यारे बचो तो यहाँ पर जो है अमारा पेपर है Stannotypeist English CBT 6 November 2017 1st shift का पेपर है प्यारे बचो तो 1st shift में जो जो हिंदी के परसन आया है वो सारे इसी पेपर में आपको मैं अभी दिखा देता हूँ पड़ा देता हूं क्या क्या है तो यह देखो निमन लिखित में से तत्सम सब्द क्या है तो तत्सम सब्द जोंसा है प्यारी बच्वों है आम तो तत्सम और तद्वव इन में बहुत ज्याता पूछा गया है प्यारी बचो इसे पहले हम इंदी वाले पेपर करें थे न स्टेनो टाइपिस्ट अब इंगलीश वाले चल रहे हैं इंगलीश लेंगवेज के लिए जिनका सेलेक्शन हुआ है उनके लिए ये पेपर था निमन में से अब तद्वव सब्द बताओ तो दर्ती वीर तुम बड़े चलो धीर तुम बड़े चलो पंक्ति में कौन सा रस समाहित है प्यारे बचो तो वीर रस समाहित है उस सब्द को क्या कहते हैं जिस पे किसी काम के करने या होने का बोध होता है तो किसी कारिय के करने या होने का पता चले उसे कहते हैं क्रिया सची दानंद सब्द का विच्छेद हमें करना है संदी विच्छेद सची दानंद का तो क्या होगा सत पलस चित पलस आनंद आख सब्द का परियाई वाची नहीं है तो कौन सा सब्द यहां पर आख का परियाई वाची नहीं है प्यारे बचो तो यहां पर चक्सू, लोचन, नयन, तीनों है लेकिन रजनीश चो है वो हमारा आख का परियाई वाची नहीं होगा अब आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चो सजना है मुझे सजना के लिए पंक्ती में कौन सा अलंकार समाया हुआ है तो प्यारे बच्चो सजना सजना यहीं से समझ जाना चाहिए था यह यमक अलंकार है यानि कि ओका इन्याचारिय सजना है मुझे उस वो सजना सजावट की बात यहाँ पर की है सजना के लिए यहाँ पर अपने पती देव की बात उसने की है अब आगे आता है असली बेद खुलना के लिए कौन सा मुहावरा होगा कलही खुलना तो बेद खुलना ये question repeated question है प्यारे बच्चो अनेक अर्थी सब्द कौन सा है प्यारे बच्चो अनेक अर्थी जिसके अनेक अर्थी सब्द कौन सा है सारंग बिल्ली इमान वर्जित सारंग यहाँ पर अनेक अर्थी दिया हुआ है अब यह थोड़ा सा मुझे भी समझनी आ है है वो किस तरह से पूछना चाह रहा है प्यारे बचो इस क्वेस्चिन को कि महात्मा सब्द का स्टीक विलोम बताइए तो यहां पर महात्मा का जो विलोम होगा वह गाद दुरात्मा अब next shift की तरह बढ़ते हैं तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चो आगे हमारा जो पेपर है यह स्टैनोड टाइपिस्ट इंगलीश चैन नमबर दोजार सत्रा shift नमबर दो सेखंड सीफट सीफट का पेपर अब आ गया है फर्डशेफट हम कर चुके हैं तो हमारा जो second question है मारा जिस अलंकार में वरणों की पुनरावृत्ति होती है वह कौन सा अलंकार होगा तो वरणों की पुनरावति रिपीटीड क्वेस्चन है प्यारे64 ह। है सात्विक सबद का स्टीक विलोम डुएक सब्सक्ट सब्सक्ट का जो सटीक विलोम इस वाक्य के रिखांकित मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा प्यारे बचो मेरे पिताजी अपने वादे के पक्के हैं तो बात का दनी ये भी रिपीटीड क्वेस्टन है प्यारे बचो बात का दनी होना या फिर बात का पक्का होना उसे कहते हैं वादे का पक्का होना अब ये आगया चंदर उध्य है चंदर पलस उध्य है अब इसमें अगर पूछा जाए कौन सी संदी है तो आप बताओगे गुण संदी है कौन से वाक्य में अपादान कारक का परियोग हुआ है अपादान कारक कौन सा होता है पहरे बच्छो से या फिर जुदाई का बोध जहां पर हमें वहां पर मारा हो जाएगा अपादान कारत अब आजाए जिस द्रीश्य में नायक नायका का विरह विरन वरनन हो वहां होता है फिर से रिपीडिट क्वेस्टन है प्यारे बचो वियोग सरिंगार रस कौन सा रस वियोग सरिंगार रस मुरली दर सबद में कौन सा समास है मुरली दर में कौन सा समास होगा प्यारे बचो मुरली दर होता है हमारा स्री क्रीशन तो बहुरी समास जो आलोचना करता है वो होता है आलोचक जल की मचली जल ही में पली लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा जो जहां रहता है उसे वही अच्छा लगता है अब next shift की तरह बढ़ते हैं प्यारे बचो तो अब आगे बढ़ते हैं आगे हमारा कौन सा है यह हमारा अब फिर से स्टैनो टाइफिष्ट इंगलिस सीबेटी 6 नमबर 2017 shift नमबर 3 में जो पेपर हुआ था प्यारे बचो अब हम उस पेपर की तरह बढ़े हैं और पहला question ले लेते हैं क्या है तो देखिए पिता सबद का सही वीशेशन रूप क्या होगा पैत्रिक हो जाएगा क्योंकि अगर हमें इसको वीशेशन में बदलना है तो जैसे कहेंगे भी पैत्रिक संपत्ती संपत्ती की वीशेशता क्या है वो है पैत्रिक इसलिए यह हो जाएगा हमारा पैत्रिक अब आगया कौन सा सबद हिमाल्या सबद का प्रियाएवाची नहीं है समानार तक नहीं है गिरी राज हिमालिया को बोलते हैं नगेश, नगेंदर ये सारे हो जाएंगे और गिरीजा जो है वो हमारा हिमालिया सब्द का हिमालिया का प्रियाएवाची सब्द नहीं होगा अब आजाते हैं अगले परसन पर अव्य की सही व्याख्या क्या होगी प्यारे बच्छो जो सब्द विकारी है वे अव्य है ये नहीं होता जो सब्द अविकारी है वे अव्य है अविकारी का मतलब है जिन में कोई प्रिवर्तन ने किया जाए जिन पर काल का वचन का लिंग का कोई प्रभाव नैपडे वो होते हैं हमारे अव्य अब आगे आ जाता है हमारा अगला परसन बूरी बूरी बेदबाव बूमी से बगा दिया कौन सा लंकार होगा प्यारे बचो बूरी बूरी तो यहाँ पर बै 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 सभी में आया है अनुप्रास अलंकार हो जाएगा वैसे यहाँ पर अगर चाहे तो वो यमक अलंकार बूरी बूरी बेदबाव तो इनका मीनिंग जो सेम हो इसलिए यहाँ पर यमक अलंकार नहीं हो सकता प्यारे बचो अब नेक्ट परसन की तरब बढ़ें पंचवटी में कौन सा समास है प्यारे बचो पंचवटी के अंदर है हमारा द्वीगू समास ध्यान रहे बहुबरी समास नहीं होगा सिरफ द्वीगू समास होगा नीमन में से वाक्यों में से सुद वाक्या क्या है तो जीवन में तकलीफ उसी को आती है जो जिम्मेदार है क्या प्यारे बचो जीवन में तकलीफ उसी को आती है जो जिम्मेदार है तो ये हमारा सुध वाक्या है बाकी तकलीफ है ये सारा गलत लिखा हुआ है जनम दिन का तोफ़ा देखकर उसकी बाचें खिली इसमें मुहावरे का अर्थ हमें बताना है तो अत्यन्त परसन हो जाना बाचें खिलने का अर्थ क्या होगा अत्यदिक परसनता होना उत्साहरस फिर से रिपीटीड क्वेस्चन कम से कम चार-पांच बार रिपीट हो चुका है वीररस का भाव यहाँ पर उत्सा के अंदर देखने को मिलता है तद्बव सवद को पहचानो तो जामुन सबढ़ जो है वो तद्वव सबढ़ की पहचान करा रहा है अब यहां पर सबढ़ पहचानो तो करपठ जो है odies हमारा सबढ़ 15 अब अब नेक्ट शिफ्ट की तरह बढ़ते हैं प्यारे बच्छों तो आगे बढ़ते हैं आगे हमारा जो परसंद दिया हुआ है स्टैनों टाइपिस्ट इंगलीज और हिंदी दोनों के लिए एक ही पेपर है प्यारे बच्छों 13 नॉम्बर 2017 शिफ्ट वन अब अगर बच्छों तो मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कल अगर आपका पेपर हो जाए स्टैनों टाइपिस्ट का तो आप डूंडते फिर होगे स्टैनों टाइपिस्ट के पेपर की हिंदी कहां मिलेगी तो मैं यह कह रहा हूँ यहां पर मैं हर एक पेपर चाहे वो किसी भी पोस्ट के ल कि क्या मैं आपसे एक सब्सक्राइब और एक लाइक का डिजरव नहीं करता हूँ वीडियो अच्छी लगते हैं तो सुपोर्ट जरूर किया करो और सुपोर्ट करोगे तो मैं आपके लिए और ज्यादा अच्छा करने की कोशिश करूगा तो आप सुपोर्ट करो मैं आपके दिन परती दिन मेहनत करता हूँ कभी कोई एक सिंगल चीज मैं आपको पेड प्रोवाइड नहीं करवाता हूँ किसी भी कोर्स को मैंने पेड नहीं रखा है चाहे वो कोई बी किसी भी टोपिक की कलास आपको दियो कभी कोई पीडियाप मैंने पेड नहीं किया कभी हर कर देते ना फिर आप लोग उनकी वैल्यू करने लग जाते हो और फिर आप समझ जाते हो उस चीज की वैल्यू को और फिर आप उसको पैसों में खरीदते हो तो आपको उसकी चीज की वैल्यू का पता लगता है इसलिए मैं नहीं चाहता कि आपको कोई पैसे खर्च करने पड़े क्योंकि इस एजुकेशन को बाटने में पैरे बचो मेरा कोई खर्च नहीं है अलाकि मेरा टाइम जरूर लगता है लेकिन मुझे उसमें कोई प्रोब्लम नहीं है अब हम आगे बढ़ लेते हैं हमारा यहां पर जो क्वेस्चन है पैरे बचो वो द संधी एं प्यारे बचो तो वरिदि संधी है बहुत बार बता चूका हूँ जहां पर मात्राएं दो दिख जाए healthier तो यह पिर इस तरह से तो वृषिदी संधी आँखबंद कर सा समश है धिए फ्रिपीटीड क्वेस्टिन है तो आप देख रहे होगे इतने सारे पेपर करने के बाद आपको repeated question बहुत ज्यादा मिलने लग गए है अब परती दिन होने वाला के लिए एक सबद कौन सा है प्यारे बचो दैनिक दैनिक वो होता है जो हर रोज गटने वाली गटना होती है बादल का परियावाची नहीं है प्यारे बचो तो जलत जल्दर प्योद ये सारे हैं लेकिन जल्दी जो है वो समुंदर का परियावाची होता है प्यारे बचो अचल सबद का विलोम क्या होगा अचल का जो विलोम है प्यारे बचो वो हो जाएगा चल कौन से सब्द की वर्तनी एसुद है कौन से सब्द की वर्तनी एसुद है प्यारे बच्छो तो निरिक्षन ये सुद है परिक्षन सुद है निर्जन सुद है लेकिन निरिक्षन ये वाला निरिक्षन जो ये सही है लेकिन ये वाला गलत है तो हमारा आंसर हो जाएगा ये कुरज हात इसमें यहारा तत्सम सब्द जो है पुत्र हो जाएगा प्यारे बचो कि अब आगे आता हैं यहारा गरिणा प्रकट करना मुहावरे का अर्त क्या होगा नाक भू चडालेना नोदों ग्यार होना यह तो बाग जाना उतता है प्यारे बच्चों लेकिन नाक बहुच डाना ये मारा उता है घरीना परकट करना निमन में से कौन सा सब्द तदभव है तो चैत सब्द जो है प्यारे बच्चों वो एक तदभव सब्द यहां पर दिया हुआ है कर सब्द का अर्थ नहीं है तो किरन हाथ टेक्स यह सारे क्या है कर सब्द का अर्थ है पर नहीं है जो वह है गोड़ा तो अब next shift की तरब बढ़ते हैं प्यारे बच्चों तो आगे आ जाता है हमारा यहाँ पर जो पेपर है प्यारे बच्चों वह इस टैन्नो टाइपिस्ट इंगलीज हिंदी सी बीटी कंप्यूटर बेश्ट पेपर था यह और 13 नुवंबर 2017 सेकिंड शीफ्ट का पेपर है अब देखते हैं जो क्वेस्टन पूछे गए हैं सारे धड़ा-धड़ से कर देंगे इसके भी रजोगूण सब्द में कौन सी संदी है प्यारे बच्चों तो विसर्ग संदी है रजगूण में विसर्ग संदी है रज्ज है पलस गोण आगे बढ़ते हैं प्रतिवरस सब्द में कौन सा समास है तो प्रतिवरस सब्द में अव्यबाव समास है यहां पर उपसर्ग यूज़ किया गया है तो यह हमारा हो गया अव्यबाव समास प्रति दिन में भी अव्यबाव समास होता है हाथ से लिखा हुआ वाक्यांज के लिए एक सब्द तो हस्त लिकित इसमें तो कोई दुराई नहीं है निमन में से कौन सा सब्द परवत सब्द का परियाईवाची नहीं है तो गिरी, सैल और अचल ये सारे क्या है परवत के परियाईवाची है पर नाग सब्द जो है ये परवत का परियाईवाची नहीं है तो प्यारे बच्चो एक बार कोमेंट करके ये जरूर बता दो कि रिवीजन कैसी लग रही है आपको अच्छी लग रही है नई लग रही है सिधा सिधा कोमेंट करके बता दो क्या लग रहा है आपको आगे बढ़ते हैं प्यारे बचो निमन में से कौन सा सब्द एसुद है तो यहां पर सबच यह तो सुद है हरिद्धे भी सुद लिखा हुआ है पर बाव भी तो परमूता है यह हमारा एसुद लिखा हुआ है कृत्रिम सब्द का विलोम क्या होगा प्यारे बच्छो स्वाविक कृत्रिम होता है र्टीपीचियल स्वाविक होता है नेचुरल निमन में से तत्सम सब्द की पहचान तो पुत्र सामना करना उप्यूक्त महावरा होगा लोहा लेना डटकर लोहा लेना डटकर मुकाबला करना कौन सा सब्द तदबह है प्यारे बचो तो सूरज सब्द जो है वो हमारा एक यहाँ पर तदबह सब्द दिया गया है अगया जाता है हमारा कौन सा सब्द फूल के अर्थ को व्यक्त नहीं करता तो जो गंद सब्द है प्यारे बच्छों ये हमारा फूल के सब्द को फूल सब्द के अर्थ को व्यक्त नहीं करता इसके अलाब कुसुम सुमन ये तीनों क्या हैं हमारे फूल सब्द के परियायवाची यहां पर दिये हुए हैं तो अब नेक्ट पेपर की तरह बढ़ते हैं प्यारे बच्छों तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्छों आगे क्या दिया हुआ है इंगलिस हिंदी तेरा नॉम्बर सिफ्ट तीन ठीक है दो सिफ्ट हो चुकी यह तीसरी सिफ्ट स्टार्ट हो रही है तो यहां पर दिया में पहला जो परसन है हमारा उप्यूक्त में संधी बतानिया में कौन सी है उप्यूक्त में कौन सी संधी प्रकार होता है उप्यूक्त कि यथा संभव में कौन सा समास है अवे बाव समास कोई डाउट नहीं है इतिहास को जानने वाला वक्यास के लिए एक सब्द इतिहास को जानने वाला वक्यास के लिए हमें एक सब्द बताना है तो इतिहासक्य कोन होगा प्यारे बच्छो इतिहासकार नहीं होगा प्यारे बच्छो क्योंकि इतिहासकार जो होता वो जो इतिहासको लिखता है लेकिन जो जानने वाला होता हुँ होता है इतिहा सग्य है आगे बढ़ते हैं प्यारी बच्चो आगे हमारा दिया हुआ है दूष्ट सब्द का परियाइवाची कौन सा नहीं है तो यहां पर जो दूष्ट सब्द है इसका परियाइवाची हमारा कौन सा सब्द नहीं है प्यारे वरतनी की पहचान करो, तो आक्समिक ये सूद लिखावा है, निर्दन सूद है, बरट सूद है, तदो पुरांथ, ये हमारा क्या लिखावा है, बिल्कुल ये सूद लिखावा है, तो ये हमारा अंसर हो जाएगा, तदो पुरांथ, देव सब्द का विलोम क्या होगा फ्यारे बच्चो तो विलोम होगा हमारा दानव सूर मानव अजर ये तिनों क्या हैं देव सब्द के प्रियाई वाची हो सकते हैं मतलब मानव तो हो या ना हो लेकिन देव का सूर जरूर होता है और यहाँ पर दानोजो ऐह देव का पूरा विलोम हो जाएगा कौन सा सब्द तत्सम है तो सिख्ष्या सब्द जो है प्यारे बच्चों वो एक तत्सम सब्द का उदारन है जी लल्चाना में कौन सा मुहावर आएगा प्यारे बच्चों मुह में पानी आना कई बार क्या होता है जब पडोज में साथ दी हो रही है तो वहाँ पर इस गुले देखकर अपने मुह में पानी आ जाता है तो उसको कहते हैं भी मेरे तो मुह में पानी आ गया यानि कि मेरा तो जी ललचा रहा है खाने के लिए कौन सा सब्द तदबव है तो मुह सब्द जो है प्यारे बचो वो एक तदबव सब्द का उदारण है अकास सब्द का अर्थ क्या नहीं है तो धरा सब्द जो है वे अकास का अर्थ नहीं है पर व्योम गगन सुन्ने ये सारे क्या है अकास सब्द के अर्थ है याद करने की च देखते हैं तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों आगे हमारा जो पेपर है वह सेनियर सकेल अभी तक जुनियर के हमने पड़े थे या फिर सीधे सीधे स्टैनोग्राफर के थे सेनियर स्केल इंगलीज सीबीटी आठ नुवंबर दोजार सत्रा सिफ्ट वन तो यह पेपर है और यह देखो आप परसन क्या क्या आए हुए हैं कौन कौन से परसन रिपीटिड है अब आप लोग खुद अंदाजा लगा लेना इससे क्या प्रिविएस एर पेपर करने का फाइदा है या पिर नहीं है तो यहां पर देखो सवेच्छा सब्द बना है तो सवेच्छा सब्द किससे बनाए प्यारे बच्छो सू पलस इच्छा से बनावाए सवेच्छा अग्याता है हस्त लिखित में कौन सा समास है तो हस्त लिखित का मतलब क्या हुआ हाथ से लिखा हुआ तो तत दूरा ग्यान होता है उसको बोलते हैं अलपग्य है अग्याता है हमारा निमन में से कौन सा सब्द अगनी का प्रियाय नहीं है तो अगनी का प्रियाय वाची कौन सा नहीं है प्यारे बच्छो अनिल जो यह अगनी का प्रियाय वाची नहीं है इसके इलावा पावक वहीन और आप ये सारे क्या-क्या हैं ये हमारे सारे इसके अगनी के प्रियाइवाची हैं आग के प्रियाइवाची हैं परन्तु अनिल नहीं है आगे आता है हमारा आप question सही वरतनी असुद वरतनी पतानिया में ठीक है सही तो में दी हुई है लेकिन हमें एसुद का selection करना है एक असुद है इन में उंचा सही है जल्दात सही है वही सही है जाएं तो यह इसी तरह से एक बार पाए भी आया था अब यह जाए आ गया तो इ है और मात्रा यहां पर अंगा की मात्रा हो अब आगे आता है मारा अथ का विलोम सब्द में बताना है तो अथ का जो विलोम होगा प्यारे बच्छों वह हो जाएगा इती कौन से निमन में से कौन सा सब्द तत्सम है तो तत्सम कौन सा सब्द है प्यारे बच्छों क्रीपा अग्या आता है बहुत दीमी प्रगती के अर्थ वाला मुहावरा कौन सा है प्यारे बत दीमी बहुत गती होना बहुत गती दीमी से प्रगती करना उसका अर्थ वाला मुहावरा कौन सा है यहाँ पर नो दिन चले अडाई कोस, नो दिन में डाई कोस चलना, उसको ही बोला जाता है, बहुत दीमी प्रगती के साथ चलना, तो नो दिन चले अडाई कोस, been. आगे आता है हमारा बहुत दीमी अच्छा ये तो रिपीटिड है निमन में से तदब सब्द का सेलेक्शन करो तो ये हमारा हो जाएगा काजल कौन सा सब्द अर्थ के लिए प्रियुक्त नहीं होता है प्यारे बच्चो तो अर्थ के लिए कौन सा सब्द प्रियुक्त नहीं होता है यानि कि अर्थ का प्रियुक्त नहीं होता है यानि कि अर्थ का प्रियुक्त नहीं होता है यानि कि अर्थ का प्रियुक्त नहीं होता है अब next shift की तरह बढ़ते हैं प्यारे बच्चो तो आगया आजाता है प्यारे बच्चो हमारा यहाँ पर पेपर अब second shift का paper आगया है senior scale stenographer का तो क्या person है निमन लिखित में से सब्दों में से कौन सा सब्द तद्बव है तो तद्बव है परचाई अब आगया आता है निमन लिखित वाक्यों के रिखांकित सब्द में कौन सा सब्द तत्सम है तो हमारा जो तत्सम सब्द है प्यारे बच्चो वो आजाएगा हमें अपना कर्तव्य पूरा करना चाहिए तो कर्तव्य सब्द जो है यह हमारा तत्सम सब्द है प्यारे बच्च आगे आता है हमें अनात बच्चों की मदद करनी चाहिए रिखांकित सब्द का श्टीक विलोम क्या होगा तो अनात का विलोम क्या होगा प्यारे बच्चों से नात आगे आता है मारा सरीता सरीता के किनारे घूम कर आई पंक्ती में कौन सा अलंकार है बिल्कुल कोई डाउड नहीं है प्यारे बचो यमक अलंकार शरीता-सरीता सब्द दो बार आया है और अर्थ भी अलग अलग है बयानक रस का स्थाई बाव क्या होगा तो बयो हो जाएगा प्यारे बचो बयानक रस बया के अंदर होता है सत्सई बिहारी जी की बहुत ही सुन्दर रचना है रिखांकित सब्द में कौन सा समास है सत्सई में कौन सा समास है प्यारे बचो सत्द का मतलब क्या होता है दिवीगू समास संख्या वाचक सब्द हमें दिया हुआ है निमन सब्दों में से बावाचक संग्या की पहचान करो तो बावाचक संग्या की जो पहचान होगी पहरे पुछ वो बच्पन सब्द जो है वो हमें बावाचक संग्या की पहचान कराता है स्वाव लंबन सबद का संदी विछेद क्या होगा सव पलस अव लंबन संबोधन कारक का कुन सा वाक्य है संबोधन हे अरे ओ ऐसे सबद दिखेंगे हे अरे ओ ये आगया मेरा संबोधन राम ने यहाँ पर हमारा करता कारक है मे पेपर अधिकरण कारक है एक हाथ से ताली नहीं बचती लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा प्यारे बचो लड़ाई दोनों और से होती है शुरुआत एक साइड से नहीं होती प्यारे बचो दोनों साइड होती हैं दोनों इक्वल पार्ट इसमें रखती हैं दोनों से भागिदार होते हैं आपस में जब एक आच्छे ताली नहीं बसती इसका मतलब यह है कि जगडे में दोनों से बागी होते हैं कि अब नेक्ष्ट पेपर की तरह बढ़ते हैं तो यहां पर हमारा जो नेक्ष्ट पेपर है प्यारे बचो वो है हमारा 15 नुवंबर को सेकेंड शिप्ट में सेनियर स्केल स्टैनोगराफर इंगलिस और हिंदी दोनों का पेपर था तो परसल है अत्यानंद किन दो सब दो से मिलकर बनाए प्यारे बचो तो अति पलस आनंद अत्यानंद संदी कोन सी होगी यन संदी सवर संदी का एक्जामपल है प्राण पती सबद में कोन सा समास होगा प्यारे बचो प्राणों का पती तो तत्पुरुस समास अब आगे बढ़ते हैं जो दिखाई नहीं दे इस वाक्य के लिए एक सबद क्या है प्यारे बच्छों एद्रिस्य है वो चीज़े होती है जो हमें दिखाई नहीं देती रात्री सब्द का प्रियाएवाची नहीं है नहीं है बताना में रात्री का प्रियाएवाची निशार रजनी और यामिनी ये सभी हैं लेकिन तम नहीं होगा निमन में से कौन सा सबद एसुद है एसुद सबद की पैचान करो प्यारे बचो गनिष्ट सुस्क वरिद सरेष्ट सबद नहीं होता है सरेष्ट होता है इसको ठै करना पड़ेगा सगुण सबद का विलोम क्या होता है तो सगुन का जो विलोम होता है प्यारे बचो वो होता है हमारा निर्गुन तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बचो आगे जो हमारा परसन है वो है निमन में से कौन सा सब्द तत्सम है तो पक्सी सब्द जो है प्यारे बचो वो हमारा तत्सम सब्द का उदारन है आगे बढ़ते हैं यस प्रापत करना इस अर्थ को व्यक्त करने वाला मुहावरा कौन सा होगा तो नाम कमाना यस प्रापत करना का मतलब होता है प्यारे बचो नाम कमाना आगे आता है हमारा निवन में से कौन सा सब्द तदबव है कॉनसा का सब अर्थ ? , ब आता है औगे बढ़ते हैं पैपर की तरफ बढ़ते मैं प्यारे बच्चो समू समू होता है तक नसक सकोर कम आर्थ की में अगले पेपर की तरफ अगे बढ़ते हैं प्यारी बच्चो हमारा जो next —ीमी इह ई небा खर सेल स्टेनोग्राफर इंग्लिज हिंदी सी बीटी एक्जाम 15 नवंबर 2017 सिप्ट नंबर तीन ठीक है तो आप देख लेते हैं परसन क्या-क्या आए हुई थे तो पहला परसन देखो अति उत्तम किन दो सब्दों से बना हुआ प्यारे बच्चो अति पलस उत्तम संधी बताने की जरूरत नहीं है यन होगी आगे बढ़ते है पंजाब सब्द में कोण सा समाश है प्यारे बच्चो द्विगू समाश पंजाब का मतलब होता है पांच नदियों का समू जो सहन ने किया जा सके इस रस्वाक्यास के लिए सही सब्द क्या होगा जो सहन्य किया जासके S है अगे आता है प्यारे बच्चो सोना सबद का प्रियाई वाची नहीं है सूरण, सवरण, हेम ये है इसके प्रियाई वाची लेकिन सवरण ये नहीं होगा क्योंकि सवरण जो है ये गलत लिखावा प्यारे बच्चो ये सही लिखावा है, ये वर्तनी में भी आ सकता है आपका आगे आता है मारा, निमन में से कौन सी वर्तनी ऐसुद है अब देखो वर्तनी भी आही गई आगे, तो देखो भी, कितनी बढ़िया बात मैं बताता हूँ यहाँ पर उलिखित बिल्कुल सही है, उदगम बिल्कुल सही है, पर उजवल सही नहीं है मैंने ये बात इतनी बार आप लोगों को बताई है, इतनी बार कि उजवल के अंदर दो जयाते हैं और दोनों ही आदे और ये आपके पेपर में रिपीट होने वाला क्वेस्चन है, बहुत बार ये पूछा भी जा चुका है अब देख भी सकते हो, अभी तक देखा भी होगा, बहुत सारे पेपरों में आ भी चुका है और आगे आएगा भी निंदा सबद का विलोम सबद क्या होता है, तो निंदा का जो विलोम होगा वोगा स्तूती अब आ जाता है हमारा, निमन में से कौन सा सबद तत्सम है, तो कौन सा सबद तत्सम है प्यारे बच्चों, विवा सबद जो है ये एक तत्सम सबद है नाराज होना मुहावरे के लिए नाराज होना के अर्थ में कौन सा मुहावरा इस्तमाल होगा मूँ फुलाना, मूँ फुलाकर बैठ जाना नाराज हो जाना अक्सर प्रेमी का अपने प्रेमी से मूँ फुला लेती है यह आजकल की विडम मना है नाराज होना अच्छा ये फिर से आगया चल ये आगे बढ़ते हैं नो प्रोब्लम निमन लिकित में से कौन सा सब्द तदबव है तो होट सब्द जो है प्यारे बच्चों वो होता है तदबव सब्द वन्स सब्द का अर्थ नहीं होता तो बस में करना वन्स सब्द का अर्थ नहीं होता वस वन्स सब्द का अर्थ नहीं होता बिल्कुल सही है कूल होता है बास जाती ये वन्स का अर्थ होता है लेकिन बस में करना ये वन्स का अर्थ नहीं होता प्यारे बच्चों once अलग चीज होती है बस में करना वस में करना वो अलग चीज होती है अब next paper की तरह बढ़ते हैं प्यारे बच्चो तो प्यारे बच्चो अगला जो हमारा paper है वो है तैसील welfare officer और यह morning shift का paper 2 जनुवरी 2018 को हुआ था यह तीन shift में paper हुआ है morning, afternoon और evening तीनों shift के paper हम लगातार करते जाएंगे तो यहाँ पर देखते हैं प्यारे बच्चो पहला person क्या है निमन में से किस सबद की वरतनी सही नहीं है यह नहीं सबद जो हो, HSC का बड़ा favorite सबद है प्यारे बच्चो एक-एक नंबर से आपका selection रोकने वाला सबद है यह तो यहाँ पर सही वरतनी किस की है, तातकालिक की है, राजनीतिक की भी है, अनुयाई की भी है लेकिन इतिहासिक की जो वरतनी है वो सही नहीं है प्यारे बच्चो तो भाग जाना, दिनानु दिन का समासिक विगर है, दिन के बाद दिन, दिनो दिन में कौन सा समास होता है प्यारे बच्चो दिनो दिन के अंदर हमारा होता है, अब यह भाव समास जिस पर विश्वास किया गया है वाक्यांस के लिए एक सबद तो ये हमारा होता है प्यारे बचो जिस पर विश्वास किया जाता है वो होता है हमारा विश्वस्त तो आगे जो हमारा परसन पूछा गया है निमन में से कौन सा सबद पुलिंग है तो प्यारे बच्चो कलस सबद जो है ये एक पुलिंग सबद है बाकी के जो सबद है वो कोई भी पुलिंग नहीं है तो प्यारे बच्चो आगे जो हमारा परसंदी आवा है वो है ये afternoon session में हम पहुँच चुके हैं अन्वेशन का संदी वीगर है क्या होगा प्यारे बच्चो तो अन्वेशन का जो संदी वीगर हो जाएगा वो हो जाएगा अनू पलस ऐसन क्या हो जाएगा प्यारे बच्चो अनू पलस ऐसन और यदि पूछ लेता है कि अन्वेशन के अंदर हमारा कौन सी संदी दी हुई है तो प्यारे बच्चो बिलकुल यन संदी का एक्जाम्पल है बिना देखे आँख बंद करके निसान लगा देना अध्यन सबद में कौन सा उपसर्ग लगता है तो अध्यन में लगता है प्यारे बच्चो अधी उपसर्ग कौन सा उपसर्ग लगता है प्यारे बच्चो अधी उपसर्ग लगता है अब नेक्ट परसन है हमारा त्री मुर्थी सोरी निमन में से कौन सा द्वीगू समास का अगला परसन देखेंगे निमन में से किस सब्द की वर्तनी सही है तो प्यारे बचो जो सही वर्तनी की बात कर रहा है तो वालमी की सब्द जो लिखा हुआ है ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है इसके अलावा व्यापित मुनिगन मुनिगन नहीं होता है मुनिगन हो सकता है यागवल्क क्या होता है यागवल्क नहीं होता है और व्यापित यहाँ पर यह थोड़े से इन में मिश्टेक दी हुई है बाकी वालमी की आपका बिल्कुल सही है निमन में से किस मुआवरे का अर्थ होता है डर कर भाग जाना दूम दबा कर भागना क्या होता प्यारे हो दूम दबा कर भागना डर कर भागना दजियां उडाना बिल्कुल टाइटाइटाइफिस कर देना होता है दजियां उडाना बुरी तरह से हरा देना अब नाक कटना तो ये तो सरम का प्रतिक ना कटना बेजती होना और नजरों में गिरना ये भी बेजती होना तो प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं महा पलस ओजस्वी जो संदी है ये हमारा बनेगा महुजस्वी और ये कौन सी संदी होगी प्यारे बच्चों ये हमारी हो जाएगी वरिद्धी संदी क्या हो जाएगी वरिद्धी संदी अगला पर्षन है हमारा सजावट सबद में कौन सा परत्या लगा है तो आवट परत्या लगा हुआ है प्यारे बच्छों सजावट के अंदर आवट परत्या याद रखना यह बात बहुत इंपोर्टेंट है यह पेपर में रिपीट होने वाले क्वेस्चेन है गंगातट का समासिक विगर है समास कून सा है प्यारे बच्चो निमन में से कौन सी वर्तनी सही नहीं है तो अभिसाप यहाँ पर सही नहीं है बाकी अजीवी का स्वभाविक बलिष्ट यह बिलकुल सही लिखे है लेकिन अभिसाप जो यह गल्त लिखा हुआ है आता है इसके अंदर 21 वाला सै जिसको बोलते हैं वो आता है हमारा ग्रीना परकट करना के लिए उचित मुहावरा तो नाक भो चडाना ये रिपिटीड क्वेस्चन होगा पर नाक भो चडाना नाक रगणना ये अपना हार स्विकार कर लेना या फिर गलती स्विकार करना नाक रगणना मतलब गलती से तोबा करना कि ये गलती मैं आगे कभी नहीं करूँगा नाको चने चबाना तो मतलब हो जाता है कि बहुत बुरी तरह से हराना और नाक में दम करना तो तंग करना परिशान करना तो चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारी बच्चों आगे जो हमारा आता है ये हमारा 11-2019 अब 11-2019 जो माराच में पेपर हुए थे प्यारे बच्चों फरवरी और माराच माराच 2020 में बिल्कुल लेटरस्ट पेपर आ गए हैं ये प्रिवियस एर के और यहां पर जो है 11-2019 कटैगरी नंबर एक जूनियर सिस्टम इंजी नियर मोर्निंग सिफ्ट के पेपर में क्या क्या परसन पूछे गए थे हरे हिंदी से देखते हैं एक बार प्रियाएवाची सबद बताना है हमें सूरज का तो सूरिये हो जाएगा बिल्कुल आसान नेक्ट परसन है प्यारे बच्चों दिये गए सबद का विलोम सबद चुनिये तो क्रे का विलोम सबद क्या होगा प्यारे बच्चों विक्रे क्रे का विलोम क्या होता है विक्रे क्रे मुल्य विक्रे मुल्य इद का चांद होना मुहावरे का सही अर्त है बहुत देर बाद दिखाई देना यानि कि इद का चांद होता जो कभी कबार दिखाई देता है बहुत दिनों में एक बार दिखने वाला टोपियां का सही एक वचन क्या होगा प्यारे बच्चों तो टोपि हो जाएगा इसका एक वचन बुजा सबद का सही बहुवचन चुनिये तो बुजा सबद का जो बहुवचन होगा प्यारे बच्चों वो हो जाएगा बुजाए तो अब next paper की तरह बढ़ते हैं तो ये हमारा जो paper है प्यारे बच्चों अब afternoon session का आगया जूनियर सिस्टम इंजिनियर 11 2019 category number 1 परियाएवाची सबद का सही चयन कीजिए तो बंदर का परियाएवाची कोन होता है प्यारे बच्चों कपी कपी को बोला जाता है बंदर दिये गए सबद का विलोम सबद चुनो तो तुरंत तुरंत का विलोम क्या होगा प्यारे बच्चों बाद क्या होगा बाद आगे आता है अंगुठी का नगीना सबह अलगी तरह के आते हैं अंगुठी का नगीना सदासाथ रहने वाला आज कर आते हैं अंगुठी मेरता है क्योंकि आनल है इसलिए सदासाथ रहने वाला बड़ा इamtक्वेस्टन है अग्याता है तोते उड़ रहे हैं दिये गए सबद का एक वचन क्या होगा तोता उड़ रहा है बिल्कुल सही बहन रो रही है बहु वचन लिखो बहने रो रही है ये होगा हमारा सही अंसर नेश्ट पेपर तो अगला जो पेपर है हमारा प्यारे बच्चो ये पेपर हमारा है 11.2019 कटेगरी नंबर 26 LDC Lower Division Color Morning Shift का पेपर है बहुत सारे बच्चो ने ये पेपर दिया भी होगा उनको पता भी होगा निमन में से क्या जामून का परियाएवाची नहीं है तो प्यारे बच्चो यमूना स्यामा रवी सुता ये सारे क्या है हमारे जामून सबद के परियाएवाची हैं पर प्या सबद जो है ये जामून का परियाएवाची नहीं होता प्यारे बच्चो क्या क्या हमारे परियाएवाची होते हैं यहां पर जामून सबद के यमूना स्यामा रवी सुता अब अगला परसंद देखो इसमें पूछा गया है दिये गए सबद का विलोम सबद चुनिये तो अगम सबद का विलोम क्या हो जाएगा सुगम बेलकुल आसान है ये तो अब आगे बढ़ते हैं अंत बिगाडना मुहावरे का सही अर्थ बताओ तो अंत बिगाडना इस मुहावरे का मतलब क्या हुआ प्यारे बचो नतीजा खराब करना क्योंकि कोई चीज अगर हम अंत में बिगाड देते हैं तो इसका मतलब साब होता है कि वही उसका जो है उसके रेजल्ट के उपर इफेक्ट पड़ रहा है अब आगे आते हैं हमारे रांकित सब्द का बहुवचन चुनिये राम के पास पुस्तक है तो किसके पास पुस्तक है प्यारे बच्चो राम के पास पुस्तक है बहुवचन में क्या हुजएगा राम के पास पुस्तके हैं विल्कुल आसान नेक्स्ट पेपर देखो तो आगे आजाता है हमारा इसी पेपर का प्यारे बच्चो लोवर डिवीजन कलरक LDC ये DHBVN ये बिजली डिपार्टमेंट के पेपर थे आफ्टरनून सैसन तो आफ्टरनून सैसन दो फैर वाला तीन सिप्टों में पेपर होते थे है morning, afternoon और evening तो परियायवाची सबद का सही चयन करो प्यारे बचो आखिरकार का परियायवाची हमें बताना है कि क्या होगा अन्त तोगत वा अन्त तोगत वा देखो बोलने में थोड़ा सा होगया अंत तोगत्वा आखिरकार सब्द यानि कि अंत तोगत्वा यानि कि बिल्कुल लाष्ट में आखिरकार आखिरकार सफलता मिल ही गई बहुत साल मेनत करने के बाद आखिरकार सफलता मिल ही जाती है अंत तोगत्वा हो सकता है कि आपका वर्तनी में भी आ जाए इस तरह का सब द्यान रखना है आपको, important है प्यारे बच्चों, जो चीज की important होती है न। बढना मैं आपको पहले ही बता देता हूँ दिये गए सब्द का विलोम सब्द चुनिए प्यारे बच्चों, तो खिजना सब्द का विलोम क्या होगा, reason हो अ गमरा सबत का बहुवचन क्या होगा कम्रे कम्रे नहीं होगा कम्रे ये वाला होगा अंकिविंदी रह के उपर नहीं आएगी अब नेक्स्ट पेपर तो वही नेक्स्ट पेपर देखो एडवर्टाइजमेंट 11-2019 कटेगरी नंबर 26 इवनिंग सेशन LDC का पेपर पहला परसन निमन में से क्या गमंड का परियाएवाची नहीं है एंकार है अभिमान है गरव है लेकिन गव ये तो बिल्कुल ही अलग मैटर हो गया गव का तो गा परियाएवाची यह याद रखना है कि बरश्टाचार का विलोम सब्द हमें बताना प्यारे बच्चो तो बरश्टाचार का विलोम सब्द क्या होगा सदा चार और बरश्टाचार का तो आप लोगों को पता ही होगा कि क्या है बरश्टाचार है सस्सी में कितना है हाला कि first है नहीं लेकिन मुझे लगता है कि आंकडे छुपा लिये जाते हैं तो इंडिया का first rank आना चाहिए इसमें उल्लू बनाना मुहावरे का सही अर्थ बताईए तो उल्लू बनाना इसका अर्थ क्या होगा प्यारे बच्चो हमने कि मैंने तुम्हें उल्लू बनाया तो मैंने तुम्हें मुरक बनाया मैंने नहीं बनाया HSSC ने आप लोगों को उल्लू बनाया क्योंकि HSSC ने उल्लू आप लोगो क्यों बनाया आप लोग सब बिल्कुल हर एक चीज़ से वाकिफ है प्यारे बचो एक एक चीज़ कहने की जरूरत नहीं पड़ती जितने भी CBT computer based test होते हैं HSSC के online paper होते हैं उनमें कितना बरष्टाचार होता है आप लोग सब उन्चे वाकिफ हो और उल्लू बनाता है HSSC आपको paper लेकर वाक्य का एक वचन बनाये मेरी सहेलिया सुन्दर है तो एक वचन में क्या होगा मेरी सहेलि सुन्दर है बिल्कुल सही एक सहेलि का तो कोई मैटर नहीं होगा थाली सबद का सही बहुवचन चुनो तो बहुवचन थाली का थालिया तो अब देखो प्यारे बच्चो 11.2019 कटेगरी नमबर 16 LDC का paper अब कटेगरी नमबर 16 आगी ये भी LDC का है Head Office कैडर का Morning Shift का paper है तीन shift में paper है तीनों की तीनों shift अपने पास है चिंता करने वाली कोई बात नहीं है अभी इनकी हिंदी चल रही है एक वीडियो आपको पूरी English की मिल जाएगी सभी paper की English अलग से एक paper में आपको पूरी हरियाना जीके एक वीडियो में जितने भी paper में हरियाना जीके जितने भी questions सारे और एक में आपको मिल जाएंगे इंडिया जीके और एक में अलग से आपको मिलेगी science ये वीडियो आपकी यहां से बनेगी और math की वीडियो आपकी marathon class आपको मिल चुकी है तो चिंता वाली बात नहीं है हर topic wise हर paper के topic wise questions अलग अलग वीडियो आपको अपने channel सिरफ अपने channel hssc adda पर मिलती है प्यारे बच्चों hssc adda बहुत सारे बच्चों का doubt रहता है कि पहले अपने channel का नाम होता था maths by परदीप सर क्या होता था maths by परदीप सर लेकिन अब प्यारे बच्चों इसका नाम मैंने change कर दिया है hssc adda कर दिया है क्योंकि आपको यहाँ पर यह hssc adda है हर्याना stop selection वाले बच्चों के लिए यह एक अड़े का अड़े की तरह stoppies है और इस stoppies पे आपको जिस भी पेपर में जाना है जिस पेपर के लिए आपको जाना है उसी पेपर के लिए आपको यहाँ पर content मिलता है तो हर topic के content की बस आप मारे पास available है और चिंता वाली बात नहीं है प्यारे बच्चों मैं आपके साथ इसी तरह से हूँ बस आप support करते रहो थोड़ा सा like share कर दिया करो channel को subscribe कर दिया करो मैं खुस आप खुस निमन लिखित का सही विलोम सबद क्या होगा प्यारे बच्चों तो जेष्ट सबद का विलोम सबद बताना है हमें तो जेष्ट का विलोम सबद होता है कनिश्ट जेष्ट होता है सबसे बड़ा कनिश्ट होता है सबसे छोटा और पेपर में परसन पूछ लिया गया था भी पांडवों में जेष्ट पुत्तर कोन तो आप लोग comment करके बता दो समझदार हो निमन लिखित का सही प्रियायवाची सबद बताईए तो अमरित सबद का सही प्रियायवाची बताना है प्यारे बच्चो तो अमरित सबद का जो सही प्रियायवाची है वो क्या होगा हमारा अमिय थोड़े से नए तरह के परसन है ये नया सबद है अमिय पासान निमन लिकित में सही प्रियायवाची सब्द पासान का तो पत्थर पासान काल आपने सुनाओगा पासान काल पत्थरों का काल होता था नव पासान काल मध्य पासान काल पूरा पासान काल निमन लिकित का सही प्रियायवाची सब्द पताका तो पताका का जंडी जंडा भी हो सकता है जळंडी भी हो सकता है दिल पसीजन मुहावरा का सही अर्थ क्या होआ बच्चो ला पछ जो तुम्हारी फीलिंग आगी euros को अए Уसको देखके दिल ने पसीफिता मेरे भाई किसी दुखी आदमी को देख कर दिल पसीजता है दया आती है तो भाई अब चलते हैं आगे काटेगरी नंबर 16 LDC का पेपर है afternoon session morning कर चुके हैं afternoon इसके बाद evening लगातार एक के बाद एक करते जाएंगे सारे पेपर दिये गए सबद का विलोम सबद चुनो भाई विनास का विलोम सबद क्या होगा प्यारे बचो तो विलास का विलोम होता है विनास का वो होता है स्रीजन अब दिया गया है परियावाची सबद इंदर सबद का तो सुर्पती इंदर कोन है सुर्पती सुर्पति का मतलब है देवताओं का देवता हिंदर मेह सबद का परियाइवाची बारिस मेह हम कहा देते ना मी आ गया मी आ गया तो मेह सबद से ही बना हुआ हो मी आ गया हरियाण भी बासा में बोलते हैं मी आ गया गाहों की लेंग्वेज है दिये गए सबद का परियायवाची सबद बताओ तो सर सबद का परियायवाची क्या होगा प्यारे बचो तालाब क्या होगा तालाब सर सबद का परियायवाची होगा तालाब दिये गए मुहावरे का सही अर्थ मुठी में होना अधिकार में होना किसी के वस में होना अब next paper है हमारा next paper नहीं भी next question है अब इसमें और question है तो दिये गए मुहावरे का सही अर्थ बताना है हमें फिर से पुरा प्राण मुर्जाना तो प्राण मुर्जाने का सही अर्थ क्या होगा प्रेबचो निरास होना प्राण मुर्जा गए वही निरासा मिलना मतलब प्राण क्या मुर्जाने निरास होना आई है इसका तो घमला सबद का बहुवचन घमले दिये गए बहुवचन का एक वचन बताईए तो जूतिया सबद का एक वचन क्या होगा प्यारे बचो जूति और ये टोपियां repeat टोपियां का एक वचन टोपी repeated question अब next question है दिये गए बहुचन का एक वचन बताईए तो चुहिया सबद का एक वचन क्या होगा फ्यारे बच्चो चुहा डी option हमारा answer हो जाएगा तो ये हमारे कुछ question रह गए थे अभी morning shift वाले paper से तो वो भी करते हैं एक बार कान खड़े होना मुहावरे का सही अर्थ है प्यारे बच्चो चोकनना होना क्योंकि देखो प्यारे बच्चो यहाँ पर एक single question भी नहीं छोड़ना है मैंने हिंदी से पूछा हुआ हर paper में हर question मैं करवाँगा आपको एक वचन का बहुचन गली गली सबद का बहुचन गलियां इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है एक वचन का बहुचन बताईए तो कलम का बहुचन क्या होगा प्यारे बच्चो कलमे आगे आता है एक वचन का बहुवचन फिर से चज्जा का बहुवचन क्या होगा चज्जे चज्जा कौन सा होता है बालो का चज्जा नहीं होता है जो अजय देवगन बनाता था पहले क्या होता है थुम लोगों को पता भी नहीं हो गा उस टाइम पे अजय देवगन के पयंत कैसे होते थे लोग ऐसा बनाता था वह एक बालों तो होता है हमारा चेffentlich इसको बोलते हैं जो जैसे कि यह गर बनावा ना इसके सामने इस तरह से डाला होगा होता है उसको बोलते है छजा ये बहू वचन का एक वचन पुरुसूं तो पुरु अब से इसको ड़ते हैं प्यारे बच्चो क्यों तो यहां पर आ जाते हैं हम हमारा पैपर जो है प्यारे बच्चों यह ग्यारा दोजार उन्निस कटेगरी नंबर सोला एलडी सी हैड ओफिस कैडर इवनिंग सिफ्ट का पेपर है और इस पेपर के पर्सन अभी कर देते हैं सारे के सारे तो दिये गए मुहावरे का सही अर्थ बताओ सेर के दात गिनना तो दुस्साहस पूरण काम करना कौन सा काम करना प्यारे बच्चों दुस्साहस पूरण कारिय करना वैसे सेर के दात गिनना सासी कारिय होता है लेकिन इसको एचसेसी ने दुस्साहस पूरण कारिय माना है मुह में पानी आना मुहावरेकार्थ हो जाया लल्चा जाना ये रिपीटिड है मुह में पानी आना कलम का बहुवचन क्या हो प्यारे बच्चो कलम का जो बहुवचन है वो हो जाएगा कलमे चत्रियां बहु वचन है तो दिये गए बहु वचन को एक वचन में बदलना है तो चत्री दिये गए बहु वचन का एक वचन बताओ गलियां का एक वचन क्या होगा प्यारे बच्छो गली गलियां का एक वचन गली next paper की तरह बढ़ते हैं प्यारे बच्चो तो भई next paper की तरह बढ़ते हैं हमारा जो next paper है प्यारे बच्चो वो कौन सा है ये है हमारा advertisement 11-2019 category number 14 UDC upper division color field cadre evening shift का paper है कहीं paper इस तरह से हुए थे प्यारे बच्चो वो एक ही shift में होता था दोनों shift में नहीं होता था तीनों shift में तो उस तरह से paper कई बार जैसे कि ये सीधा evening shift में ही हुआ है परियायवाची सबद का सही चयन करो उपाय सबद का परियायवाची क्या होगा प्यारे बच्चो तरीक का उपाय निकालना तरीक का निकालना युक्ति निकालना आगे दिया हुआ है कड़वा सबद विलोम क्या होगा मीठा कड़वे सबद का विलोम क्या होता है प्यारे बचो मीठा डिंग मारना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा प्यारे बचो सेखी मारना सलाईयां सबद का सही एक वचन क्या होगा सलाई सलाईयां का एक वचन क्या होता है प्यारे बच्छो सलाई चुट्टी सबद का बहुचन चुट्टियां क्या होगा प्यारे बच्छो चुट्टी सबद का बहुचन चुट्टियां तो भाई आगे बढ़ते हैं हमारा नेक्ष्ट पेपर आ गया है कटेगरी नंबर 11 2019 सोरी एडवर्टाइजमेंट 11 2019 कटेगरी नंबर 13 लोवर डिजिवेजन कलर फिल्ड कैडर ठीक है मोर्निंग सेशन का पेपर है अब पहला परसंदेखो निमन लिखित विकल्पों में से नीचे दिये गए सब्द गाप प्रियाएवाची सब्द चुनो तो बताओ भी अरन्य क्या होता है वन आसान परसंद है विल्कुल निमन लिखित विकल्पों में से सब्द गाप प्रियाएवाची सब्द चुनो फिर से वही आगया ओचक का सहसा अब आता है हमारा एक और परियाएवाची विडोज विडोजा सुर्पती भाई बिल्कुल नया है विडोजा सुर्पती अब आगे हमारा विलोम या सबद का विपरीत या फिर विलोम सबद चुनो गतिवान का गतिहीन इसमें भी कोई डाउट नहीं है नीचे दिये गए मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा गागर में सागर भरना संक्सिप्त बात को विश्च्रित रूप में कहनास तो भई बहुत ही अच्छा है गागर में सागर भर देना आगे आता है नीचे दिये गए मुहावरे का उचित अर्थ चुनिये तो खुसामदी टट्टू खुसामदी टट्टू कोन होता है भई मुह देखी करना खुसामदी टट्टू नीमन लिखित में से दिये गए सब दो काई एक वचन रूप चुनो तो गउवे गउवे का एक वचन रूप क्या होगा प्यारे बच्चो गउ अब नेक्ष्ट है हमारा निमन लिखित विकल्पों में से दिये गए सब दो का बहुवचन चुनो ग्रेहिनी का जो बहुवचन है वोगा ग्रीहिनियां बिल्कुल सही सब्द का बहुवचन तो माता का बहुवचन क्या होगा प्यारे बच्चो माताएं और इसने कौन सा दिया भी और सी माताओं तो हमारी माताओं हाँ बिल्कुल माताओं भी हो जाएगा भी माताओं भी तरह कैसे हम इसको यूज कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है निमन मेंसे नीचे दिये गए सब्द का बहुवचन रूप क्या होगा तो यूवचन रूप क्या होगा यूवचन तो चलिए भई हमारा अगला परस्ट क्या है निमन लिखत विकलपों मेंसे नीचे दिये गए सबद का परियायवाची सबद चुनो तो भी पंच्छी सबद जो है यह किसका परियायवाची होगा प्यारे बचो खग सबद का परियायवाची हो जाएगा हमारा खग का परियायवाची पंच्छी या फिर पक्सी और भई, next person है हमारा निमनलीखित विकल्पों में से दिये गए सबद का परियाईवाची सबद चुनिए फिर से हमें परियाईवाची बताना है प्यारे बचो नीशित सबद का परियाईवाची क्या होगा? रजनी, क्या हो जाएगा? रजनी निमनलीखित विकल्पों में से नीचे दिये गए सबद का परियाईवाची सबद चुनिए तो सुबर का परियाईवाची क्या होता है प्यारे बचो? दवल निमनलीखित विकल्पों में से दिये गए सबद का विप्रित या फिर विलोम सबद चुनो विक्टन का संग्ठन बिल्कुल सही आता है भई नीचे दिये गए मुहावरे का उचित अर्थ चुनो तो सीर चडाना क्या होता है प्यारे बच्चों गुस्ताक ही करना मतलब किसी को सीर पर चडालेना उसको बहुत ज़्यादा गुस्ताक कर देना कि वो फिर अपने हदे पार करता रहे निमन विकल्पों में से सही मुहावरे कार्थ है असंबव होना किस का मतलब है बालू से तेल निकालना रेत में से तेल निकालना ये भी असंबव है पानी से की निकालना ये भी असंबव है खरगोष के सींग निकलना ये भी असंभव हो है ये तो बिल्कुल ये असंभव चीज़े है तो सारों का ये मीनिंग सेम है असंभव होना सामगरी का एक वचन क्या होगा सामगरी का एक वचन क्या होगा सामगरी ही रहेगा इसका तो चेंज ही नहीं होना अच्छा लकडी सबद का बहुवचन क्या होगा लकडी का बहुवचन होगा लकडियां क्या होगा भई लकडियां आगे आता है हमारा फिर से बहुवचन बनाना है आशू सबद का बहुवचन क्या होगा आशू ही रहेगा इसका भी कोई चेंज नहीं होगा पक्सी सब्द का बहुवचन क्या होगा पक्सी वरिंद पक्सी गण नहीं होगा प्यारे बच्छों पक्सी वरिंद होगा बहुत ज्यादा important very very important question है पक्सी सब्द का बहुवचन पक्सी वरिंद अब next paper की तरह बढ़ते हैं बई तो चलिए बई next person है हमारा advertisement 11-2019 category 13 LDC Field Cider Evening Session ठीक है अब देखो कपड़े का परियावाची सब्द क्या होगा परियावाची सब्द बताना में तो वस्तर गरव सब्द का अर्थ क्या होगा पहरे बच्छों अभिमान करना गरव करना किसी चीज़ पर अभिमान करना गमंड करना भी होगा अभी थोड़ी देर पहले आभी चुका है यह repeated question है आगे आता है मारा हर किसी की इच्छा आगे बढ़ने की होती है रेखा कित सब्द का अर्थ क्या होगा इच्छा चाहत चाह मनोबल तो नहीं होगा सुख में भी नहीं मान भी नहीं चाह होगा ठीक ह चतूर का विलोम सब्द क्या होगा प्यारे बच्छो तो चतूर का जो विलोम सब्द होता है वो मूरक होता है चतूर होता चाला मूरक होता बेखुफ अन्त बला तो सब बला मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा प्यारे बच्चो अन्त ठीक हुआ तो सब कुछ ठीक होता है अब आगया हमारा नेक्ट क्वेस्चन अन्दा क्या जाने बसंत की बहार इस मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा प्यारे बच्चो तो सही अर्थ हो जाएगा इसका मन के अंदकार के कारण किसी की अच्छाई ना देख पाना अंदा क्या जाने बसंत की बहार तो उसको पता ही नहीं होता कि बही reality क्या है और यह को उता है अंदा सावन के अंदे को हरा ही हरा नजर आता है इसका meaning आप लोग खुट डून लेना मैंने वताऊंगा ठीक है बेटियां का एक वचन क्या होगा प्यारे बचो तो बेटी सबद हमारा एक वचन में यूज होता है अब आता है हमारा next person घोडा का बहुवचन क्या है तो घोडा का जो बहुवचन रोटियां उसमें क्या दिक्कत है अब आता है नदी के तठपर कई गाउं बसते हैं तो नदी का बहुवचन सबद लिखिए तो कई गाउं बसते हैं वही नदी के तठपर तो नदियां नदी के तठपर नदियां भी हो सकता है इसका नदियों भी हो सकता है डिपेंड करता उप्शन के उपर तो चलिए अब नेक्ट पेपर की तरह बढ़ लेते हैं तो नेक्ट पेपर हमारा कौन सा है यही 11-2019 कटेगरी नंबर 4 LDC मोर्निंग सिफ्ट का पेपर है प्यारे बचो तो यहां पर हमें परसन पूछा गया है पहला मित्तर सबद का परियाएवाची नहीं है बताना है जो नहीं है तो भी सखा सहचर साथी यह तीनों हो जाएंगे परमा जो है वो नहीं होगा तो मित्तर का प्रियाईवाची यहां से हम पढ़ना चाहेंगे सखा, सैचर और साती क्योंकि यह आने वाले पेपर में काम आएंगे आपके अब चेतन सबद का विलोम सबद क्या होगा प्यारे बचो तो चेतन का जो विलोम होगा वो होगा जड़ आगे आता है हमारा कमर तूटना मुहावरे का सही अर्थ बताओ तो कमर तूटना का मतलब होता है बहुत अधिक निरासा हाथ लगना अब आता है हमारा व्यक्तियों सबद का सही एक वचन तो व्यक्ति हो जाएगा इसमें कोई डाउट नहीं है राजा सबद का बहु वचन राजा राजा सबद का तो राजा ही रहेगा पर बहु वचन भी तो अब नेक्ट पर पेपर की तरब बढ़ते हैं तो बही जो नेक्ट है हमारा ये कटेगरी नंबर 4 LDC का पेपर और अफ्टरनून सैसन में अब पहुँच चुके हैं तो अफ्टरनून सैसन से हम स्टार्ट कर रहे हैं अपने और यहां पर देखो भई पहला क्वेस्चिन क्या है परियाएवाची सबद का चैन करो धरम सबद का तो मजभ धरम मजभ कोई का आजाता है अब यहां पर विलोम सबद है आग का शोरी आगे का विलोम सबद हमें बताना है तो यह पीछे हो जाएगा और भई जो नेक्ट परसन है हमारा थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूं उंगली उठाना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा प्यारे बच्चो दोस लगाना किसी के उपर आरोप लगाना परिश्थीतियां सही सबद का यह कि वो चन तो परिश्थीति अब यहां पर सिरफ हमें वर्तनी की पहचान करनी है बहु कौन सी वर्तनी परिश्थीति में सारी मात्राएं छोटी होती है अब नेक्ट परसन है हमारा नीती सबद का बहु चन तो नीतियां बेलकुल सही तो भई अगले परसन की तरफ बढ़ लेते हैं सोरी अगले पेपर की तरफ 11-2019 का एडवर्टाइजमेंट काटेगरी नमबर 4 LDC Lower Division Color इवनिंग सैसन का पेपर परसन नमबर 1 परियाएवाची सबद का सही चयन कीजिए तो करूना निदान करूना निदान का परियाएवाची हमें बताना है प्यारे बच्चो तो हमारा क्या हो जाएगा दयालू करूना दयालू आग्याता है हमारा दिये गए सबद का विलोम सबद चुनो अच्छा सबद का विलोम सबद क्या होगा प्यारे बच्चो बुरा अंदा होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा प्यारे बच्चो विवेक हीन होना जिसमें विवेक नहीं होना बाग जाना, दोखा देना, नीचा दिखाना ये तो अंदा होना का बिल्कुल भी नहीं होता तो विवेक ही होना हो जाएगा अब next है हमारा पत्ते सब्द का सही एक वचन चुनिए तो पत्ते का एक वचन होता है पत्ता और जल सब्द का बहुचन तो जल ही रहेगा जल को तो बहुचन बनता ही नहीं है इसका तो next पर पेपर की तरह बढ़ते हैं भई तो भई आगे जो हमारा ये पेपर है advertisement नंबर 7, 2017 और ये category कौन सी है प्यारे बचो इसकी category नंबर है 4 ठीक है और ये civil J.E. का पेपर है civil engineer का तो यहाँ पर देखो क्या-क्या person पुछे गए है हिंदी से पहला person देखो निमन में से किस सबद का अर्थ फूल नहीं होता तो कुसुम, सुमन, पुस्प तो तनूजा सबद ऐसा है जिसका जो अर्थ है वो फूल नहीं होता रिपीटिड क्वेशन है प्यारे बचो ये फूल का परियाएवाची कौन सा नहीं होता तो ये तनूजा नहीं होता बाकी पुस्प, कुसुम और सुमन ये होते हैं अब next person है हमारा पत्नी सबद का परियाएवाची सबद क्या है तो प्यारे बच्चो भारिया पत्नी को बोला जाता है प्राण प्रिया पत्नी को बोला जाता है चंचला तडित ये बिजली को बोला जाता है वदू तनूजा ये बहु को बोला जाता है विभावरी रजनी ये हमने रात्रीगे होते हैं अगामी सबद का विलोम सबद क्या होगा प्यारे बच्चों तो अगामी सबद का जो विलोम सबद होगा हमारा वो क्या हो जाएगा विगत आगत विगत होता ना जिस तरह से तो अगामी का विगत चार दिन की चांदने मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा थोड़े दिन का सुखोना चार दिन की चांदने फिर अंदेरी रात यहाँ पर दिया हुआ है प्यारे बच्चो पवन सबद तो पवन सबद क्या होगा हमारा पो पलस अन हो जाएगा और यहाँ पर पूछ लेता है कि भई इसके अंदर संदी कौन सी होगी हमारी तो यहाँ पर हमारी जो संदी है प्यारे बच्चो वो है अयादी संदी कौन सी संदी है प्यारे बच्चो अयादी संदी अत्यंत का संदी विग्र क्या होगा अती पलस अंत क्या होगा प्यारे बच्चो अती पलस अंत और संदी कौन सी हो जाएगी यन संदी अंसुमाली किस समास का उदाहरन है प्यारे बत्चो तो अंसुमाली यह मारा होता है बहुबरी समास गंश्याम का समासिक भी रख्या होगा प्यारे बत्ो घन के समान अगले पेपर की तरह बढ़ते हैं तो यह जो पेपर है हमारा यह advertisement नंबर कौन सा है पहरे बत्चो चार दोजार सत्रा category नंबर दो और जहां तक मुझे लगता है यह conductor का पेपर है जो conductor का पेपर हुआ था तो यहां पर पहला person क्या है वीर पलस अंगना की संदी है वीरांग ना और अगर पूछ ले कि इसमें संदी कौन सी है पहरे बत्चो तो यह हमारा जो example है यह दिरग संदी का उधारन है क्योंकि यहां पलस ए मिला हुआ है और क्या बना है आ तो यह दिरग संदी का example है आपका निमन में से कौन सा वाक्य संयुक्त वाक्या है ठीक है मजदूर ने काम किया सरल वाक्या है मजदूर ने काम किया और पैसे लेकर चला गया यह हमारा संयुक्त वाक्या है अब नेक्ट परसन की तरफ बढ़ें तो हमारा जो दियावा है निमन में से पुलिंग सबद नहीं है तो मोती हीरा सोना सारे पुलिंग है चांदी क्या है ये एक इस्त्रीलिंग सबद है जो अलप या फिर कम जानता हो उसको बोलते हैं अलपग्य उदार उदर का समरूपी बिनार्थक क्या होगा विसाल पेट उदार उदर यानि की विसाल पेट जिसका उदार उदर है उसका विसाल पेट है नेक्ट परसन परत्यक्स में उपसर्ग लगा है परती बिल्कुल आसान पर कोई उपसर्ग नहीं होता जन्नी सबद में कौन सा पर्ते लगा हुआ है प्यारे बचो नी पर्ते निमन में से कौन सी वर्तनी सही है तो तिलांजली, सी ओप्सन हमारा इसका राइट अंसर हो जाएगा तिलांजली बिल्कुल सही लिखा हुआ है अब आगे देख लेते हैं अंब सबद का परियाइवाची सबद क्या होगा अंब किसको बोला जाता है प्यारे बच्चो मा को माता जननी दात्री अंबा हीरन सबद का समानार्थी सबद क्या है तो हीरन का जो समानार्थ को होगा प्यारे बच्चो वो हो जाएगा सारंग क्या हो जाएगा सारंग तो आगे बढ़ते हैं आगे जो हमारा पेपर है ये है हमारा एड़र्टाइजमेंट नंबर साथ दोहजार पंदरा और कटेगरी नंबर भी हमारा पांच यहां पर है तो अब यहां पर देखो हिंदी के जो परसन है बान सबद का प्रियायवाची क्या होगा प्यारे बच्चो पहले भी यह रिपेटिड क्वेश्चन है सिलामुक और तीर क्या है सिलामुक और तीर निमन में से किस सबद का अर्थ सागर नहीं होता तो प्यारे बच्चो नदीस जलदाम पारावार ये सारे क्या है सागर का अर्थ है लेकिन जो जलगर है इसका अर्थ सागर नहीं होता उत्थान सबद का विलोम सबद क्या होगा पतन अपे से बाहर होना मुहावरे का अर्थ है सैयम खोना ग्रय स्वामी किस समास का उदाहरन है प्यारे बचो तो तत्पुरु समास घर का स्वामी आगे आता है हमारा निमन में से कौन सा समास द्वीगु समास का उदाहरन नहीं है प्यारे बचो त्रीफुला पंच रतन दो पहर तो त्रीनेतर ये है बहुरी समास, रिपीटिड क्वेस्चन, बहुत बेहतरीन क्वेस्चन निमन में से किस सबद की वर्तनी सही है तो यहाँ पर अनाधिकार, अनुसरन, अगामी अगामी नहीं होता, अगामी होता है तो अभ्यश्च ये जो है, ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है और यावनिमन में से किस सबद की वर्तनी सही नहीं है इस बार सही नहीं है, तो बगीरती नहीं होता है बागीरती होता है, बाकी सही लिखे हुआ है प्रिणती प्रिक्षन पर्तिकूल बिल्गुल सही तो भई आगे बढ़ते हैं आगे जो मारा पेपर है एड़टाइजमेंट नमबर साथ पांच दोजार सोला एक सेकंड पांच दोजार सोला और कटेगरी नमबर है 12 तो यहाँ पर देखो भई बो पलस अन किसकी संदी है प्यारे बच्चो तो बवन की संदी है और संदी कौनची है अयादी संदी नेक्स्ट है हमारा नोका सबद का प्रियाएवाची क्या होगा तरेणी और जलियान ये नोका सबद के प्रियाएवाची है अब आता है हमारा सुर्य सब्द का परियावाची नहीं है तो सुर्य सब्द का परियावाची कौन सा नहीं है पैरे बच्चो केसरी नहीं है मार्तंड रवी बानू तो मार्तंड रवी और बानू तीनों क्या हैं ये सुर्य सब्द के परियावाची सब्द है क्रीपन सबद का विलोम सबद हमें बताना है यहां पर तो क्रीपन सबद का हमारा विलोम सबद क्या होगा प्यारे बच्छो उदार नस्वर सबद का विलोम सबद अमर आगे आता है हमारा तुम विमल हरिद्य उच्छवास और मैं कंत कमीनी कवीता रेखांकित में कौन सा लंकार है साब नजर आ रहा है बई अनुपरास लंकार बर पेट में कौन सा समास है प्यारे बच्चो अव्यवाव समास निमन में से कौन सीवर्तनी सही है तो उजवल देखो फिर से आया है ये बहुत important question है बई तो यहाँ पर हमारा जो अगला पेपर है एड़वर्टाइजमेंट नमबर 4-2016 और कटेगरी नमबर है 2 तो परसंद देखते हैं निमन में से किस लोकोक्ति का अर्थ होता है सदा एक समान रहना तो सावन हरेना बादो सुखे सदा एक समान यानि कि सावन में हरा बादो में सावन का हरा बादो में नहीं सुखता इस तरह से सदा एक समान रहता है मतलब नै तो सावन में हरा होता है और नहीं बादवे में सुखता है परती दिन में कोन सा समास है प्यारे बचो तो परती दिन में अव्याई बाव समास है वेयो वरीद, विशर्ग संदिव, व्या पलस वरीद, जैसे ही सुर्योध्य हुआ, वैसे ही कोहसात चाता रहा, तो मिश्रित वाक्य है, आगे आता है हमारा, कई रेलवे के करमचारियों की गिरफतारी हुई, में कौन सा विकलब ऐसुद है, कई रेलवे के करमचारियों की ग यही घलत है रेलवे के कई करमचारी हो क्या है रेलवे तो यह की है इंडियन रेलवे तो कहीं रेलवे का मतलब क्या हुआ निमन में से इस्त्री लिंग का कौन सा युगम सही है तो इस्त्री लिंग का बताना में आत्मा और पुस्तक ये दोनों इस्त्री लिंग है बाकि आचल मेरा आचल तो ये पुलिंग हो गया है यापर आंधी इस्त्री लिंग है अदित्या, अंतिका, कांति, कोतुहल तो यहां पर यही सही रहेगा अत्मा और पुस्तक जो युद में सतिर रहता है वो अक्यांस के लिए एक सबद तो युदिश्ठर अबया अबया का समरूपी बिनार तक क्या होगा प्यारे बचो नेडर दोनो निमन में से किस सबद का अप उपसरग लगा है तो किस सबद में लगा है वही अप उपसरग तो अप हरन के अंदर लगा हुआ है पंडिताई में कौन सा परत्या लगा हुआ है तो पंडिताई में आई परत्या लगा हुआ है तो वही आगे बढ़ते हैं आगे जो हमारा पेपर है तो हिंदी के question है ये फिर से सास्त्री जी की मृत्यू का हमें बड़ा खेद हुआ में कौन सा विकलप असुद है तो सास्त्री जी की मृत्यू का हमें बड़ा खेद हुआ मृत्यू से हमें बड़ा खेद हुआ तो यहां पर खेद हुआ इसमें उसने असुद बताया है किस तरह से बताया है यह खेद है होना चाहिए यहां पर जहां तक मुझे लगता है तो डूप में चला नहीं जाता यह यह वच्चय का कों सा प्रकार है तो भाव वच्चय निमन में से इस्त्रीलिंग सबद नहीं है तो वह क्यारी घड़ी नंदिनी सब इस्त्रीलिंग नार्थक, क्या होगा प्यारे बच्चों, तो अली, अली का जो समरूपी दिनार्थक है, वो गारा, बवरा, या फिर सखी बे रहम में कौन सा उपसरग है तो बे ये भी repeated question है भई आगे आता है पिटाई सबद में कौन सा परत्या लगा है तो यहाँ पर आई परत्या लगा हुआ है निमन में से कौन सी वरतनी सही है तो भई चाहर दिवारी तो मुझे तो चाहर दिवारी मेरे कोर्डिंग तो ए उपसन चाही होगा इसका कामदेव सबद का परियायवाची क्या होगा प्यारे बच्चो मदन कंदर्ब रतिपती सूर्य का समानार्थी फिर से repeated question अरक अरक सबद जो आईए सूर्य का प्यायवाची सबद है प्यारे बच्चो तो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चो आगे जो पेपर है हमारा 4.2016 category number 2 advertisement तो question क्या पुछा गया है रमेश आम खाता है यह वाच्चय का कौन सा परकार है तो रमेश आम खाता है तो यह करतरी वाच्चय है बई निमन में से इस्त्री लिंग सबद कोन सा होगा प्यारे बच्चो तो अगर हमें इस्त्री लिंग सबद की पैचान करनी है तो यहाँ पर सुपारी repeated question है यह भी निमन में से इस्त्री लिंग पुलिंग का कौन सा युगम सही नहीं है तो यहाँ पर क्या होगा प्यारे बच्चो तो यहाँ पर अमारा जो अंसर हो जाएगा ना प्यारे बच्चो इस question का निमन में से इस त्री लिंक सबद का कौन सा युगम सही नहीं है तो यह हो जाएगा अमारा पंडा पंडित गाए बैल वर वदू जेठ जेठानी तो पंड़ा पंडित नहीं होता है पंडित पंडितानी होता है जो वचन से परे हो वाक्यांस के लिए एक सबद तो वचना तीत जो वचन से परे हो यानि कि वचन का पक्काना हो तो वचना तीत कूल कूल का समरूपी बिनार्थक है तो वन्स किनारा ये question भी repeated है आप लोगों का वन्स किनारा कूल कूल निमन में से किस सबद में दुर उपसरग लगा हुआ है तो दुराग्रह में लगा हुआ है आगयाता है हमारा सुहावना सबद में कौन सा परत्या है निमन में से कौन सी वरतनी सही है तो कोतू हल ये वाली हमारी सही है आगया आजाता है कमल सबद का परियाईवाची सबद क्या होगा पेरे बच्चो जलज सरसीज पंकच और जोतसना का जो समानार्थक है वो क्या हो जाएगा तो ये हो जाएगा चंद्री का तो चलिए भी आगे हम बात करते हैं हमारा जो नेक्स्ट पेपर है वो एड़टाइजमेंट नंबर 9-2019 और ये ग्राम सचीव के पेपर जो हुए थे अभी 9 और 10 जनवरी को 9 जनवरी और 10 जनवरी को जो पेपर कैंचल हो गए थे न उन सबी पेपरों का यहाँ पर जितनी भी हिंदी 4 पेपर 4 शिफ्टों में पेपर हुए थे 4 की 4 की हिंदी का सॉलूशन पूरा का पूरा जो कि देखो पेपर बले ही कैंचल हो गया हो लेकिन पेपर तो हमें मिले हुए है उनके अंदर क्वेस्टन तो पूछे ही हुए है और हिंदी के हिंदी से पूछे हुए है जीके के जीके से पूछे हुए है English के English से, तो question तो real है, बले ही paper cancel हो गया हो, उसके अंदर कोई गोटाले भाजी कुछ भी हुआ हो, लेकिन paper तो हुआ हमारे पास material content तो available हुआ, तो वो भी पढ़ना हमारे लिए जरूरी है, तो इसकी अब Hindi कर लेते हैं, चार paper की चार shift में, और उसके बाद हमारा ये video जो है, य हमारी Hindi की लगबग, तो आगे बात करते हैं, हमारा जो पहला question है यहाँ पर, वो क्या था? हिंदी के आधुनिक साहित्य के निर्माता माना जाता है, तो किसको हिंदी का आधुनिक साहित्य का निर्माता माना गया है, तो बारते इंदु हरी चंदर को ए option इसका अंसर हो तो यह सीधे सीधे उन्होंने लिट्रेचर से हिंदी साहित्य से परसन पूछे हुए थे, साकेत की बासा में, डैस का अत्यांत, क्या दिया हो है यहाँ पर, अत्यांत और प्रोड प्रूप मिलता है, तो किसका मिलता है, पहरे बत्चों, खडी बोली का D option इसका हमारा answer है, अब next question है हमारा, यहाँ पर, तो हमारा जो परसन यहाँ पर दिया गया है, माधूर्या गुण को किसने उक्ति वैचित्तर कहा है, तो इसका जो answer हो जाएगा, पहरे बत्चों, वो हो जाएगा D option वामन, अब आगे हमारा question है, पंत को उनकी किस कृति पर बारतिय ग्यान लिए उनको पुरुषकार मिला, गुलेरी जी दुवारा संपादित पत्तर था, तो कौन सा पत्तर था प्यारे बत्चों, समा लोचक, अगले परसन की तरह बढ़ते हैं, पत्गती पेखल मोरादा, तकनुक बाव परान बय, पीडीत रहल कुमुद निदी सादा, उपरी प क्वेश्चन है, हमारा मुर्धन्य वेंजन है, तो मुर्धन्य कौन साइन में, हमारा मुर्धन्य में आ जाएगा, प्यारे बत्तों, अब next paper की तरह बढ़ते हैं, तो हमारा जो 10 जनवरी को, sorry, 9 जनवरी को जो evening shift ती, even shift जो थी, उसका जो paper है, उसमें जो परसन है, वो आज आता है तद्वव सब्द अब आज तत्सम और तद्वव सब्द इस वीडियो के अंदर मैंने बहुत करवाए हैं आपको तो यहां पर तद्वव सब्द की जो प्रिवासा है वो आपके सामने आ गई है ऐसे सब्द जो सस्किर्थ और प्राकृत से नेचर से विक्रित होक क्युक्त बंड त्विक्द आया यानि कि जो थोड़े से पृवरतन के बाद हिंदी में आते हैं उनको तत्सम कहते हैं और जो य वैसे के सन्सकिर्थ में हैं वैसे ही हिंदी में आजाये उनको बोलते हैं तत्समसब्द ऐसे मैं नेक्ट क्वेस्टन है वाग्य के कितने बाग ओते हैं तो क्वेस्चन bên 84 आंसर जाएगा सी ओप्शन दो तो कितने हेमारे बाग्य경 के दो बाग होते हैं प्यारे अब आगये आता है मारा पर्शन ओरंग जेव की आखिरी रात एक कांगी रचना कार कौन है तो इसके रचनाकार कौन हो जाएंगे पहरे बच्चों हमारा जो अंसरा वो होगा राम कुमार वर्मा ये स्टेटिक चीज़े हैं ये आपको रटनी पड़ेंगे सूर सागर के रचनाकार बिल्कुल आसान बात पूछे हुए है सी ओप्षन सूर दास नेक्ट क्वेस्चन है हमारा निमन में से कौन सी जीवनी है तो आज का जापान हवा में तैरते हुए वे दिन वे लोग समरीति के जरोखे में तो इन में से जो जीवनी है जीवनी कौन सी है तो ये है समरीति के जरोखे में और हमारा कौन सा उप्षन है ये डी उप्षन हमारा अंसर हो जाएगा अगला परसन है किसके अनुसार पदमावत एक समासो सक्ति काव्य है तो किसके अनुसार है पहरे बचो ये C option हमारा आचारिय रामचंदर सुकल के अनुसार अब आता है हमारा question number 89 C见 किस अचेतर की बोली को कासी का एक आप interpol आगे आता है हमारा ​​ की आप आख की देश वीडेश समास का उधारण है तो प्यारे बचो देश हुर वीडेश ये जो हमारे दबंदव समास का ये एकजम्पल है तो एक जम्पल है तो आगे आता है हमारा यह 10 जनवरी का morning shift का M1 पेपर है तो 10 जनवरी का morning shift का paper है और question number है हमारा त्री सूल उपनाम किसका है तो question का जो हमारा first sorry M2 का paper है यह प्यारे बच्चो तो हमारा हिंदी बासा का यह अब portion है 83 से 90 तक question है 10 जनवरी morning shift ठीक है तो question number पहला किया है त्री सूल उपनाम किसका है प्यरे बच्चो तो यह मारा अंसर हो जाएंगा गया पर्साद सुक्ल सनेही डी क्व ये ऑप्छन इसका मारा अनसर रएगा पयरे बच्चो नेक्ट क्वेस्चिन हिंदी किस प्रिवार की बासा है तो कॵेस्चन का आंसर होगा हमारा बारोपियाइ प्रिवार की भासा है रहती और उर्च प्रिवार की बासा है इससे जुड़े आता है हमारा इन में से कौन पर्थम तार सब्थक के इसके भी उप्षन यहां से आउट हो गया भी चैसी नंबर क्वेस्टन का अलाकि अंसर ए उप्षन इसका नेमी चंदर जैन तो यह जिसने भी इस पेपर की पीडियाप बनाई है तोड़े सी उसने मिश्टेक की हुई है अब आता है हमारा क्वेस्टन नंबर 87 तो भाव विस्तार को डैस भी कहा जाता है तो यहां पर अंसर हो जाएगा प्रवेस्टन नंबर 89 निवासी नंबर क्वेस्टन बरवय नाईग बेद गरंत के रचियता कोन है प्यारे बच्चो तो इसके जो रचियता होंगे हमारे वो जाएंगे रहीम यह उप्षन मारा अंसर है बरवय नाईग का बेद हिंदी में वैज्ञानिक अलोचना का आगे कुछ होगा इसमें तो 90 नंबर क्वेस्टन का हमारा अंसर हो जाएगा सी ओप्षन अचारिय राम चंदर सुकल ठीक है अब नेक्स्ट पेपर हमारा उसकी तरफ बढ़ते हैं तो यहां पर हमारा जो पहला क्वेस्टन दिया हुआ है यह इवनिंग एटू सिफ्ट का पेपर आ गया प्यारे बच्छों निमन लिखित में से परवासी साहित्यकार कौन है तो हमें पताना भी परवासी साहित्यकार कौन है तो यहां पर डी ओप्षन हो जाएगा अचला, सर्मा, हरी संकर आदेश और सुदा ओम डिंगरा ये सारे के सारे क्या है प्यारे बच्छो परवासी साही त्यकार है अब आता है हमारा अगला परसन टैठ है डैड है वरनों के परियोग का संबंद काव्य के किस गुण से है तो हमारा जो आंसर होगा प्यारे बच्छो वो हो जाएगा ए ओप्सन ओजगुण से इनका संबंद है टैठ है डैड है अब आता है हमारा नेक्ट क्वेस्चन अगला परसन तो उसमें दिया है अंदाज सबद किस भासा का परत्या है तो अंदाज सबद जो है वो हमारा उर्दू बासा का परतया है कौन सी बासा का प्यारे बच्छो उर्दू बासा का राष्ट्रिय या डैस राष्ट्रिय जागरण और संस्केर्टिक विकास के ओजस्वी कवी के रूप में परसिद है तो आंसर हो जाएगा A option रामदारी सिंग दिन कर कौन है प्यारे बच्चो रामदारी सिंग दिन कर दर्ती धन अपना उपन्यास के रचियता हमें बताना है कौन है तो यह हो जाएगे हमारे जग दीस चंदर A option राम अनसर हो जाएगा प्यारे बच्चो अब نیک्ट कॉस्टन है हमारा तो यह किस परकार की रचना है प्यारे बच्चो यहां एक मुक्तक कव्या है भी और अनसर हो जाएगा इसका बिल्कुल सही मुक्तक कव्य है आगे आता है हमारा मैथिली बासा के में अपनी रचनाओं के कारण विख्यात स्री बैदनाथ मिस्र यात्री हिंदी साहित्य में बाबा डैस के नाम से परसिद हुए तो अनसर हो जाएगा पैरे बचो बी ओप्षन नागारजुन बाबा नागारजुन के नाम से कौन परसिद हुआ था मैथिली बासा में अपनी रचनाओं के कारण विख्यात हुए हुए बैदनाथ मिस्र यात्री हिंदी यात्री जो है वो उनकी हिंदी साहित्य में बुक थी कोई तो बे बाबा नागारजुन के नाम से परसिद हुए तो यह थे प्यारे बचो आज के हमने जितने भी पेपर किये हैं सारी सिफ्टों के पेपर हमने कर लिया है यहाँ पर तो भई अब मैं कहा सकता हूँ आप लोगों से कि एससी के दुआरा अब जितने भी पेपर हुए हैं देख सकते हो आप इतने सारे पेपर एससी के कम से कम भी हमने 50 से 60 पेपर जो है इस वीडियो के अंदर कवर किये हैं प्रिवियस येर के पेपर 2015 में एससी ने पेपर लेने स्टार्ट के थे और 2021 जनवरी में जो पेपर हुआ है बिल्कुल लेटेस्ट ग्राम सचीव का सारे के सारे पेपर में हिंदी के जितने भी परसन पूछे गए हैं हो सकता है कोई इका दुख का पेपर रह गया हो जिसमें एक या दो क्वेस्चन मतलब चार या पांच क्वेस्चन तीन चार क्वेस्चन हिंदी के आए होंगे इका दुख का पेपर मैं हो सकता हूँ बही मिस कर गया होंगा यह नहीं गारेंटी है कि हर एक ही करवा जिया है मैंने लेकिन लगबग लगबग जितने important पेपर थे जो आपके पेपर में जिनमें क्वेस्चन रिपीट होने के चांद सीच है क्योंकि जो इका दुखा पेपर रहे भी गया होगा न प्यारे बचों उनमें जो क्वेस्चन आयोंगे वो easy क्वेस्चन आयोंगे बिलकुल इसलिए मैंने उनको skip कर दिया होगा या फिर वो मुझे मिली नहीं होगे ऐसा भी हो सकता है तो आप सभी से रिक्वेस्ट यादी आपने वीडियो देखी है तो वीडियो के बारे में अपना comment जरूर करें आप, अपना comment जरूर रिजरव कराए कि आपको ये वीडियो देखने में कैसी लगी पढ़ने में कैसी लगी और आप कोमेंट के साथ यदि चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आइकन भी दबाएं और साथ ही एसससी अड़ा टेलिग्राम पर जुड़े इस क्लास की पेडियाप आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो तो उमीद करता हूँ साथ ही हो ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी है आपके काम की वीडियो रहेगी और आपका टाइम इस वीडियो को पढ़ने के बाद वेश्ट नहीं जाएगा उमीद मैं ऐसी आपसे करता हूँ तो इंदा एंड मैं एकी बात कहना चाहूँगा मेहनत आप करते रहिए आपका साथ मैं देता रहूँगा तो आपको किसी न किसी दिन सफलता जरूर मिलेगी निरास होने की आपको जरूरत नहीं है सभी काजूरने के लिए बहुत बहुत दन्यावाद जय हिन जय बारत जय किसान